हाँ एक जो है वो ओडे-चौक का लगाया गया क्रिस्केल की तरसे योश्वा डिसीलवा ने 50 नियौन का सामना किया आपके आपको बताता चलू क原因 का सामना किया गया मोग्यों पर वोड़ हो ओडे-ब्र reco चौकार दो चक्के लगाएगे उनकी तरह से जोश्वाडी सिल्वा के 50 रंद द्वाइन ब्रावो के 25 रंद जहां पर इसके इलावा फैब्यर नैलन ने कोई रंद ने मनाया दोमिनक रिक्स ने एक रंद बनाया नसीम शाह ने दो रंद बनाया एंड जॉन रस जागिसार ने पहले बात की जाएगा फॉल अप विकेट की अठावर के स्कॉर पर गरी करी क्रीस गेल की सूरत में दोस्ते की बिखटर बासफिट की स्कॉर पर जांकर गरी जॉन आथान कार्टन की सूरत में अच्छी पांटिंश्यप देखने को मिली हमें इस तर्विकर जोश्या शुर फ्रूम्राइक शरर यहां पर चौत भीकटुरा यहां पर चौत वीकित है वो इस्तान के स्वार थार गिरी अथर ने आवर के बाद अटार्मी यहां ठीजा हुए यहां पर द्रूम्राइक ग जाकर गरी जहांपर बात की जा उद्धरव उदाना ने चार एंडर 8 red देकर दो-डिंस एकर दो-डिंस इनाम каких रभीर रामपॉल ने चार एट्टीस इत्थ एक विग्ट को हशिल किया अकील हुसेन ने चार एंडर 24 इन की तो तीं है अगर हम देख लेते हैं दोस्तों यहां पर पॉइंट सेबल को तो पॉइंट सेबल का जो है वह इतना काम नहीं रहा है हाँ अगर जो भी टीम इस मैच को जीते ही वह नंबर वन पर चली जाएगी पॉइंट सेबल की उपर लेगे आपको जो टीम से हमके बारे में बताता जो के क्वालिफाइआई कर चुकी है तो उनमें नाम आथा है दोस्तों इलमाेजण वर्यर का वह opens59 चुक ए है टीम और याहां पर टीम ब्दीवाड़न नाइक्रे जाएग divi सेफिट्वाहम सेराबकर जांखेु wash देर के बाद़ जाएगी जहां पर जईमयका तीक यार के वल लेवाजी स्नाच को जीत कर नमबर वन पर जाने की करेंगे कोशिश आप सभी दोस्ते हैं हमार साथ ही बने रहिएगा जहां पर उची लमाद के अंदर जो है वो सेकंड इनिंग्स होने वाली है अप्श्डू मैच अग करेंगे वाली है जो दोस्तो जा रही है वाली है तो यसाथ खुल जाने जाया पर नम्बर करेंगे थे वाली है करवाईगी इनकी तरसे जहां पर त्यूर्स के टीम इस मुखादे के अंदर जो रंस बनाने में काम याप हुई इनकी तादाद जो है वो दोस्तों आपको बताता चलो तो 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 यहां पर एक सो संतालिस साथ नुकसान पें बॉलिंग करते हुए हमें दिखाई दी टीके आर अच्छी बॉलिंग उनकी तरसे करवाएगी अगर हम देख लेते हैं दोस्तों यहां पर स्कोर कार्ड की सिचुएशन को तो स्कोर कार्ड की सिचुएशन जहां वह मैं आबाद के साथ सामना किया पांच चोकी और एक ठक्का जो है वह जुश्य डिल्वा की तरह से लगाया जनाथन कार्ट ने वैंसराली नुका सामना किया गया तीन चोके उनकी तरह से जो है वह यहां पर आपको बताता चलो के 28 गिनों का सामना किया गया वो अली खान की गिन की उपर बोईड हुए डीजे ब्रावो ने 25 रंद बनाए तेरा गिनों का सामना करते हैं एक चौका और दो शक्के लगाएगे उनकी तरह से जोश्वा डिसलवा के 50 रंद ड्वाइन ब्रावो के 25 रंद जहां पर इसके इलावा फैबियर नैलन ने कोई रंद ने मनाया डोमिनक रिक्स ने एक रंद बनाया नसीम शाने दो रंद बनाया एंड जॉन रस जागिसार ने पांच रंद बनाये आगिनों का नहीं सामना किया एक चौका जो है वो रोस्त उनके बले से हमें देखने को म है जॉस्ते वरिइट 212 के स्कूरा पर जाकर गिरी जोनाथन कारतर की सुरत में अथी पांच रिघन को मिली हमें इसे बिक्ते जोश्वर्य देखनी सिल्वा की गिरी 111 के स्कूर पर यहां पर चौथी विग्ट क्ःट्र ौइज बैस दूस Corona Re acab coverage 1994 की बद आखर फान थी प पर आपने विकेट जो है 149 स्वोर पर डॉमिनेक ड्रेक्स की जो है वो इस मुकादिक अंदर जाकर गिरी जहांँ पर बात की जाए बालर्स की तुम हिजरु उदाना ने चार अवर्स के अंदर 28 रंज देकर दो विकेट को अपने नाम किया रवीरामपॉल ने चार अवर्स क तीन विकेट को अधुने चटाया बहुत ही जबरदस किसमकी बालिंग अली खान की तरह से हमें देखने को मिली है दोस्तों जहां पर रवर्स पाप्येट 148 रंज का है अगर हम देख लेते हैं दोस्तों यहां पर पॉइंट सेबल को तो पॉइंट सेबल का जो है वो अभी इतना काम नहीं रहा है अगर जो भी टीम इस मैच को जीते ही वो नमबर वन पर चली जाएगी पॉइंट सेबल के उपर लेकिन आपको जो टीम से उनके बारे में बताता चलू जो के क्वालिफाई कर चुकी है तो उनमें नाम आता है दोस्तों ग्याना मैजून बोर्यर्स क वो क्वालिफाई कर चुकी है टीम यॉर्स क्वालिफाई कर चुकी है तो अब देखते हैं कि इस मैच को कौन से टीम मिल करती है और नमबर वन पर जाती है तो दोस्तों सेकेडिस की शरवाद कुछी देर के बात हो जाएगी जहांपर अब एक सवर्तालिसम्स का गया तरो नमबर वन पर जाने के करेंगे परोश कि रहांस तकी पर्लीफी थाहा वालिफ यॉर्स क तो अनुस्तों सेट्थी बाड़लुम्स परड़ास। टीक यार के दिमान यवाला मकादला जो दोस्तों खेला जा रहा है, जहांँ पर तोस्तों इनक आप टीम, टीक यार ने टॉस्तों जीते हुए, जो बोलिंग करने एक और अच्छी बोलिंग कर वाएगा इओ मकादले जो तो इनकी पादार जो है वो दोस्तों आपको बताते स्कूर कार्ट की सिचूएशन जो है मैं आबाद के साथ शेर कर देता हूं जहां पर अगर हम बात कर लेते दोस्तों क्रिस गेल की तो क्रिस गेल ने बनाए पांच रंज यहां हुने चार गिनुका सामना एक जो है वह वह चौका लगाया गया क्रिस गेल की तरह से जोश्वा अगर गाया जनाथन का ट्रफ ने पच्छास रंज बनाए और उनकी तरफ से जो है वह यहां पर आपको बताता है चलो के सामना किया गया वो अली खान की गिन की ऊपर बोड़ वे डीजे ब्रावो ने पच्छीस रंद बनाए तेरा गिनुका सामना करते हुए एक चौका आप दो चक्के लगाए उनकी तरह से जोश्वा डिश्वा के पचास रंज द्वाइन ब्रावो के पच्छीस रंज जहां पर इसके इलावा फैबियर नैलन ने कोई रं नी मनाया दोमिनक रिक्स ने एक रंड बनाया नसीम शाह ने दो रंज बनाया एंड जॉन रस्त जागिसार ने पांच रंज बनाया अग्यनुका में सामना किया एक चौका जो है वो दोस्तों के बले से हमें देखने को मिला त अधारा एक्स्ट्रास की मदद से जो टीम मा अट यॉर्स हैं हुने रंज बनाया एक सो सेंटालीस और अब 242 का टार्गेट दिया गया है अगर हम स्कूर कार्ट को देख लेते हैं गाईस तो हम पहले बात की जाएग है फॉल आफ विकेट की पहले विकेट 18 के स्कूर पर गरी क्रिस गेल की सूरत में गरी जोस्ती बिकेट 62 के स्कूर पर जाकर गरी जॉनाथन कार्टर की सूरत में अथी पाटर्शिप देखने को मिली हमें इस तो बिकेट जो श्रुअधी इसला की गरी 101 के स्कूर पर जहां पर 4 इज विकेट रहे वोज़त 5 दाएगर 4 एक सो 32 क एक विकित को हाकल किया अकील हुसाइन ने चार अवर्स के अंदर 24 रंस दिये एक विगेट को उन्होंने अपने नाम किया जबके बात की जाए यहां पर जेड़न सील्स की तो तीन अवर्स के अंदर उन्होंने 27 रंस जबके फिक आफ दी बॉलर साबित हुए अली खान चार अवर्स 19 रंस और तीन काम नहीं रहा है हाँ अगर जो भी टीम इस मैच को जीतेगी वह नंबर वन पर चली जाएगी पॉइंट शेबल की पर लेकिन आपको जो टीम से उनके बारे में बताता चलू जो के क्वालिफाई कर चुकी है तो उनमें नाम आता है दोस्तों ग्याना मैजून वोर्यर्स का वो अक्वालिफाई कर चुकी है टीम इस मैच को जीत कर नमबर वन पर जाने के करेंगे कोशुचु आजएम यहां पर अब एक सोर्तालिसंद का टार्गेट है और TKR के एवल लिवाज इसनाच को जीत कर नमबर वन पर जाने के करेंगे कोशिव CPL 2020 और CPL 2020 का खिला जा रहा है दोस्तों यहां पर मुकाबला नमबर तीस आफ्री लीग मैच है दोस्तों यह CPL 2021 का जहां पर बात की जाए अगर मैच की तो दोस्तों मैच है टीम सेंट लूस या किंग्स नलव सेंट किंग्स सेंट किट्स नेवस सेंट पर ट्रियोर्स और टीम टीक्यार के देमागे वाला मुकाबला इनकी ताद जो है वो दोस्तों आपको बताते चलू तो सिरफ और सिरफ यहां पर 147 नुक्सां पर बॉलिंग करते हुए हमें दिखाई दी की टीक्यार अच्छी बॉलिंग उनकी तरह से करवाएगी कि अगरUn holder हमन देख लेते हैं दौसल यहां पर ऑडे चफॉक कार्ड़ की सिच्वेशन पुhu तो स्कोर कार्ड़ की सिच्वेशन जहां हो मैंबाद के साथ शर्षिप कर देता हूं जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं दोutor Chrisrian की तो Chris तरफ से लगा गया जोनाथन का ट्रट ने फचीस रंज बनाएं और उनकी तरफ से जो है वह यहां पर आपको बताता चलो के तरफ से जोश्वाड डिसलगा के पचास रंज द्वाइन ब्रावो के पचीस रंज जहां पर इसके इलावा फैबियर नैलन ने कोई रं नी मनाया डोमिनक रिक्स ने एक रंड बनाया नसीम शान दो रंज बनाया एंड जॉन रस्त जागिसार ने पांच रंज बनाया तरफ जोश्वाड डिसलगा की गिरी 101 के स्कूर पर जहां पर जाकर गिरी जॉनाथन कार्टर की सूरत ने अच्छी पार्टर्शिप देखने को मिली हमें तो जोश्वाड डिसलगा की गिरी 101 के स्कूर पर जहां पर चौथी विकेटर अलो एंड वेलकम दोस्तों एक दवा फिर आप सभी का हमारा साथ दिनी के लिए बहुत शुक्रिया जहां पर हम सेकेंड इनिंग्स की शुरुवात होने जा रही है नसीम शार जो है वह दोस्तों गेन बाजी के साथ हैं बिलकुल तयार परागी गेम दोर पहले ही गेम वाइड बाल दोस्तों मैं आज की जो है बहुत बाकाइदा तोर पर शुरुवात हो चुकी है वाइड बॉल हो जाएगा जहां पर एक है स्कोर दिना के से विगट कमिक सांग पे लेंडल सिवन्स जो हैं वो बल्ले बाजी करने के लिए आज के अपनी रीम की तरव पर पर दोर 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 जो से रामदीम जो है वो दोस्तों के साथ हैं सो यह दोनों प्लेयर बड़ी इंज और अच्छी दिंग स्केलने के लिए जाएंगे जहां पर रगए गेंडास उनके बाट पिछुई ए गेंडी स्केन को बैट स्वन ने खेल दिया है अफ्साइड की तरफ चाहत बाट वाइड बाल, फैस्टबॉल्टॉ जो जो डोस्तों अफ्साइड कवर की पस्जिशन फर फिर्ड मांग जो रोखेंगे स्कींग को विमस ने कई रन्या है उन्होंने एक गिन का क्या है सामना वांदीम ने कई sacrकिस्वें तक यृ ममि आहिक को अनने सामना आपने के बाहर पीछ हो यह गेंग बार परते विखवा मेह के पॉइन के पॉइंट की तरफ गत्रस गेंबाजी जिन्होंने रोका है स्कीन को और बारिश आगर आ जाती है दूस्तों तो फिर ये मैच अभी नहीं होगा लेकिन ये कि दोस्तों यहाँ पर मैच ड़ार्ँ सी स्टार्ट भो सकता है। लगिन यह था बारिश आ सकती है तो था मैच नहीं नहीं होगा तो तो यूallas दो चस्कान मेरे कोन जाती है। तो दोस्तों दो है स्कोर बिना कि से विगर तुनिक्सान ते तीन गिनों का खेल भोज का है फूरा प्रिकेट विद्मी ने हमें कर लिया है ज्वाइन वेलकम टो दिलाइब स्ट्रीम यहां पर रभ इन उन्पने एक रण नार रख रामदीन ने को एक रण मनाया सेकेंड इनिक्स की शुवाथ होच की है आपकी ख्याल से कॉन से टीमिस मैंस को जितने वाली यह आपने हमें दि प्रिकेट करवाएगी गुडलन की यह गेन लवले डिलेवरी दिस टायम जहां बैस्मन ने रोक दिया इसकेंड को खेल दिया इसकेंड को वापस पाला के पास बैस्ट के लिए साजगार है विकेट सिंपल बॉलर्स का कमाल है कि अगर वो यहां पर विकेट खेलते हैं तो जीत जाएंगे वासी बात है बैटिंग के लिए साजगार है विकेट सिंपल बॉलर्स का कमाल है कि अगर वो यहां पर विकेट लिए पाएंगे तो ठीक है अगर नहीं लिए पाते को फेलवारी से बात है आपको भी समझ हमेंगी बात है इन है स्कोर बिना किस विकेट को निकसाम पे पांच किनों का केलब हो चुका है पूरा जहां पर रहा है निमुद में एक रंदोना रखा है तीन किनों का किया वह सामने रामदीन में जो है वो पिछले मैच के अंदर अच्छी शुर्वाद दिलवाए थी और स्वीप किया है इसके इनको मतलब पुल किया है इसके इनको खुब्सूरती के साथ लेक साइट के रीजन में जाएगी एगेंट चौके के लिए बांट प्री लाइन के बाहर पहले होगे अंदर बन चुके हैं टीम टी के आए बिच टीम डू यह स्पोर्ट यह आपने हमें बता देना है दोस्तों 321 लाइक्स जहें वह आपने कर दी हैं थैंक्यों सब्सक्राइब लिए और शुक्राइब नतीश कुमार भाई हमार साथ है मौजूद शुक्रिया प् का हमारा साथ देन की है उदाना है हुसाइन है सील्ज है अली खान सारे के सारे के इनबादों ने बहुत ही जवर्दस किसम की बालिंग करवाई अपने टीम के तरह से एक सचाओधा है स्कौर एक सचाओधा गिलों के उपर 141 की जरूरत भी ठीक है आर को और अब पॉल मैंकरीन को बालिंग के लिए लाए जाएगा जहां पर विकेट विकेट करवाएगी अगेन इसके इनको बैट्समर ने खेल दिया है वापिस पॉलर के पास मैंकरीन पहले लगा ताब मैंकरीन खेलते रहें लेकिन बीच में जाकर उनको ड्रॉप किया गया पचास रूंस बनने के बादी विकेट जाएगी ना दो कहता हूं कि विकेटी में गिरे फिर मुका दो इस मैट को अगर इतनी आपको है ट्रस्ट है इन बलेवाज में के सामना रामदीन ने एक रन बना रख ए तीन गिनों का सामना का ते विक किया है उम्दा शॉट बहाइंड स्क्वेर सिंगल लेने का रहेगा मौका और सिंगल के साथ अब आठ हो जाएगा स्कोर बिना किसे विकेट को नुकसान ते एक अवर दो गिनों के बाद पूलमें मेकर बीन लैदर लैंड से इनका तालुक है गाइस आठ है स्कोर बिना किसे विकेट को नुकसान पी आठ है स्कोर बनांकिसे विकेट के नुकसान ते एक अवर और दो गिनों के बाद यहां पढ़ रहा है इस तवर के लिए इन पार आएगी अगें इसकेन को बैस में ने खेल दिया लेक साइट के तरफ शॉर्ट मिड विकेट के रिजन में मिड विकेट निए शॉर्ट फाइन लग के रिजन में फिल्ट मौजो दरो किंग विसकेन को चलिए दोस्तों आते हैं मैंस की तरफ एट विदाउट लोस 1.3 वर्स के बाद वाल्मन में के बी इन ने पहले मैंस के इंदर यानिके जो पहले छे मैंस के लिए पांच के इंदर उनन छे विक्ट्रोक अपने नाम किया उसके बाद उनकी फॉर्म जो हो थोड़ी खराब हुई विए खेल दिया है इस गेंको लें इनल सिमंस ने आप साइट की तरफ शॉर्ट कवर की पॉजिशन पर फिल्डर रही ने मौज़ो रोकिंगे स्कीन को अपन दोरी बोलते हुए कि स्टार्स पोर्स एर्टी वन में तो नहीं दिखा रहे हैं क्यों नहीं दिखा रहे हैं हमारे पास दिखा रहे हैं नहीं विदाउट लॉस आपर 1.4 अवर्स राउट की बड़ी तादाद में जितनी हमने तादाद इसलिए ना चद्खेंदर देखी थी सो और इस तफाई अगें विट्टो को मिस करते हुए पैट्स को मिस करते हुए जाएगी विकेट कीपर के दस्थान हमें यह वाइड बॉल का सिगनल दिया जाएगा अमपायर की तरश से दोस्तो काफी जाला जो है वो काटून क्रेक्टर दाट की उपर जो है वो हमें देखने को मिल रहे हैं ऑल्बन में करीन के बल्ले के उपर जो है वह दोस्तो अ तेस्ट स्कूड बना के सिविगे तुनिकसां टेक और चार्गम के बार रांदीन ने दो रन बनार रखे हम और एक दफा फिर माकर रेन हिते या राइटम ओब तेके टेड़ जिद्धों ने दौना शुर किया थेज़ हुए उम पार को क्रोस के आगें कि आच्छा गें सुङ दीन डिलिवरी टपालीन के बाद बाहर की जापन निकलेगी अगें जाएगी अगें दिकेट के बर कि दस्टान दौना हुए दोन यूज बैलन विच गाडस काहम EPL 2021 का आखिनी निक नाच विकट विकट कर वाएगी गें इसकें को फिक कर दिया है बार्स ने पार्स वराती हो गें को मिट विकट की तरफ पर अधरन का इजाफ़ा दूसरी के लिए लाट आएंगे और फिर्ट बार्न विलान पर मोझे दे जो रोकिन इसकें को वरन जॉसप इस विदास ब्लैक हो कि टीम जीतेगी स्मयाच को ऐसा कहना उनका लेक्सी भाईया क्या बनता है यह तो वक्ती बेदर आएगा दो रंज बन गें बारा है स्कूर्ण के सब्सक्राइब कि नुक्सांती दो के बार्स बारा रंज की है बारा इनों का इन दोनों प्लेयर्स ने का रखा है सामां एक स 236 रंज की जरूरत है आलर अंदर प्लेयर आरा आप बिना के से विकर्ट के मिक्सांती दो वर्त का खेल भोज का आप पुरा है डॉमिनिक ब्रेक्स यह है बदस तो नसीम शा को रिप्लेस करेंगे लेफ्ट आम ओवर देखेट जिन्होंने दोना शुरू किया तेज स्वे अंपार को ग्रास के अगेन क्या चागेन गुर्लें की अगेन बैकपूट पर रहते वे बैट्स में खेल देंगे इसके इनको पॉइंट की तरफ शॉर्ट पॉइंट की पोजिशन पर फिल्डर है म मुकसाम टेज और रब जो है बदोस्तों लेंडल सिमन्स ट्राइक पर हैं मौझूद करेंगे सबर की दूसरी गेन का सामएं कि वालू बोलते हुए बोलू बोलते हुए कि विगेट देदो प्लीज देदेगे भाई डून परी अभी तो शुरूवात है अब जो है वो स्कोर रहेगा बारा बिना किसी विगेट के मुकसाम पे विष्टीम इस तो हमें बता सकते हैं जल्दी से कापकी फेवरेट टीम इन दोनों टीम्स में से कौन थी है अब दोस्तों अब तक चार रंज बनाएं में 6 गिनों का सामना करते हैं जहां पर रब डॉम बनाकर बैर्समें इस गिन को कट करने की कोशिश में रहेंगे नाकां और जाएगी गेन दिकेट कीवर के दस्तानों में हाइट की बार्निंग देते हुए अंपायर अब बारा है स्कूर बना के सिविगेट की नुकसामते 340 लाइक सोचके हैं हमारा टार्गेट जो है वो 500 लाइक का है दोस्तों अगर आपने नहीं कर रखा तो जल्दी से वीडियो को लाइक करिए अब कानल को जाए वर सब्सक्राइब पर एगा बारा है स्कूर बना के सिविगेट की नुकसामते दोबर दोर तीन अगिनो का केलब होच का है फूर ओन अप दी ओवर का इशारा दिया जाएगा जहां पर एक दावा फिर वाइट बाल देते हुए अंपार कि यहां दोस्तों वाइट बाल का सिग्नल लेक्स्रम को मिस्स करते वे जाएगी अगें विगेट की पर के दिस्तान अब दोबर दोर तीन दो ओवर और तीन गेनों की उपर तेरा रन नाइट राइडर का स्कूर होच का है रिंड ब्राबो बॉलीं नहीं करवा पारे दोस् स्कूर्ट फिज अगेन है अमर कर दिया स्केन को मिड विकट के यानि के बैकवर्ड स्कूर लेके रिजन में फिल्ड और बांट रिलाइन पर है माँजूद रुकिंगे स्कीन को इसी भी सिंगल लेने करेगा मौका तो कर लिया है मैं ज्वाइन वेल्कम टो दिलाइश्ट् मैं परस्नल दिलिग्स 14 ज्वाइन टो सब्सक्रों लेके अमनीद स्कूर्ड अधर समयर्ध दिल्ग्स जो है वो आठ के आस पास सब्सक्राइब इस अब के लिए इन बाकफट परा तबे पंच कर दिया प्लेयर निस गें को उफसाइट की तरफ पर की पोजिशन पर जान अरस जागी सार जो है वो दोस्तों मौजूद जो रोकिंगे सिंग को इसी के साथ अब 114 बल्के की लाच ओ तो थैंक यू सो मच 103 डिलिवरी जाएगी दोस्तों यहां पर लॉंगान की फिल्डर की पास जो रोकिंगे सिंग को इन के बाद 14 है स्कूर बिना के सिंगेट के निकस्तान पे दोंट यूज बैड लैंगविज जाड़ अग रहा हम का अच नहीं मजवाइन का रखा है वलकम टू दी लाइंस्ट्रीम एक सच दो गिने हैं और एक सच और तीस रंस की जो टीम इस मैंच को जीते की वह नंबर बन पर चली जाएगी बिल्कुल सई सुना आपने जो टीम जीते गी वह नंबर बन पर चली जाएगी इमन ने सात रंज बनाएं वे किया दस किनों का अंगोनी सामना जहां पर रामदीन ने तर रंज बनाएं में आर्ट किनों का सामना करते हुए इमन्स जो है वो स्ट्राइक पर रहेंगे मौझूद बॉलर है पॉल बैंन मैकाडवीन बड़ा शॉर्ट में विगेट की तरफ फाइनली हमें एक लाज जवाब कनेक्शन देखने को मिल जाएगा आज कल से बेहतर फील कर रहा हुए कल जो है वो कुछ जादत कावर थी लेकन आज जो है वो कम थी वेरी क्लोस तु अल्ड रोमो जो ड्रब लगा हुए उसके साथ ये गेंट टक्राने वाली थी शायद कोई इनाम हेस्ट फ्रम को टक्राने का लेकिन ये गेंज जाओ दोस्तों ड्रम से बिलकुल निरक्रा पारी क्राउड की इतनी ताद नहीं जितनी कल थी कल तो एक बहुत ही अची ताद में क्राउड आया हुए था मैच को इंज्वाय करने के लिए जहां पर रब बॉलर तयार शाट पीचे के इन बैकपट पर रहते हैं वह पंच कर दिया इसके उनको मिड़ोप की तरफ कि अधारा है स्कोर बिना के सिवेगे टूंक सांदे पुरी ओवर जौर दो गिनों का खेलब में यानिके तीन ओवर दो गिनों का खेलब होचका है फुरा तो गिन एक सो तीस रंस की जरूरत विस ट्रीम इस गूंग तो बिन दिस मैच यूंग तेल मी अली खान जो है बो दोस्तो आज कम्माल बॉलिंग करवाई थी थी उन्होंने तीन विट्रों का अपने नाम किया था बहुत इम्दा बॉलिंग करवाई गी उनकी दरसे हम 140 लाइक्स साहिए अपना टार्गेट पूरा करने के लिए 6 वर्थ के अंदर 40 रंस बनेगे युक्रिया को खरन पर यूर बेस्ट विश्ट इस अठारा है स्कोर बिना कि सिर्गेट कुंक्सान पर प्रिटी रेगुलर मौट है अप बाकपट पर पर आते वे स्माश कर देंगे बले बाद इसके इन को डिप वैंट के फुल्डर के सरकी उपर से चौकी के लिए लॉब्ली पीस ओफ प्रिकेट लेंडल सेमन्स को स्लैश करेंगे जोरदार अंदा से और बेई देगी गेंट को चौकी के लिए बाद प्रिलांग के बाए टीक्यार की टीम जीतेगी अच्छा सुले पता चल जाएगा हाँ वैसे इतना मुश्किल नहीं है यह 99 नहीं है और इतने के चांसिस हैं वीमाल ने हमें कर लिया इज्वाइन बहुत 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 शुक्रिया आपका यह बीमाल है आपका नाम सौरी मेरे मुझ से कुछ और ही निकलने लगाता है बेहाल निकलने लगाता है और वाइस स्कूर बिना किस्वेट इंकसान पे राइट आम ओब हो सकती है यह बीड़्यो की लेकिन ये गेंग बले आंदर रूनी कनारा लेने के बाद आट से इस वजह से इस वजह से नौट आउट का ही सिगनल दिया जाएगा बाइस स्कूर बिना किस्वेट निकसान पे लेग बाइस पिसूट उतने सिंगल ले लेंगे यह बाइस पिस स्कूर बिना किसे विकट के नुकसान पे इसी भी एक मेडियम पेस बॉलर की जब गेंद बैसमान तक पहुंचती है दोस्तों तो उसकी पेस सौ के आसपास हो जाती है सो किलो मेंटर पर और की अलकास ता डिफेंसिव शॉट लेक साइग की तरफ इंगल मिल जाएगी हमें अलब बैसमान को इसके उपर 24 स्कूर बिना किसे विकट नुकसान पे तीन अवर्द और तीन अवर्द और पांच गिनों का खेल अभोचका है पुरा जहां पर सिमंच ने पंदर रूंज बनाए हुए है यहां ने चौरा गिनों का सामना रामदीन ने पांच रंज बनाए ह इसके बाद यहां पर कॉलन मुन्रो जो है वो दोस्तों टीट पंटी क्रिकेट के अंदर तीन सो दस आको खेल चुके हैं यह जो कि इसके बाद आएंगे बल्ले बादी करने के लिए लेकिन फिलहाल यह दोनों बैट्समें कमाल क्रिकेट केलते हुए स्माश कर दिया है और गेन गौली की स्पीट की मानित निकलते हुए जाएगी बल्ले से एक और चौके के लिए बांट रिलाइन के बाहे एक अवर अगर मजीद हो जाता है उसके बाद बारिश आ जाती है तो आपको बताता चलू के फिर मैच का रिजल्ट पॉसिबल है मैच जो है बदोस्तों उसका रिजल्ट आ जाएगा क्यूंकि किसी भी टीप्रेंटी मैच के अंदर पांच अवर्स दूसरी इनिक्स के अंदर होने होते हैं मैच का रिजल्ट लेने के लिए एक ही चीज को बार-बार रिपीट ना करें इस वकर टाइम दो टाइम आउट देने का मूर्ड में है अधिसे बातीर के सिल्ट ले को आप जारी रखिए सिमन्स ओन 19 ही फेस 12 15 डिलिवरीज रामदीन ने पांच रंज बनाए हुए नोगेनों का किया साम लंडल सिमन्स सबसे ज्यादा रंज बनाने वाले प्लेयर हैं दोस्तो अब इसो चाविस रंज क्रिस गेल नमबर दो पर हैं 247 रंज आंद्रे फेक्टर बाइसो पिचाद म ने आज कम्माल किया टीम जमेका तलावाज की तरसे जमेका तलावाज की टीम हार रही थी पिछले मैच को लेकिन निमारियो शाफटर ने इजबतर से अपनी टीम के स्कोर को 142 अप पहुंचाया और उसके बाद उन्हों ने जो है वो दोस्तों तीन मिट्टों को भी अपन साथ का चलते वे करन टरंडेट जबके रिक्वाइड टरंडेट साड़े साथ का है विकट की कॉल है दोस्त बोलते वे लेटस लेटसी विकट गिरती है यहां पर इसके उन्हों को हल किया तो किसाथ बैट्स निकाल निकल लिएक साथ की तरफ सिंगल जो है वो लिया जाएगा और सिंगल के साथ अब स्कॉर हो जाएगा हम तीस बिदांकी सिविकट के नुक्सान थे चार अबर जो दो दोने के बाद नसीम शाह जो है वो आपको बता दूँ कि यहां पर एक अबर करवाने के बाद हाँ जी हाँ जी I have taken what 30 score दिना किसी विकट के नुक्सान पर गार कर लेंगे अबलकी स्लो रुण यह जिए इसके इन को बैंस वंफल के आद के साथ के लिए उपसाइड की तरफ विल्डर रहेंगे तायना रोकेंगे वाइस के साथ हम स्कोर रहेगा 30 मिना किस्ते देखेट के नुकसान पे 30 30 विदाउट प्लॉस्ट आप्टर 4.3 ओवर्स निदेखेट के वह बहुत जबर देखेट की बात की जाये तो पावर प्ले के अंदर चेके रहेंड के साथ के रहेंगे लीव मतलब बखेजने चाहते थे लेकिन रहेंगे ना कामडाट के साथ हम स्कूर रहेगा तीस मिना के सिविगेट निकसान पे चार अवर्ज और चार के जो का खेज हुचका है पूरा किंग्स के टिंग का स्टार्ट बहुत जबरदस रहता है है नो आशार ये दुच्छे रून बनाते है प्रती अवरो जब कि अगर हम बात कर लेते हैं तर अवास की तो वह मतलब आउट हो चके साधी साथ रंस पावर प्ले कि में बनाते हैं लाट टाम अवर्ट डॉमिनेक ड्रेक्स के लिगेंड निकाल दिया है सब्सक्राइब को बैकवर्ट स्क्राइब के रीजन में बान प्री लाइन की तरफ बढ़ते हुए गेंड मिलेगी सिंगर दूस्ट्रे के लिए बापिस आजाएंगे ये दोनों बने बाग अच्छी रुनिंग बिट्विन दा विकेट से डोनों प्लियर्ट की तरफ से 32 स्कूट बिना कि से विकेट निकसान अवी हसन इस दिदास विमल को टाइम और क्या जाए एक ही चीज को बार-बार रिक्रीट कर रहे हैं बहुत कि मैं खुद दी कर देता हूं 32 फर दे लास्ट अक्तम जहां पर रब चार अवर्ज और और पांच के ने होच किया गाइस फुर्ट पर है रामदीनाट पर है यहां पर यह गेंड के उपर हुई है बड़ी अपील कोट बिहाइंड की नॉट आउट का सिगनल दिया जाएगा उंपायर की तरह से 32 स्कोट बिना के सिवेगर के नुक्सान पर पांच का खेल भोच का है फूरा और पंद्रा वर्ज का खेल जाएब दोस्तों होना है अभी मजीब बागी रजीश भाई हमार साथ मोज़े जो बोलते हुए कि SKNP की तीम इस मैच को जीती की लेक्टी बिग्या आज सब्सक्राइब जाएगा पूरा यह नहीं इसने नाचर के अंदर आपकर देते थे आज देखें पांच्वाइब जाएगा पूरा यह नहीं राम दीनाट परहें सीमंस ने 20 रंद बना रखे किया उन्हें सो लागिनों का सामें ब्रावो चैंपियन जी विलकुल पीजे ब्रावो जो है वो बॉलिंग करवाने के लिए नहीं आएंगे लेकिन नसीम शाह के साथ बाचीट करते हुए क्योंकि नसीम शाह आज जो हैं वह दोस्तों एक यंग गेंग बाग है कि लाख दीन यहांट रादे नहींद बनाएंगे और रखे अचलो अगा शाह के सामा हो जाएंगे नहीं पॉर्ड़ीख कर लेंगे अपने नाम मा अगाच लॉटी काच बाय फैर्बिन आलंग ए जबर दस गया दोस्तों नोपनान दिनका नाम में दोस्तों फैर्बिन आलंग जबाब काच थाम देगा अगाच बाय फैर्बिन आलंग पिष्टी की तरफ दोड़ते हुए इसकी उनको कैच करेंगे एक हाथ के साथ उनकी तरफ से किया जाए तीन सो इकतर पे स्ट्रक हुए नहीं अभी तीन सो चौरासी हो गया वाट आकाच जितनी तारीफ के जाए दोस्तों इसकाच की उतनी इं कारा की एक कैसे हुए बरहल हो गया दोस्तों यहां पर कैच स्कोर रहेगा 32 के नुक्सान के टीम पहले विकट कर चुगी है टीक्यार के फैंट कैसा फील कर रहे हैं 14 वर जोर 5 किनों का खेल होना है अभी मजीद बाकी आउट हो जाएंगे प्लेयर राम दिनेश संधी नभी भी है लेकिन लैंडल सिमंस आउट हो जाएंगे कॉलम नरो जो हैंवा दोस्ताव बले बादी करने के लिए आज के एक हाथ के साथ बिलकुल जमीन से इनको उठा ल कि दॉरते हो तुके वैसे आम हलात में लाइक अगर गली की डिकट चल रही हो ना तो इस किसम के कैच इस पकड़े जाए ना तो फिर वोता कुछ ही हो है कि इनको कहा जाता है कि तुके लगा तुका लगा है यहाँ पर अपनी डिरेक्शन को चेंज करते हुए सिंगल हैंड ली गेंड को पीछे की तरफ दौरते हुए यहां पर नसीम शाह अपने अपर के लिगेंगें लेकर आएंगे स्लाव रंदीन इस किन को खेल दिगेंगे पॉइंट की तरफ रॉन आउट होने का फट्रा हो सकता था लेकिन आएसा नहीं होगा क्योंकि फैबियन एलंगेन को विक्टो में मारने में रहेंगे नाकाम जहां पर रब 37 स्कोर एक के नुकसान ते पांच अवर दो गिनों के बाद ऐसा मतलब कैसा और व्यासा मुझे बताएं जोड़ा है कि आप बात करें 37 स्कोर एक के नुकसान ते पांच अवर दो गिनों का के दब भोज कैप पूरा तो दोस्तों एक फिल्डर डीप पॉइंट पर रहें और एक फिल्डर जो है वो बैकवर्ड स्कूर लैकी पॉजिशन पर बाउंडरी नाइन पर मोजू दें तो यह दो फिल्डर इस्वगत बांडरी लाइन पर मोजू ने इसके इलावा सारे के सारे फिल्डर जो हैं सर्कल के अंदर है क्योंके पावर प्ले चल रहा है और कॉलर मुंडो जो है वो नसीम शा के लिए गेंग का करेंगे सान पांच अवर्द और दोगी ने होच किया इस्ट्री गेंद रहेगी दोस्तों यहां पर बॉलर से बाचीत करते वे कप्तान डीजे ब्रावो डीजे ब्रावो जो इतनी मेहनत नहीं कर रहें मतलब इतनी बॉलिंग नहीं को कर वारे क्योंके यहां पर अगली जो अगले मैच апinyša दोरते हुआ है दोस्तों और आकर उनुने आंखों में आंख आख से आंखे चार कियां वा है nasim shah नसीम शाह जोना बदोस्तों बहुत ही जोशीले बॉलर लगते हैं और जब भी इनको विकेट नहीं मिल रही होती तो सिधा जाकर बॉलर की आँखों में आँखे डाल लेते हैं हाँ भी बताओ अलो बैट्स नहीं थी आप क्यों नहीं हो रहे हैं तो ऐसा ही किया यहां पर कॉ समी-final के अंदर कौन-कौन से टीम पहुंच चोकी यह भी इब आप को विता देता हूं गाइस समी-final के अंदर EKR की टीम, Patriots की टीम, ग्याना मजदून Warriors की टीम और टीम सैंट लूसिया किंग्स पहुंचोगी अफ्सलोर रवंज एगेन इसके इन को कर दिया, इफेंट बाप इस बादर के पास तो नसीम शाह एक दफा फिर अग्रेशिन का जाएव दोस्तों मजाहरा करते हुए, वाउ एंटी से स्कोर एक इनकसान थे, I am enjoying it वसीम शाह नी, नसीम शाह, नसीम जो और तो वला नाम होता है नहीं, नसीम बुवला अग्रेशिन का जाएव दोस्तों सीपील के अदर बहुत ही जबरदस्त किसम के कैच दे रहे हैं और इस दफा फिर से एक बहुत ही उंदा कैच उनकसान के पस्षरिया गया जांती सकोर एक नुकसाम पे पांच अवर जॉर राव थाद कील उचकाया पूरा जहां इन बास आताया यारे दीगें लेकर आएँगे बैकफ़ पर रते वे कटकर दिया स्किन को डीप पाइंट की तरफ फिल्डर बांड प्रिलाइन पर मोजू देर ओकेंगे वे स्किन 34 फर्दला सफोन विकेट नसीम शाह वर्स कॉलम बंदरोथ छोटा सा मुकाबला हमें तिल्हाल होते वे दिखाई देराए गाईस मैं चाहूँगा कि यहां पर नसीम शाह को एक अवर और दिया जाए कि अवर जाएंगे बाट्समान के साथ लाइब आ जाएंगे बाट्समान कि इन जो पेस रिक्वाइट रंडेट आट का चलते वे करंट रंडेट साड़े साथ के आस फर्स सलते वे गाईस कुमारी एस एंपी की इमहारे है किस की भाई किस की आस के अनपी की टीम को बीर आृट प्र ऐसकोरण ऊग्ताएं तो नहीं किया हूँ टो जल्से वीडियो को ल्एक करें इंचान को सब्सक्राइब आं कि शू मच अबिंवन कल शाम की वक्त होगा दोस्तों पहला समी फाइनल और कल रात की वक्त होगा दूसरा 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 तो दूसरा फाइनल कल को खिले जाएंगे जहां पर फर्स तो यानिके वेडनस दे वाले दिन शाम साथ बजे फाइनल मुकाबना जो है वह दोस्तों खिला जाएगा नसीम शान की पेस 142 वाव इस मैच के जो है व दोस्तों तेज तरीन बॉलिंगर अब तक नसीम शान 142 पेस के साथ करवा रखिया तीरियस पेस शो करते हुए बॉलिंग में तब दिली के जाएगी फवाद एहमद को बॉलिंग के लिए लाया जाएगा पिन बॉलर वाद एहमद जो है वह दोस्तों गेन बाजी करने के लिए आज जाएंगे अची गेन गुगले गेन टपा लेने के बाद बाहर की तरफ में कलेगी एगेन और लेके आउटसाइड एच को मिक्स करते हुए जाएगी एगेन दिकेट कीपर के दस्तान लवली पीस ओव बालिंग बज जाएंगे दोस्तों ये प्लेयर वाद एहमद की गेन को जो है वो गैप में खेलने चाते थे यहां पर एक दवाद फेर बालर रहेंगे ता यार इस तवर के लिए गेन इस गेन को स्ट्राश कर दिया है कावर की तरह फैक्स्ट्रा कवर की प फिर लिगेन बीट बीट हो जाएंगे प्लेयर लवली पीस ओफ बॉलिंग तीन दफार तीन गिने करवाई गी और तीनों की तीनों गिने लाज जवाब करवाई गी है जहां पर रब इस वह वह दोस्तों टेस्ट डॉट डिलिवरी जो गई है रामदील ने नोर रंज बनार रखेंगे अंडर ने रखेंगे जहां पर रब वाद हमारे एक दवाफिट से तयारी सबर की चौती गें अन्नाधर गुड डिलिवरी गेंट पले लिए के बाद हलकी सिवाय की रिजन में जॉन्रस दागी सार चाहां बदोस्तों माजो जो रोकिंगे स्कीन को 34 से स्कूर एक नुक्सांते चे अवर दो चार गिनों के बाद दो गिने सबर के अंदर बची हुए हैं आउटस्टेंडिंग पीस ओ बालिंग जहां पर रब एफ दो फेर लिगेंद इसकीन क को स्माश कर दिया है लॉंग अप के रिजन में सिंगल लेने का रहे का मौका अब फाइनल के अंदर अल्डेडी जो है वा दोस्तों यह टीम गाच के यह टीम टीम पैट्रिवार्स लेकिन अब यह चीज है कि जो टीम जीतेगी उसके पास एक बड़ा मौका होगा कि वो आई थिंक टीक्या थे आथ लेकिन याइस क्रिकेट 79 डिलिवरीज अन दी नीड नीड 12 रंस ऑन 78 डिलिवरीस न थर्ट 13 ओवर्स एक दबाद फिर गुगली गेंग टपा लेने के बाद हलकी से अंदर की तरफ आएगी ये गेंग बैस्वान इसे इंग को डिकेल देंगे लेक साइट की तरफ 37 स्कोर एक के नुकसान पिए 7 वर्ज का खेल भोज का है पूरा तरफ मुकाबदा है दोस्तों ये CPL का जिसे हम बोल सकते हैं के बहुत ही जबर्दस अंदा से आगे बड़ते हैं आखरी लीग मैच है ये CPL का 500 नहीं 400 लाइक्स पूरे होने के लिए खो खरें लगता है आपको भी कापी नहीं दागी है अब भी जो है वह 400 को 500 बना रही है हमारे वाली सिच्वेशन बन गी ही न आपकी को कॉनसे टीम आउट वई तुम मैं आपको बताता है क्या महममद आमीर की टीम जी से आप बोलते हैं मादवसीम की टीम है अदरली की टीम आतुम व्रॉंख सेन्स इसे कार मतलब कि तिम बारबो हुष कि यहां पर जमीपाल जैसन ऑर टीम जो है लोग समय का लाहा हैं तो इतना स्वेहाइद की ये बात देखने लाएक होगी । तकि वह शाय द मैंच को एंट主 Todos या अचाहती हैं, so that's why they are playing pretty slow here. जान्वास जागी साथ, रिप्लेस करें इनने सीम शा को. 800 के उपर दोस्तों ने वीडियो को लाइक कर दिया, दिल से शुग्रिया. पिछले मैच के आखरी दोगिदों के उपर दोगिट्रों के अपने नाम किया था, जहां पर दिखते हैं, विकेट ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे, राक पर पर देवेश स्मैश कर दिया, इस के इनको लॉंगन के रिजिन में, उना पटेल बोलते हुए के पिछ स्लो ह हो गए, यह नहीं है, पिछ इतनी भी स्लो हो नहीं है, बस यह है कि बैसमन जो है वो अपना टाइम ले रहे है, इस मैच को जो है वो लास्ट आवर्ट के अंदर लेकर जाने की वो कोशिश में है, वार्यर्ट के लाफ पिछले साल जो है वो जो जो शानी सिल्वा ने एक मुझे क्यों लगेगा, बैक प्रपेर रहते हैं इसके उनको खेल गिया, मिड विकेट के तरफ सिंगल देने करेगा मौका, और सिंगल के साथ अबर 30 हो जाएगा, स्कोर एक के नुकसान के साथ अबर जो जो गिनों के बाद, कहाब याद के टीम आउट हुई है, नहीं नहीं भाद, प्रपर रहते हैं अब, प्रपर प्रपरा कर बैस निसके उनको खेलेंगे का वर्ट के तरफ और रान आउट का चांस मिस करते हुए, रान आउट का चांस जो है वह दोस्तों मिस करते हुए, यहाँ पर जिनका नाम है रादर फोर्ट, 49 है स्कोर एक के नुकसा जादा चांस लग रहे हैं फिल हर, रामदीन इस मैच को जित्वाएगा, लेक्सी के रामदीन जित्वा पाएंगे या फिर नहीं जित्वा पाएंगे, आम हलात के अंदर होता कुछ यू है कि यह मैच 15 मिनर के बाद मतलब खतम हो जाता है, लेकर अभी तक यह मैच चल रहा जाएगा, सब फाइल, पर अभी खेल देंगे बाट स्वैनिस गेंगे को फाइल लेक की तरफ क्याप में है गेंड और बांग प्री लाइन के बाहर जाएगी यह गेंड चॉक के लिए जो है, वो हमें देखने को मिलेगा चॉका, चाथ गिनों के बाद इन्तालिक से स्कोर एक नुकसान पे, गेंड अच्छी थी लेकिन यह गेंड बलेका दरूनी के नारा लिनिक बाद जाएगी, फाइल लेके रीजिन में कोई फिल्डर पाजूद नहीं थे, मिलेगा चॉका पालमंडो का यह पहला चॉका, दस गिनों के उपर साथ रून्स बना रखें जहां पर एक दवा फेर बालर रहेंगे ता यार हवा में खेल दिया इस गेंड को, और ये गेंड दो फेल्डर के दरमान जाकर गिरेगी, नो बॉल का सिगनल दिया जाएगा अपार के तरह से, नो बॉल एंड फ्री हिट, इतनी खुशी में जल्दी से लाइफ, इस ही खुशी में, किस खुशी में, किस खुशी में, किस खुशी में, कात अबर जो चांगे नहीं हो चुकी है, गाईज, जहां 45 से स्टोर एक नुकसान पे, बड़ा शॉक एन चाहते थे पेर, गेंड न दिनेश रांदी ने बार रंज बना रहे हैं, इसमें लोगा किया है, सामना वी ता कित्नी बांडरी नहीं लगी और बांडरी लग जाएगी इन के बले से, पहला चुका दे मारा है, मिड़ा था बैट, स्माश करते हुए प्लेयर इसके उनको बेज देंगे बांडरी लाइ बार चौकी के लिए, 49 पर द लगास वन्मिकेट अफर 7.05 अच्छा चौकी की खुशी नहीं, यह ते फिले पेट वर्ट में बार चौकी की खुशी है, यह टी फिले पेट बार जाएगा, चिगेन अपील हुई है, लगी डूरी की नॉटर आउट का सिगनल बाहर की तरफ सब्सक्राइब करें जिन को तो बोल रहा हूं वो तो करनी रहे तो मैंने का करना है तो भी फैदा मेरा वहत तर यह नहीं है और निन्दान में रंचे हैं 500 का टार्गेट है हो जाएगा पूरा मुझी इस चीज का आइडिया है क्योंकि अभी 12 वर्ज बचे मेंगा इस अगले वर की पहली गिन लेकर बॉल आफ वर्स रामदीन ने 16 रंज बनाएं वे 21 दिनों का क्या उने साना इतना स्लो खेल रामदीन नहीं आइस्ता आइस्ता वो अपनी स्ट्राइक रेड को मेरा यमानना है कि इंपूव करेंगे आइस्ता आइस्ता जो है वो आगे बढ़ेंगे जहां पर रगली गेंगें को वे डामदा ग्राम खेल दिया लॉंग वन की तरफ एक और सिंगल देने का रहेगा मौका बीजे ब्रावो लॉंग वन के रिजिन में मौजूद जो करेंगे इसके इन को फिर 51 फर दे लॉस आउन आठ हवर्स और दो गिन तो बाद सब्सक्राइब करेंगे तो यह चीचीज रहेगे ना गाड़ी तभी चलेगे ना अगर इंजन को फियूल जाएगा अच्छा से उसकी सर्विस की जाएगी तो हमारी सर्विस लाइक और सब्सक्राइब दो थे भी खिल भी एक आवन है स्वरेक निकसान थे आठ अपर जोरे तीन किनों का केलब भोच काया पूरा अब तक अच्छी बॉलिंग करवाते हुए जहां एक दबाद फिर फवाद की एगेंद वेकट वेकट कवराएगी एगेंद और बहुत अची रूंग बड़ना वेकर स्पार्स पर टक्रानी के बाद लेक्साइट की तरफ गई थी जहां पर फवाद जब तक गेंद के पीछे कोईश थे एगेंद गुगली और आउट हो जाएंगे प्लेयर जी हां जबर्दस गेंब रंदीन इस गेंद को लेक्साइट की तरफ खेलने की कोशिश में रहेंगे नाकाम और टीम जो है वो दोस्तों पाट्रिवार्स अभी भी स्माच के अंदर है बाकी बेक्ट्रू फोर फोबाद अब थी इनको सीधी रहे जाएगी यहां फ्लाइट गेंद थी और आउट हो जाएंगे दोस्तों यहां पर प्लेयर जिनका नाम है दिलनेश राम दीन दोस्तरी विगेट गिरते हुए टीम टी क्यार की रून रेट इनका काफी लो एंड स्लो चलते हुए दोस्तों सट सट के ने चाद में रून्स की जरूरत है नाइस पीस ओ बॉलिंग नाइस पीस ओ बॉलिंग यहां पर अवबाद की तरफ से चार रूंस देखर एक विगेट उन्दू ने अपने नाम का रखा है एक अवर और पांच के लुट बाद कि ऐसे क्यों आउट हो रहे हैं बस अच्छा है ना मैच इंट्रस्टिंग होगा आखरी अवर्च के अंदर जाएगा और मज़े वादा मैच बने गए कि अज़े बावन दो के नुक्साम पर तीम स्कूर 52 अंदरोन ओपर मौजूद है डियम ब्रावो आ जाएंगे दोस्तों भीजे ब्रावो के भाई साहब जो है वो हो अब बल्ले बालती करने के लिए आ जाएंगे डियम ब्रावो अब यह सिन बोलते वोए पांच के युएस री आ गया क्या भाई पावन है स्कूर दो के नुक्साम पे आठ अवर दोर पांच के लोगा खेल भोच का है पूरा तुनिन नारायन जी हाँ दोस्तों बैठे हुए हैं आज का ये वाला मैथ ने के लिए सुनिन नारायन मंदरों ने नौरंज बनाए हैं और किया है नी चौदा गिनों का सामना डियम ब्रावन ही को इरण नी मनाया और किसी भी गिन का सामना नहीं किया हुआ विकी मलिक है हमार साथ मुझूद हैलो और वेल्कम पर दी लाइश्ट्रीम एवी पुल्डिंग की बात कर लेते हैं लॉंग ओन मिड्विकेट बैकवर्ट स्कूर्ड लेग एक्ष्वा कवर की पॉजिशन पर फिल्डर बांटरी लाइन पर बाद की तरस से टपा लेने के बाद बिलकुल सीगी रह जाएगी अगें दोर जाएगी अगें देकेट कीपर की ज़स्तान में लीप किया दार्स वन्ने नहीं कहां भी तो आपको 400 प्लस लाइक का फ्यूल मिला है यह सुबह से मिल रहा है तो आइस्ता इस्ता मिल रहा है ना फ्यूल तो आइस्ता हम भी चल रहे हैं अगर रूखेगा अभी 416 के उपर लाइक कांट रूगा हुगा है तो विकी मलिक ने हमें कर लिया है ज्वाइन श्यक्रिया आप सभी का और विकी मलिका प्लाइक के लिए यह सारे के सारे आएंगे दोस्तों इसके बाद वलेवाजी करने के लिए जहां पर रब ताकि साथ पूबलन के लिए लाइचा एक अवर के इंत तेरह दंद ये थोड़े कर दिया है वाँ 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 वाट डिलिवरी अपने नाम बोल्ड कर दिया है दोस्तों यहां पर कॉलं मंद्रो को न होने गुट मॉर्निंग एंड अस्तलाम वालेकम अस्तलाम गोपाल चौधरी आपका देखो वह 417 हो गए हैं नहीं बहुत चारसो बीस हो गए हैं मैंने अब यह भी किया है शुक्री आपका गवपाल चौधरी थैंक यू फॉर यूर विज़र है जागी सार ने बोल्ड कर दिया कॉलं मन्रो को जहां पर रब बावन है स्कूर तीन के नुकसां पे नो अवर जो रेगिन का खेल होच कैप कुट तो दोस्तों एक बड़ी विगट गिरते हुए बावन है स्कूर तीन के नुकसां पे डारम बावो काप साथ देने के लिए देखनें कौन से प्लेर आएंगे कि आखरी लीग मैच है और इसके बाद सीपील के अंदर जो है वदोस्तों खेले जाएंगे दे आफ मैच यानि कि दो समी फाइनल और एक फाइनल मकाब्ला कि इलार पीलार हमें जह हो उन्मीश सेप्टमबर को खेलते वे दिखाई देगा नीलार पीला अबज गया आप ना किसकी बात करना नीलार पीला बून-बून से लोग कोशिश कर रहे हैं जी बिलकुल ऐसा ही है आईस्ता ऐस्ता जो है वो आगे लेकर बढ़ने है अब देखिए 427 हो गए दिल से शुक्री आपका मैच इस गोई टो बी इंट्रस्टिंग वन जहां पर बावन है स्कूर तीन के नुकसान के नो ओवर्ज और एक गेन का खेल हो चकाया पूरा इंट्रस्टिंग चीज आपको बताऊं कि इतना लंबा लाइव हम अभी तक नहीं रहे हैं दोस्तों जितना लंबा लाइव अब हम रहारे हैं जी पर होड़ के वज़ह से लाइक कल शाम हम आये थे 5-45 फिल आयव आय थे लगबद लगा tel या है थोड़ी थोड़ी ब्रेक आये शायद जब इनिम्स ब्रेक आती हो तो यह वो 4-45 है यह हैं लाइब और अब जो हैं वो 12 12 और आप 45-7 14 धिन्टे होज़के हैं और अभी भी कि ये मैच बचा हुआ है तो एल गंटा मजीद लगा लिए पंद्रह बावन है स्कूर्टीन के नुकसान ते नौ और जो रेगन का केल भूज का पूरा जहां पर गेनों की बात की जाए तो दोस्तों पैंसर गेनों के नहीं है और पैंसर गेनों की उपर चान में रंस की जरू आपके साथ है दोस्तों यहां पर पॉइंट सेबल एक सकते हैं वोरियर्स की तीम नुबर वन पर हैं लेकिन जो बीटीम इस्माच को जीते हैं वह स्माच को जीतने के बाद नुबर वन पर चली जाएगे टीम बार्बडोस रोयल माफिए याटीन पैट्रियोर्स की बाद क आपको जेते हैं कि लिशिया आइस एक रुगिंग सिटिक्स जी prak Rob devаете में जो टूनामेट से बाहिर और वो है टीन में जमेका अलवाज एंड टीम नवी दूनामेट से बाहिर निकल चुकी है जहां पर अपनी कम maker जारी गोपाल भाई ये तंग करती 52 स्कोर तीन के नुकसान ते 9 वर्द और एक इन के बाद जहां पाद रहा ओ लवली हिट कैरन पॉलाड ने आते ही लगा दिया एक बहुत ये बड़ा बेहतरीन चक्का 58 स्कोर तीन के नुकसान ते 9 वर्द और 2 गिनों का खेल भोज का है पूरा वलाड ने छे रंद बनाए वे एक इन का किया है सामना आते ही बेहतरीन चका प्रैसर रिलीजिंग शॉट दो फिल्डर को स्लिपर रखा गया था लेकिन कांटर अटाक किया है केपी ने और दे मारा है चका अब बहुत की अराम से खेलते हैं केपी जैसे चक्के लगाना उनकी बच्पन की हॉबी हो विल्ड इनको अराम से इसके इनको कनेक्ट किया आवन है स्कोर तीन के नुकसान के 9 वर्द और 2 गिनों का खेल भोज का है पुरा तरगेने और नवे रंज जो है वो टीम की क्यार को चाहिए तरगेनों के उपर नवे रंज नहीं यहां पर आपने क्या तंग करना है मतलब अब चल्ड लिए तब चलने जो तरिपन ताट्रियोर्स जबके 47 परसें जो है वो टीम इंग्स के जितने के चांस इसे हैं तरगेनों के लिए तिक्सितिंग फॉर्म में दिखाई दे रहे हमें यहां दो चक्के पाड़ी टाइम जी हां दोस्तों सुबस्तूरत हिट है मिड़ विकेट के रिजन में जाएगी यह गेन छे रूंस के लिए बांडी लाइन के बार दिपक चांद दिपक चांद अलो गुड बार्निंग वासी भाई अलो वेलकम टी ग्लाइस्ट्रिम दिपक चांद को है दिपक रमोला तो हमने चुना हुआ था गेन को सैनेटाइज किया जाएगा जी हाँ दोस्तों दो गिनों के उबर दो चके एपी की तरफ से अब देखते हैं कि जिस टीम के साथ इनका मकादा होगा वह इनसे क्या सी खेलेगी 440 लाइक्स हो चुके हैं गाइस थैंक यू सो मच पर लाइक निग वीडियो और सब्सक्राइब कर चांद आपके जी खोकरां सी यू अगें थोरी यो बीज़ शेया दो चके लग चुके हैं पहली गेंड के उपर विकेट गिरी अगली दो गिनों के उपर दो चके लगे जानरस जागी साथ जहां हो दोस्तों थोड़े महंगे साबित होते हुए जहां पर अपने अवर की इस तरी गेंड लेकर एक तबहा फिट से रहेंगे यह तयार करेंगे कैरन पॉलाड इसके इंड का और गेंड बाद गेंड करवाते करवाते रुख गए हैं दोस्तों री लोड करना पड़ेगा हमको दुबारा करवाने पड़ेगे हैं थोड़ा तबदीला करते हुए मैंने में इस वासे फली ब्रो गुड मॉर्लिंग सरक्या सेंताज मुहमंद बिल्कुल ठीक आक आपके दौहां से इस दवर के लिए गेंड एक तबाप फिर बड़ा शॉट लगाना चाहते थे के पी लेकिन इस अफ़ाई गेंड इतने अच्छे से उनके बल्ले के नहीं आई जाएगी एगें लॉंग उनके रीजिन सिंगल लेने करेगा मौका जहां पर रब पांसट हो जाएगा स्पूर तो दोस्तो 65 है स्कोर 3 के नुकसान पे बॉलार के पास इतना पावर है के 6 मारने में कुछ करने ही नहीं पड़ता जी बल्कुल बहुत ही आराम से वह चका मारते हैं ले गेंड लंकी अगेंड इस के इनको बैर स्वन ने फ्रंट फूट पर आकर रोक दिया हैं लुब खेल इस गेंड को वाप इस बॉलर के पास डॉट डिलिवरी रहेगी अगेंड और रेस्टी के साथ अब स्कोर रहेगा फैंसर तीन के नुकसान पे नो ओबर जॉर अगर नो बर जॉर पांट के ने मुच के पूरी अन्ना तर लबली डिलिवरी इस टाइम ये गेंड जो है वह स्कोर रहेगा फैंसर तीन के नुकसान पे और रद दस सी ओवर्स का खेल जो है वह यहां पर अभी होना है मजीद बागी आपकी फैवरी टीम के आपकी फैवरी टीम इन दोनों टीम इसमें से कौन सी है 65 head score 3 के नुकसान पे 10 सब्सका खेल होज़िए अपकुरह .. पाकिस्टान का मैश कब है पाकिस्टान का मैश दीपक बाई दीपक रमोला पाकिस्टान का मुटाबन हे वह ऑगयला जाएगा अब आपको बताता चलो है जो सात्रह सब्टमम्बर 16 September को पाकि खना बढ़ी मैं आश्टिंग नूज़र लैंड के खिलाब खिला जाएगा ग्याना सबस्ट मॉरियर्ज दर क्वालिफाइकर चुकह है टीम Agr के टीम वह दॉस्टे में क्वालिफाइकर चुकह है तो यह सारी के सारी टीम में क्वालिफाइकर च्छी है प्लेआफ के अंदर पैंसेट है स्कोर तीम के नुक्सान थे 10 अवर्थ का खेल भोज का है पूरा जहाँ दस यह वर्थ का खेल जो होना है मज़ीद बाकियों राहुल वर्मा भाई ने हमें कर लिया जोईन बहुत दो शुक्रिया चार लाइक्स है यह साधे चार सो लाइक्स पूरे करने की लिए और यह अगें गुगरी अगें एक्सम को करते बगार की में विकएट कीपर के के दोस्तों बस्टान hombres वाइड बोल का सिंग्नल धिया जाएगा अंपार की तरफ आ कि तरुalen ने बपन पॉलाइर्ज हो जाएंगे-तो लाड ओफस्ट्राइक हो जाहेंगे तो देखते हैं कि अब तो है वो फवाद एहमद कैसी बॉलिंग करवा पाएंगे इनको जहां एक दबा फिर फवाद है तयार अपने अमर के लिगेंद लेकर कि अमर के लिगेंद ओम दागेंद बनने के एच को मिस्स करेगी ये गेंद और राई की दोस्तों ये गेंद विकेट कीपर के दस्तान पर बोह अपीज वाली क्या कॉंट्रवर्सिया आ रही है बहुत बढ़ा आप बारा तरिक यहां पर आजाओ रॉन आउट का चांस मिस्ट करते हुए कैरन पॉलाड रॉन आउट होते होते दोस्तों बाल बाल बचेंगे यहां पर रब बहुत ही करीबी मौमला था ये बहुत बढ़ा मौका ये लेकिन यहां पर बच जाएंगे कैरन पॉलाड रॉन आउट होते होए नॉन स्राइकर रैंक की तरफ प्रॉन आउट होते होते बाल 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 बचेंगे मेरे हिसाब से गोपाल चौधरी भाई या मौन का आखरी टूर्नामेंट है दो महिने की तीन महिने की क्रिकेट है तो उनको अराम से पूरी कर लेनी चाहिए अगर यहां पर जाकर कोई ऐसे व्यासी हरकत करेंगे तो यकिनी उसी बात है पाकिस्तान के रिम को भी इस सीथ का को लाड ने लगा रखे हैं और बहुत ही सीरियस मॉड में दिखाई दे रहे हैं सोगत खेपी अबाद अपनी बॉलिंग के सिल्से को जारी रखेंगे पैट्स पर आएगी गेंद एक दबाद फिर ये गेंद बल्ले को मिस्स करते वे जाएगी विकेट कीपर के दस्तान में अन्द वाइट डिलिवरे और दोस्तो फाइनली जो है वो फाइस्तो डॉलर मिल गए है भूत को जो कि कल पर सो से ग्राउंड के अंदर आया हुआ था एक बहुत ही जबर्दस किसम का फैन बनके तो मुझे दिली खुशी हुई इस बंदे को देखकर यार लगातार ये गैट अप करके बैठा हुआ था इस सीज का लेकिन अब जो है वो इसको फाइनली फाइनली जो है वो दोस्तो इनाम मिल गया है तो तो दैट सम गूद नियोस फोर हिम अब इन कहां है यार आजाएंगे बॉलिंग लेकर वाद फिलहल बॉलिंग करवारे आठ रंज लेकर एक विकट फो नोने अपने नाम करके जहां पर लिगेंद अब बड़ी अपील आज बड़ी अपील आज बड़ी अपील नोट आउट का सिगनल अंपार की तरफ से दोस्ते के लिए वापीस आजाएंगे थोड़ी लेट नी काफी जड़ी लेट होगी दोस्तों तो दोस्तों स्कूर हो जाएगा तो लाक दी वीडियो और सब्सक्राइब पर दी चानल बहुती कम दोस्तों वीडियो का लाइक अचानल को सब्सक्राइब को के आज अच्छा मारा टाइट है और यह टार्गिट आपको करना है जल्द दल पूरा स्वाप ने कर दी है गाइस लिगें पार्स पर आएगी एगें दिस गिन को बैर्स बन ने खेल दिया सीदे वले के साथ वापिस बॉलर के पास ग्यारा के बाद सब्सक्राइब कर दोस्तों मेरे हिसार से इतना असान नहीं होगा टीम टीक यार के लिए सब्सक्राइब कर रही है पॉलार्ड के उपर ज्यादा यह चीज़ें डिपैंड कर रही है पॉलार्ड अगर लंबी दिंस खेलेंगे तो टीम जीर जाएगे और अब बॉलिंग में शाहिद तब्दिल की जाएगी पॉल वेंड में के रेंड को बॉलिंग के लिए लाया जाएगा दो वर्स के अंदर उन्हें अठारा रंस देर रखें थोड़े महंगे साबित होते होते हुए नेक्स बैक्समन कौन आएगा दोस्तका यह सवाल है तो मैं आपको बता देता हूं कि अगले बले बाद कौन होंगे जी नहीं दोस्तों यहां पर मुझे यू लगा था आके स्पिन बॉलर से बॉलिंग करवाए जाएगी लेकिन अब तिंज कर दिया आया रादा का प्लामने जागी सार ही जो है वो दोस्तों बॉलिंग करवाएंगे रिस्क लेने पर मजबूर कर रहे हैं यह और से जितने के चांसे देंगे अटसाट पर सेंट हैं जहांपर अब जागी सार आजाएंगे बॉलिंग लेकर अल्याने वाले प्लेयर जो रहेंगे दोस्तों वो हो रहेंगे त्म साइफर रिभाना अपील हुसें इनों ही जारे खाना क्रिकट खेलने वाले प्लेयर है 74 फॉर फॉर दो फ्री विकर्स ग्यार आवर्स का खेल होचका है पुरा 9 बर्स का खेल जो है बदस्त होना है अभी मजीद बाकी इसे निंग्स के अंदर कुछ धमाकेदार हो सकता है मुझे जो लग रहेगा अचर रहेगी इसे नवर की पहलीगएंद और करन पॉलार ओं emerged यहां पर रिक्वाइट जो है वो आठ के आसपास से बलकुल अब आठ से भी कम हो गया है कॉलाद के विकड फ्राइस एक कट टाये अपी है स्कूर तिनके नुकसान पर ग्यारा वर्जर एकिन का खेल अभी कोछ का है कि इन मैच इस बचे में सीपील के अंदर तीन जो है वह दोस्तों दो समी फाइनल है और एक फाइनल मुकाबला अज मारेगा किस्तीन निन जी बिल्कुल आप पता चल जा कि इन चक के लगा अब तक पॉलाड ने साथ गिनों के उपर बना लिया उन्होंने बाइस रूम्स पॉलाड को इस बॉलर में अकेला धनंजा दिख रहा है जो बिल्कुल ऐसा यह अकेला धनंजा को छे चक यह मारे थे शाहिए था ना बाग पर पर अबार्स पर निसके इन को केलब होच का पूरा ग्यारावर्स और दो गिनों के बाद या एक दमा फेर बॉलर है तो यार बड़ा शोट और एक और चका लिख लीजिया यह ब्यूटी पॉलाड 28 के स्कोर पर चलेंगे 9 गिनों का किया हुए अनुनिसान माहिरोल ने हमें कर लिया इजवाइन बालीकमा स्वालाम बल्किम टो दिलाइश्ट्रीम स्वालाम नी मुक्ता भाग जाओ यहां से माहिरोल कुछ शर्म होता है बंदे के अंदर कुछ है पांच साल के बाद आपका विजर्ड जो है वह हमें चानल के ओपर देखने को मिलता को लार्ट 17 चुको के साथ आगे बढ़ जाएंगे एक और उम्दा शॉट और एक और चौका एक्ट्रा कवर के फिल्डर के बिल्कुल पास से होते वे जाएगी एगेंड बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए चको चौको की बर साथ होते वे दोस्तों नेरली अरवना बॉल पचास गेने और अठावन रंस की जरूर दो गेने बची हुई सवर के अंदर जागी सार्ब्र काफी महंगे सावित हो रहे हैं दोस्तों जहां पर कैरन पॉलाट का स्ट्राइक रेट 320 रंस का मुमिनल हक्त ने हमें कर लिया ज्वाइन वल्कम तो दिल सामना डियम ब्रावो एक पर मौजो ने चेक उन्हों का करका सामना लंगाउन लंगाउफ बैकवर्ट स्क्वेर लेग और अली जेकर मिडविकेट पर फिल्डर मौजूद हैं कारन पॉलाट हैं स्ट्राइक पर मौजूद इस तवर के लिग हैं देक और बड़ा शोट और चक्का दैस्टी पावर ऑफ कैरन पॉलाट दस मिनट बाद बोलती हैं गर में फुछ साथ है इसलिए दस मिनट के बाद क्या बोलते हैं क्या अपने लाइब स्ट्रीम के अंदर नहीं आना अगर ऐसा बोलते हैं तो फिर आप ना आया करें नो प्रॉलाट अपने लिए मुसीबत ना बनाए एक और चक्का जो है वा दोस्तों देखने को मिलेगा हमें जहां पर रबंचास गेने अगली दो गिनों के उपर अगर दो चक्के लगा देंगे तो ये टीपियल के तेज तरीन पचास रंज पूरे करने वाले प्तेर बन जाएंगे ग्राफ जो है वा दोस्तों फिर से चेंज हो चुछा है पक्यार के जीतने के चांसे चांसे जबके चौदा परचांसे है टीम पैट्रियोर्ट केस मैक्च तो जितने के 96 है स्कोर तीन के नुकसान पे 345 के स्ट्राइक रेट के साथ ये बल्ले बाजी करते हैं तेज बल्ले बाजी हमारा 500 का लाइक टार्गिट भी पूरा होने वाला है जहां पर 26 लाइक्स की हमें जरूर थे टूर्णामिन्ट के अंदर सबसे ज़्यादा चक्के लगा रुके हैं दोस्तो टीम तलावास ने 85 चक्के लेकिन जमेका तलावास की टीम अब टूर्णामिन्ट से बाहर होच किये दोस्तो अब वो मजीद को चका नहीं लगा पाएंगे पैट्रियोर्ट की टीम के 81 चक्के हैं इनको 5 चक्के मजीद लगाने हैं नमबर बन पर जाने के लिए रॉयल्स की टीम के 75 चके वो भी बाहर होच के वारियर्स की टीम के 11 चके आफिरी गेन रहेगी सोवर की दो गिनों के उपर दो चक्के अगर लगा देते हैं कैरन पॉलार तो इनकी 50 हो जाएगी पूरी बड़ा शॉट लगाना चाहते थे कैरन पॉलार गेन लेगी बले का अंदरूनी किनारा जाएगी अगेन लेक्साइट के रीजन में मिड़ बिकेट के रीजन में फिल्डर रहींगे माजूद जो रोकिंगे इसके इनको 97 है स्कूर 3 के नुकसान पे 12 वर्ट का खेल भोच का पुरा 8 वर्ट का खेल जाएगा दोस्तों होना है अभी मज़ीद बाद टीके आर के टीम जीद कर नमबर वन पर चली जाएगी ये खली मुहमद ने हमें कर लिया जाएगी वेलकम तो दिलाइश्रीम विशाल कुमार भाई जे अजे कुमार भाई हमार साथ है मौझूद गूट प्राय टीके आर बट वी नी टू विन येस बहुत बड़ा ओवर ये इस मैच का सबसे बड़ा ओवर था पिछला और नहीं नहीं वासर भाई बोलते हैं मतलब के बोलते हैं आहिये कंदर अहली गेन स्ट्रेट डाम दा ग्राउंड बड़ा शॉर्ट हवामे है गेन और एक टपा लगने के बाद जाएगी अगेन बर्न री लाइन के बाहर चौकी के लिए एक और चौका जो है वो दोस्तों हमें देखने को में लिए थे इस वंजाए पिछले वर के अंदर और इस सवर की पहली ही गेन के उपर चौका लगया तीरा गिनों के उपर 43 रंज बना लिए गाइस 47 डिलिवरीस के उपर 47 रंज की जरूरत एक दावा पिर कट करने के लिए गए थे बले बास गेन लेगे बले का अंदर और रून आउट होने का खत्रा हो सकता है लेकिन रून आउट नहीं होंगे 101 है स्कूर्टीं के नुकसान पे गोगली ये गेन थी और वाद अहमद की बोल्ड होते होते बाल बाल बचेंगे पर अच्छा कोई बात नहीं है इस सॉल राइट चिल करिए चिल पर आईगी गेन खेलना चाहते थे बैटस पर इसके इनको फाइनले के रिजम में रहेंगे नाकाम एक सो एक है स्कोर तीन के नुकसान पे बारावर्द और तीन गिनों का खेल अब होचका है पूरा 45 गिने 47 रंस की जरूरत कैरन पॉलार्ड अपनी 50 के हैं बिल्कुल पास आंदरे रसल ने सीपील की साल की 14 गिनों के उपर 50 लगा रखी है दोस्तों जेनार लेव इसने 21 गिनों के उपर 50 लगाई हूए और अब कैरन पॉलार्ड के पास बड़ा मौका है के वो 21 गिनों से पहले जो है वो अपनी 50 को पुरा कर लें और इसी के साथ 500 दोस्तों ने कर दिया वीडियो का लाइक दिल से शुक्रिया वाई लोग आपका विडियो का लाइक एंड जान को सब्सक्राइब करने के लिए अलकासा डिफेंस अफर लेक साइड के तरफ और ड्रेक्ट फ्रो की जरूरत थी ड्रेक्ट तरो नहीं हुई नसीम शा की तरफ से सिंगल लेने करेगा मौका और सिंगल को पूरा कर लेंगे प्ले 45 के ने 46 रंज की जरूरत अगर ड्रेक्ट तरो हो जाती तो यकीनी तोर पर आउट हो जाते कैरन पॉलाड लेकिन काफी दूर थी ये गेंड मिक्ट्रो से इसलिए बच जाएंगे प्लेयर और अब स्कूर रहेगा एक सो स्कूर जो हो दोस्तो रहेगा एक सो दो तीन के नुकसान थे बारा ओवर्स और प्रांज की नुका खेल हो चुका है अब पुरा प्रांज की पार्टन शिद्दक चुकिया दोस्तों जहां पर इन दोनों प्लेयर के दर्मयान और आउट हो जाएंगे इजे ब्राव अपने भाई को आउट करते हुए फून सफेद हो गए भाई भाई का दुश्मन जी हा दोस्तों डीजे ब्राव ने को किया है कैच बहुत ही जबंदास कैच डीजे ब्राव को बड़ा शॉट खेलने के लिए जाना चाहते थे हवा में उचलते हुए डीजे ब्राव ने किया इसके इनको क्या है एक्सको दो है स्कोर चार्ट के नुक्साम पे फैर बिन अलन को तो बॉलिंग दी नहीं गई पता निक्यु नहीं वन हंड़र इन्टू पर दलास उप फोर विकेट्स जहां पर अब तेरा का खेल होच क्या पूरा इन्नी सप्टमबर शाम साथ बज़ के तीस मुनद पे से एसके वर्सिज मुंबाई इंडिया में ग्यालिक यने और चालिट रंस के टिंटी क्यार को है जरूरत भाई भाई का दुश्वन वासिफ भाई नहीं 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 हमने कौन से ऐसा कोई काम किया है इन्होंने तो ऐसा काम कर दिया ना मतलब आउट हो गए है अपने भाई को आउट कर दिया तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ स्कूर हो जाएगा एक सो दो चार के नुकसान पे तेरा वर्स का खेल भोज का है पुरा साथ अवर्स का खेल होना है मजीद बाकी आट्रंशिप पचास रंस की लग चुकी है 23 गिनों के उपर इन दोनों प्लेयर्स के दमयान जहां पर ओलार चावाल इस पर मौजूद है द आलन को अभी बॉलिंग के लिए नहीं दाया गया पॉल बैन में के रिन जो है वदोस्तों आ जाएगी गेंद बादी के लिए साथ अवर्स का खेल है साथ अवर्स के अंदर होती है बैलिस के लिए और बैलिस बिनों के उपर है चालिस टूंस जो इनको चाहिए किम साइफर अभी शेक कौन है भाई अभी शेक कुमार नहीं ऐसा वैसा कोई नहीं है समझेंगे मुझे तो अपना ही नुकसान कर्माएंगे एक सदो है स्कोर चार तो नुकसान ते लड़की सम्झेंगे तेरा वर्स टाखेल होज का पुरा जहां पर इस सवर की पहली गेंद और कैरन पॉलाड ने स्केंद को स्मॉक कर दिया है वाँ दूरत हिट जोरदार जो है वह दोस्तो शाट मिलेगा चाहा अगले मैच के अंदर नहीं खेलने वाले पॉलाड ना काविन पॉलाड के बले से निकलाई ये जोरदार समनाटेदार शाट मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पर चाह का एक सो तेरह हीगा स्कोर चाहर के नुक्सांती तेरा वर्स ओर एक इनका खेला भोज का पुरा गुलाइम हुसाइम भाई ने हमें कर लिया ज्वाइन वेल्कम तुदी लाइश्ट्रीम के लिए नहीं लाया गया जिविल्कुल 41 गेने और 42 की जरूर अलाड जो है वर 40 पर चले गए 18 गिनों का करक्क है सामना इस तीजन की तेज सरीन अगर उनको 50 बनानी है तो उनको यह यहां पर उनको जह उनको जह हो यहां पर दो गेन दो रंज मजीब बनाने होगी अगली दो गिनों के उपर मतलब दूसरी थेज तरीन करनाने की अलका था डिफेंशिव शाट लेक्ट के तरफ सिंगल को करनेंगे प्लेर पूरा दूसरे के लिए भी आना चाहते थे लेकिन दोने की सिंगल ही तालिस किनों के उपर इक्तालिस के जरूर लेकिन कारन पॉलार अगर क्रीज के उपर रहे तो अगले दो तीन ओमर के अंदर ये मैच्छ फिनिश हो जाए गा एक सो दो सब्तामन के स्ट्राइक रेट के साथ जो है वो बढ़ते हुए आगी जहां पर अब पिको पुरा कर पाएंगी हां पर येन यहांपर येन Jadha Floyd is with us. Go TKR? Yes, we are going long pretty nicely here देरीन अच्पन सब्केन का मजेरीन की अंच्छे गए ऩूल्वेंगेन अच्छी गाइरं गुदान की आइन के बाद लिएकर आटिन की सेंदर के अंदर के टरभाय गी अगान इसके उनको केल लेंगे लेक साइट की तरफ शॉर्टन विकेट की पोजिशन पर फिल्ड रहेंगे तायना जो रोकेंगे इसकें को 107 पर दो लास अफ़ोर विकेट्स 13 वर दो तीन गिनों के बाद यहां 11 बज रहे हैं और आपकी आवाज इतनी सही है स्वीट है कि आपकी आवाज ने हमारी नीम में बढ़ा दी है जस्टस और इस बोलते हुए अरे भाई मेरा गलाब इस वोगत तो बैठाव है मेरी आवाज कैसे सही लग रही है आपको इसकी इन को बैठ्स बंद खेल देंगे आज़साइट की तरफ कवर की पॉजिशन पर फिल्डर तायना थे वो रोकेंगे इसकी के साथ अब एक सथ साथ है स्कोर तार के निकसांग पर बाइद वे शुक्रिया आपका हुस्टाव दाइक करने के लिए तारीव करने के लिए 32525 दोसं विडियो को लाइक कर दिये हैं बहुत बहुत शुक्रिया पमाल है आप सभी कहने की ज़रूरत कमी पढ़ती है आपको और आपने कर दिया विडियो की लाइक तो शुक्रिया आपका रडड अब लुटी में इस वीडियो की नीचे आपको मिलेगा हम्दब का की तरफ में डॉप की पोजिशन पर फिल्टर तायना थे रोकेंगे वह स्कीन को एक सुटाथ है स्कोर चार के नुक्साम के तेरा वर्द और पांच गिनों के पाइए हो गया माहे रोए इंडिया से अभी शेक भाई इंडिया से गोपाल भाई और इंडिया से ही जो है वो ज् ठीक यार की तरफ से तेज तरीन फिप्टी बनाने के बिलकुल पास एक गेंड की उपर अगर फिप्टी बना देते हैं शाट पिचे गेंड और यहां पर चौका हो जाएगा अवाद एहमन मौजूद थे दोस्तों बार्मटरी लाइंग पर मिस टाइम किया इस गेंड को उ ग्यारा है स्कोर चार के नुकसान पर चेयर वर्थ का खेल होना है भी मजीद बाकिया नाइस पीस प्रिकेट एद भाई टीम टीक यार प्टी जान फोर एंड चाप्टन पॉलाड जान फॉर्टी नाइंग ही नीड असिंगल तो कम्प्लीट इस विप्ट अतिकुर रहमान भाई हमार साथ हैं वालेकुमस्सलाम ठीक भाई अनन्द रथोट बोलते हुए के इतनी देर तक कमेंटरी कैसे होती है तो बाई जब मैच हो जब काम हो तो पता हुआ आपको कोई करना पड़ता है आपको इसके इलावा कोई और काम हो तो बन्दा चलें फिर ये काम छोड़के वो कर लेता है तो बस ऐसी है ना अपने काम को सीरियस लेना चाहिए और ऐसा ही तो कि अगर काम को सीरियस ने लेंगे तो फिर काम हमें सीरियस ले लेगा जी तो दोस्तो 111 है स्कोर 4 के नकौसान zostaén पर मुझे यव लग रहा है कि मुझे उल लग रहा है कि मुझे यु लग रहा है कि मुझे यह वाहं प्रें को बड़ी होगरा है इमाद वसीम को 18 तारीख को वापिस बलाया गया है और मुहमद हफीज को जो है बारा तारीख को ही जो है वापिस बला लिया गया है जान बूचकर ऐसा जो है वो हरकत की गई है ताके वो भड़के और बढ़क कर वो यहां पर वर्ल्ड कप से बाहर अगर वो समयदारी का मुझारा करें तो वो यह कर सकते हैं लेकिन उस्ते पहले यहां पर पॉलाड अपनी 50 को पुरा कर देंगे 20 गिनों के उपर 50 रंज बना लियें कैरन पॉलाड नाइट राइडर्स की टीम की किसी भी बल्लेबास की यह 30 तरीन 50 प्रेड उनको समयदारी मेरे हिसाब से करनी चाहिए और मुझाफीज को जो है वदोस्तों यहां पर रिटार्मेंट या फिर वल्ल्कप से अपना नाम विद्डौन नहीं करना चाहिए वल्लकप उनको खेलना चाहिए 112 है स्कोर 4 कि नकसाद वालाड अगर सही है वालाड अगर सही है तो क्यों वह लास्ट मैच के अंदर आउट हो गया तो भाई मेरे वह आउट हुए थे जान बुझकर अब कोई बैट्समें आउट तो नहीं नहीं होता है विल्ट से शुक्र है वाई लोग आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर रब साथ लाइक्स की हमें हमस्दी ज़रूरत अपना टार्वी फूरा करने के लिए लाइक्स था 113 फूर द्लास फूर विकेट्स एपी इस उन्स्राइक करने के लिए बड़ा शॉट पूल कर दिया इसके इनको मिड़ विकेट की तरफ कारन पूलार के बले सिंकलावा एक और अचाश शॉट मिलेगी बरहल सिंगल ही सिंगल के साथ अब 114 हो जाएगा स्कूर कार के नुक पूलाड टूर्णामिन्ट के पांच में सबसे बड़ी स्कूर बनाने वाले बलेवास हैं सीपील के ओवराल 2200 की उपर रंजिन ही ने बना रखी हैं एक दावा फिर लगातार गेंबास जो हैं वो पैट्स पर अटैक कर रहे हैं लगातार बैट्स पर हैं जो हैं वो सिंगल के साथ आगे बढ़ रहे हैं जहां इसकेन को फाइनले की तरफ खेला नसीम शाबान प्री लाइन पर मोजो दें रोकिंग वो इसकेन को वन साइडेड है दाहरी सी बात है वन साइडेड ही मैं चाहिए यह देखने को मिल रहा है हंजी हंजी है सही माही रॉय कोई 163 साल की मतलब 154 साल 115 है स्कोर चार के जखसान पे बालर है ता यारादी गेन लेकर आएंगे बड़ा शॉट के पी की तरफ से हवा में है गेन और नसीम शा का बेहतरीन कैच पीछे की तरफ दौरते वो इस गेन को करेंगे वो कैच और इस अब भी भी ये मैच फिनिश नहीं हुआ दोस्तों 31 गिने अटेंट इस एक्स दोता है अकेली जो है दोस्तों 31 गिनों के उपर 33 रंस के जरूर बुलकिया इसके इनको नसीम शा पीछे के दर दोरते हुए इस गिन को करेंगे कैच लबली कैच बाइन नसीम शा वारी गुड जहां पर रब 115 है स्कोर पांच के नुकसान पे 14 वर 5 गिनों का खेल भूचका है पूरा पांच वर जोर एक गिन का खेल होना है अभी बाकी 31 गिने और 33 रंस की जरूर थे टिम टी के आर को अच्छा अच्छा 188 गलती होगी मुझसे नसीम शा को जो है वदोस्तों अगले अबर के अंदर मेरे हिसाब से बालिंग के लिए लाना चाहिए अग्रैसिव अगें बाजी की यहां पर रब जरूरत है जरूरत आना आ जाएंगे बाले बाजी करने के लिए टीम साइफट क साथ देंगे वो डूमिनिक ड्रिक्स ने दो बर जरूर पांच गिनों की उपर दस संदे कर एक विकेट को अपने नाम का रखा है पाइब डाउन फर वन फिफ्टीन जहां पर रब टी के आर के फैंज जो हैं वो दोस्तों पी के आर के फैंज जो हैं वो काफी खुश हैं कि उनकी टीम गीत रही है लेकिन एक आद विकेट अगर मज़ीद गिर गई तो फिर मज़ेवला मैच हो सकता है नसीम शा का एक लाजवाब के आज जो हमें देखने को मिला पीपिल के अंदर फिक्सिंग नहीं भाई ऐसा वैसा कुछ नहीं है है एक सो पंद्रह है स्कोर पांच के नुकसान पे चौदा अबर जोर पांच के ने अब भोच के पूरी लास्ट डिलिवरी रहने वाली हैं लास्ट डिलिवरी जो है वदोस्तों रहने माली सवर की जहां पर रब गेंदाज देंता यार लाफ्टर मोड़ विगेट ये गेंद और विट्रो कमिस करते हुए जाएगी येगें विगेट कीपर के दस्ताँ में वाइड बॉल का सिग्नल दिया जाएगा अमपायर के तरसे 116 है स्कूर्ट पांच के नुकसान प्याक ही गेंदे हैं दोस्तों इस सवर की साम न करेंगे इस के इनका बैट्स वन टिम साइफ़र तेल्स खेलने माले प्लेयर है टिम साइफ़र जहां पर अब देखने हैं के इनकी तरसे बड़ा शॉट लगा जाएगा या फिर सिंगल डबल के साथ अपनी टिम को आगे बढ़ाएंगे पैर्स पर आएगी गेन निकाल दिया है इस के इनको मिट विकेट की तरफ सिंगल देने करेगा मौका पंद्रा के बाद 117 है स्कोर पांच के नुकसान पे उदाना और टिम साइफ़र अपने टीम को यह वाला मकाबदा जितवानी की कोशिच में होंगे जहां पर 30 गेने हैं और 31 रंस की दुरूरत है टीम पेक्यार को यह वाला मैच जीतने के लिए जहां पर दो रंस की नहीं बड़ी तादाद नहीं है लेकिन यह के मैच के हिसाब से ठीक है कुछ यह मैच वन साइड है और इस मैच से पहले ही जो हमें आइडिया मिल गया था कि कौन से टीम प्लेयाफ के उंदर चली गई है कौन से टीम नहीं तो इस वजा से अब इस मैच का फाइदा यह होग के जो टीम जीते की वो नंबर वन पर चली जाएं ताड़ी पांच सो दोस्तों ने वीडियो को लाइक कर दिया दिल से शुक्रिया वाई लोग आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब 31 तो गेट फॉम 30 डिलिवरी इस आइफड इस उन स्राइक बॉलर होंगे दोस्तों फैबियन ऐलन फैबियन ऐलन जो है वह दोस्तों इनका याद आ गया है कप्तान को लास्ट में जाकर अब आइफड की तरह से जो हमें अच्छी बले बाजी देखने को मिली हुई है इस सीजन के अंदर और इस सब्सक्राइब की पहली गिन को उन्हें खेल दिया लॉंगन के रीजन में सिंगल के साथ हम स्कूर हो जाएगा एक सो अठारा पांच के नुक्सान पे पंद्रावर्ज और एक गिन के बाद तो दाना ने कोई नहीं मना हुआ है गुपाल भाई बस बस इतना ज्यादा नहीं होना पर्चनल बंदे को बुरा ही ना लग जाए अभी शेक कुमार और लवली डिलेवरी इस गें को वैर्स वन निकाल देंगे में बिकेट के रीजन में नदर सिंगल और सिंगल के साथ दो दो गिनों के उपर दो रंज बन जाएंगे एक सुनी से स्कोट पांच के नुकसान पे 15 वर्ज और दो गिनों के बाद नाइट राइडर्स की टीम ने जो है वजीत के लिए हम थीस रंज की जरूरत है और यह मैच जो है वह दोस्त अब अगले 15-20 विनर के अंदर यानिक लाइश्ट्रिम जो है वो नो बजे के राउंबाउग जो है वो फिनिश हो सकती एक सुनी से स्कोट पांच के नुकसान हलका साथ डिफेंसिव शॉट लेक साइड की तरफ या अपने अगें सिंगल ने निका रहेगा मौका इन गिनों के ओपर तीन सिंगल बन चुकी तुनिल नारायन जो है वाज का ये वाला मैच नहीं खेल रहे हैं और टीम पैट्रियोर्थ की तरफ से भी बड़े-बड़े नाम जो है वो इस मैच के अंदर मिसिंग है 120 for the loss of 5 विकेट्स आफ्टर 15.3 ओवर्ज़ पाकपट पर देवे कट कर दिया इस गेन को धी पॉइंट की तरफ सिंगल लेने करेगा मौका 121 for the loss of 5 विकेट्स अंदर आवर्ज़ और चारगे ने होच कहीं अप पुरी इस अवर के लिए गेन विकेट्ट कर वाएगी गेन बले का बाहरी के नारा लेने के बाद जाएगी अगेंड डीप पॉइंट की तरफ सिंगल लेने करेगा मौका जहां पर रब 122 स्कोर पांच के लुकसान पे 15 वर्ज़ और पांच के ने होच किया दोस्तों पूरी जहां गुदाना ने दो रंज बना रखे दो गिनों का किया सामना साइफट ने दस रंज बना रखे और उनने ने किया दस गिनों का सामना सिंगल लेने करेगा मौका 6 गेदों के उपर 6 रंज बने हैं इस सोवर के अंदर 12 के बाद 123 स्कोर पांच के नुकसान पे जीत के लिए 24 के ने और 25 रंज की ज़रूत इंसाइफर दस पर मौझूद है उदाना ने तीन रंज बना रखे तीन गिनों का सामना करते हुए यह तो दोस्तो यहां पर अब 123 स्कोर पांच के ने तो दोस्तों यहां पर पांच के नुकसान पे फोलावर्स का खेल होच का है 123 स्कोर नुकसान पर जहां पर रब साइमन हिलमोट कोचिंग करते वे टीम पैट्रियोरव का मैच होगा नसीमि शा Leah जाएंगे दोस्तो कैने का रहती है दोस्तो ये गेम दोर बल्ले को मिस्स करते हुए पैर्स को मिस्स करते हुए जाएगी ये इंडिकेट के फ़र के दरस्ताओं में वाइड बॉल का सिगनल दिया जाएगा अमपायर के तरह से हां जी माई हिरो हो जाएंगे और तीस लाइक्स डॉंट वरी कि अभी मैच बचा हुआ है लगबग 24 दिशन चाहिए और तीस लाइक्स हैं तो इतना मुश्किल काम नहीं हो जाएंगे कि अधिये अवे अधिये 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 अधिया है और ताइड की तरह पॉइंट की पॉजिशन पर फिल्ट रहेंगे तायनाद जे रोखेंगे इस लिए जाएगी सिंगल तेइस गिने और तेइस रूंट के ज़रूर 125 पांच के नुकसान पे 16 वर्जोर रिगन के बाद उदाना ने बनार के हैं चार रंज किया उन्थने चार गिनों का साम हलो प्रेंट्स आई पी लो वावा गोपाल पाई क्या याद करवा दिया और क्या चाउट होते होते बाल बचेंगे प्लेयर आच्छा कवर के फिल्डर ने हवा में उचलते हुए रिस गेल ने इसके इनको काच करने की कोशिश की रह चैन करने में नाकाम 123 स्कूर पांच के नुकसान पे बिग मैं क्रिस्केल जो के एक्ट्रा कवर की पॉजिशन पर मोजे दिया हूं दिया पीस गेन को खेला और गेल के हाथ अंगुठे से टकराने के बाद जाएगी अगें द लॉंग गॉन के एक सुचब बिस स्कूर पांच के नुकसान पे जहां पर रहा है नसीम शाक्य लिगे 336 फर लॉस फाइव वेकर सुला वर्द और तीन किनों के बाद नसीम शाज जो है वदोस्तों यहां पर बॉलिंग अची कर्वाते हुए अब यह नेलंग बी अची बॉलिंग करवा रहे हैं यहां पर रब देखें हैं कि अगले मैच के अंदर नसीम शाम मेरे हिसाब से खेलने वाले हैं फाइनल मैच के अंदर क्योंकि अपनी कारगर्दगी जो है वह अची दिखाते हुए यहां पर वो क्यारन पॉलाड ने इसी मैच के अंदर 22 गिनों के उपर 15 रंज बनाए क्यारन पॉलाड के तरसे 126 स्कूर पांच के नुकसान पे तो लावर दोर तीन के ने होचके हैं पूरी जहां इस दुरूदाना ने चार रंज बनाए हुए पांच किनों का किया है सामना ओ अच्छी गेंद एक दवा फिर नसीम शाह की तरसे बैट्समन मोडनाइस के इन में मौजूद रोकेंगे वो इसकेंड को मिड्विकेट पर एक फिल्डर हैं बैकवर्ट स्कूर्ड लिक पर एक फिल्डर हैं धर्मैन पर एक फिल्डर मौजूद है जहां पर रब नसीम शाह उंदा बालिंग करवाते वे चार गिने कर वाली है उन्होंने इस ओवर के के लिए फाइनली किनेक्शन जो है वह अच्छा बनते हुए में देखने को मिन दगाई जरू अदाना के बल्ले से अब सूरत बल्लेबादी टीम जो है वो टीक्यार की तरह से 132 स्कूर पांच के नुकसान पे अब सूरत शक्का नौरंज आगे हैं सवर के अंदर नसीम शाह की सवर के अंदर दोवर्ज और पांच के नो क्यों पर अठार रंस देकर उन्होंने एक विकेट को कर अपने ना राइट आम ओर दोविकेट एक दबाद फेर रहा है नसीम शाह की अगली गेंद अच्छी गेंद स्लोर रंड यगेंद बैट्स रंड खेलने में रहेंगे इसके इनको नाकाम जाएगी अगेंद विकेट कीपर के दस्तानों में ओवर का इंद भूच का पुरा सत्रा के बा 587C सोच थे हैं दिल से शुक्रें बाई लोग आपका रात बाला मैच किया था मैच भी कवर किया था हां जी बाई असल आरे मैच इसका हम कवर कर रहे हैं CPL के रात बाला मैच भी किया था उससे पहला मैच की सकुंड इनिंग्स भी कित गिरो मैक्सिमिम पर इवन लुइस नंबर वन पर मोजू ने तीस तक के लगा रखें उन्हें टूर्णमिन के अंदर बहुत इम्दा क्रिकेट उनकी तरह से अर अब जो है वो दोस्तो फिनालन आजाएंगे बालिग लेकर फैबियन आलन आजाएंगे बड़ी अपील हुई है ल्बी डव्यो की मतलब स्रंपिंग की बड़ी अपील हुई है दोस्तो थर्ड अंपार के पास अभी जाया जाएगा को लेटसि के लेर आउट होते है यह होते दोस्तों एकieve 32 पांच के नुकसान पेर फटम पार के पास जा जाएगा स्ट्रंपइंगको चट्क किया जाएगा दोस्तों जहां पर यह प्लेइर स्ट्रंपआ है विक्तो के पीछे जहां पर उन न्मिगेन को थामते हुए डे मारा है व εκrobe मेरा आउट हो जाएंगे व्याब किम साइफस आउट हो जाएंगे दूस्तों वाह क्या खुबसूरत काम किया विक्तो कर पीछे जो श़डिसलाउन ला जवाब काम जोश्वाडी सिल्वा का और आउट हो जाएंगे दोस्तों नाइट राइडर्स के यह प्लेयर सब्सक्रागे नहीं और सोलारंज की जरूरत अब देखने हैं वाइड बॉल हुई है यह यह नहीं अब देखने लाइक होगी यह दोस्तों चीज नहीं बैसमें जो हब अब देखने हैं कौन से आएंगे इस दरू ओधाना दस रूंज बना सके आठ गिनों का क्या नहीं सामना अभी नौड आउट हैं दोस्तों और नहीं आने वले वैट्समें का वेट किया जा रहा अगर यह टीम आल आउट हो जाएगी तो दोस्तों फिर अलब ऑल आउट हो सकते यह टीम अदर वाइस कुछ आ रहा नहीं है अपने नाम छे रंजी एक विगट को क्यां धने अपने नाम छे सो क्यों पर दोस्तों ने वीडियो को कर दिया लाइक दिल से शुक्रिया भाई दोगा आपका वीडियो को लाइक एंड चानल को सब्स्राइब करने के लिए थेंक यू सो मुच फॉर लवली स्पॉर्ट 13246 आफ्टर 17.1 अवर तो पर अवर्ट भी लग सकता है गाईज तो उमीद करेंगे कि यहां पर ऐसा वैसा कोई काम होता है यह नहीं यह चीज़ अब देखने लाइक होगी दोस्तों सुपर अवर्ट भी लग सकता है एक आध बिकेट अगर मजीद गिर गई तो आद अकील हुसंब आजाएंगे दोस्तों बले बादी करने के लिए तेज खेलने वाले प्लेर हैं अकील हुस्उम अ है टिन हुसान के अर्दगेड द जो है वह फोल्डर्स का जाल बिचा दिया है लग कि लेक्सलिप पर एक फिल्डर है एक फिल्डर स्लिप पर है एक फिल्डर शॉर्ट लेग पर है इन फिलिदर्स को जह yeter Cool ढोल करKe एक प्रिगट को अपने नाम कर चुके हैं अधर प्रेसर लाने की कोशिश इस वकत बल्लेबाद को अकील हुसान स्ट्राइट पर है नहीं लेफ्ट आम इन है रोस्त और रुम्ही के खिलाफ यहां पर अकील हुसान बल्लेबादी करेंगी 132 फॉर दे लास अफ शुक्सान ते जहां पर इस तब करी गेंद अच्छी गें और इसके उनको बैस्वन खेल देंगे मिड्विकेट की तरफ थोड़ा तेज़ शॉट लगाया गया तीन हुसान के वल्ले से मिलेगी सिंगल और सिंगल के साथ अब 133 स्कोर 6 के नुक्सान के तरावर्ज और दोगिनों का खेल भूज कैपुरा और माही रहत वाड़ा नाश्ता हो गया यह नहीं हुआ अपने अवर के लिगें लेकर आएंगे यौर करने जगें बढ़ी अपील बहुत बढ़ी अपील लेकिन नौट आट का सिगनल दिया जाएगा हम पार के दर से हम पार की उपर कहले जीए के थोड़ा ड्रेश्ट डालने की कुश्च पहले कैच की जो है वा दोस्तों कॉल की गई और इसके बाद अलब ड़्यू के बारे में पूछा गया हाँ वासे भाई अभी तो बूखी हूं जो भाई नो बजने वाले एक्सो टाम पेस से स्कोर चेक नुक्सां पेस सत्रा अबर जोर तीन किनों का खेल भोज काया पूरा मैच यहां पर अब एक दफ़ा फिर बॉलर है तो यार फाबियान एलन की एगें देक और अची गेंद और एक और डाट डिलिवरी इस जरू उदाना थोड़ास अंडर प्रेशर चले गए दोस्तों जहां पर तेरा गिनी है पंद्रा रंस की जरूरत है लास्ट आबर्स के अंदर बहुत ही इंटरस्टिंग चलते हुए यहां पर रब एक सतांती स्कोर चेक नुक्सांते सत्रावर्ज और पांच किनों के बाद उदाना दस पर हैं आखरी गेंदे दोस्तों इस तवर के क्रिस गेल जो है वो अपने कप्तान से बाद चीत करते हुए विल्ड में जो है वो दोस्तों थोड़ी से तबदीली की जाए गिया 133 पर दोस्तों के लिए वाप इस लोटाएंगे यह दोनों प्लेयर्स अच्छी रणिंग बिट्विन द विकेर्स 135 पर 6 बारा गिनों के वर थे रहन की जरूर अथीम टी क्यार को यह मैं जीत ने के लिए किस बॉलर को बॉलिंग के लिए लाँना जाहिए आप बाप का क्या ख़्याल है इस बारे में आप हमें बता सकते हैं कि नसीम शावसे बॉलींग करवानी चाहिए और जान रस्त गागि सार को जो है वह बॉलींग करवानी चाहिए लॉँर्फ ने थी के अदर थां PK कर देतर ग्रीः कों अपनय ध स्याइब दो रूंग विश्क नाहीं आ दिबा मैं देदर 9 rं देकर बैंद काई द की इसाई उइब वागई और Online TL पर चलिजा पॉइंट जिल मुव नभ वण जब के टीम अगर यहां पर जीत लेती है के टीम तो वह भी नमबर बन पर चली जाएगी जाना मंजों वारियर्ज नंबर दो पर चली जाए जाएगी दो具 और आपको बताता चलो कि ग्याना मैजन वारियर्स नंबर दो पर होगी तो नंबर तीन के साथ उनका मैच होगा सार को जो है वो बनोस्तो बॉलिंग के लिए अब लाया जाएगा जाएगा जागी सार बार आगे नों के उपर तेरा रंज की जरूरत है टीम टीक्यार को जहां पर रब देखना होगा कि जागी सार की स्केन बाजी का बैट्स नंग जो हो कैसे सामना करते हुए आखरी अबर चलते हुए दोस्तो छेसो इक्स लाइक्स थैंक्यू सो मच पर लाइक इन डी वीडियो जो है वो दोस्तो बॉलिंग दी जाएगी फुड़ा ज्यादा टाइम देते हुए प्लेयर्स विल्हाल एक अच्छा मुकाबला चलते हुए दोस्तो इन दोनों टीम के दर में आने लास्ट अवर स्केंदर Kings की टीम जो है वो दोस्तो स्केंद लूस या Kings की टीम का मैच नंबर वन टीम के साथ होगा PKR या फिर उनका मैच टीम पैट्रियोर्स के साथ होगा वालर जो है वो दोस्तो एक दवा फिर से हैं तो यार सामना करेंगे स्केंद का बैट्समेन अखिल हुसान पहली गेन रहने वाली है यह सोवर की आया पार वाली सिच्वेशन है जहां पर पहली गेन को बैक पर रहते वे हवा में खेला है और यह गेन जाएगी नसीम शाह के बिलकुल सामने जाकर गिड़ेगी एक रण मनेगा स्केंद के उपर 136 के नुकसान पर 18 वर्जो रेगेन के बाद स्मेश करना चाहते थे बैट्स बने इस गेन को रहेंगे वना काम गेन बले का बाहरी के नारा लेने के बाद जाई गई नसीम शाह के पास जो मौजूद थे प्वाइंट की पॉजिशन पर उन्होंने स्केंद को कैच करने के लिए जाना चाहा लेकिन नहीं जाएंगे वो क्योंकि सिंगल बनेगी स्केंद के उपर मतलब गेन थोड़ी दूर थी इस टेक आच के लिए बनाईगे क्यारम बाल्स अनली हेर जहां पर विकेट अगर गिर जाती है तो क्या ही बात रही सूपर अवर कमिंग अप जहां पर रिक दाव फेट जागी सार की अगेंद बड़ा शॉट लगाने की कोशिशोर गेंद बले का बॉटम एच लेने के बाद जाएगी लॉंगन के रिजन में रधर पोर्ट्राइक पर मौझुद मतलब बलाउंगन पर मौझुद अरोकें को इसी भी सिंगल लेने करेंगा मौका एक्सांटी से इसकोर शेकिन उक्सांटी अठारा बर्जोर्दोंग इनों का लगोज का पुरा इसकोर शेकिन उक्सांटी सब्सक्राइक रही है तीसरे इसरे इगें जागी साथ की अगें दफ्लाइक इगें इसकेंट बाकफर पर रहा ते वेवार समने वाश कर दिया या लॉंग अपके रिजन में सिंगल लेने करेंगा मौका चिंगल के साथ अब नोगे नहीं है और दस रूंस की जरूरत है नाइन डिलिवरी स्टेंड रूंस नीडिट एकाट डॉट डिलिवरी चाहिए यहाँ पर फिर आखरी अवर के अंदर आठ रूंस वचाने पड़ेंगे मतलब बच जाएंगे तो यह अच्छी चीज रहेगी अब देखते हैं इसा उपाएगा नहीं हो पाएगा अफ़ाना की उदाना को आएगी अगें शाट प्रिज अगें बड़ा शाट बड़ा शॉर्ट मिड़ विक्त के रीजन में हवा में है गें और बंडरी लाइन के बाहर जाकर गरीगी अगेंग छे रूंस के लिए अबसूरत हिट आठ गेने चार रंस की ज़रूरत नहीं बाई नजीर गेम्स मैं नहीं करूँगा जिमा भी वट से जार लैंड की मैच की कमेंटरी कर लिये ना आप पहले मैंने की है जो मैं आप करूँगा 144 फॉर दो लॉस्ट आप सिक्स विकेट्स अठारा बर दो चार गिने के बाद विगे काम है सो इस वज़ा से मैं आज की दिन के अंदर मजीद नहीं करूँगा तल करेंगे हम समिक फाइनल इस टूर्णमिन के जो दो बचे हुए हैं कर दो समिक फाइनल है और पर्सों को फाइनल मुकाब्द होगा दोस्तों सीपेल दोस्टारीक किसका जिसके बाद 17 तरीक से पाकिसान और न्यूजिलेंड के दिरिए वन डे सीरीज का आगास होगा और उसके बाद जो है वह दोस्तों 19 सब्तेंबर से सीपेल का आगास हुज अने इस रंस पर मौझूद है 14 गिनों का क्या हम निसाम फिर बाद रुन आए ट्राइट नीड अनदर पो रंस और फेड दिले प्रिस गेन को सेनेटाइज किया जा रहा है गेन को जो है वह दोस्तों अब डून के लाया जाएगा अनदर नहीं गेम जो है वह दोस्तों ग्राउंड के अंदर लाई जा रही है आई पार चीज़ को शुक्रिया आपने वह चैने हैं थैंक यू सो मच दोस्तों दिल से शुक्रिया आपका राट कलर का सब्सक्राइब बटन एंथा लाइक बटन आपको इस वीडियो के नीचे मिलेगा एक साथ आप दोबास सकते हैं अगर आप में अभी तक कैसा निंग क्य सब्सक्राइब के लिए अपने टीम को येवला मैच जित्वा दिया है दोस्तों ऐने के आर के टीम जो है वोगिस मैच को जीए जाएगी डू लाइक दी वीडियो और जल्दी से आप TKR की जीत की खुश्य में जो TKR की फैंस हैं शावाज दोस्तों TKR की टीम में जीत लिया इस मुकाब्दी का रब मुकाब्दी का मुकमल एहवाल जो है वह हम आपके साथ कर देंगे शेर लेवल टॉप दा टेबल जी हाँ दोस्तों नमबर वन पर रहेंगे टीम टीकर वाले इस दुरू उदाना ने अपनी टीम को जितवाया दोस्तों यह वला मुकाब्दी का जो है वह दोस्तों मुकमल एहवाल हम आपके साथ कर देंगे शेर सो स्टेट यूनें से बड़ेट अगर हम बात कर लेते हैं इन दोनों टीम्स के दर्मियान होने वाले इस मैच की तो पिछले मैच का बदला पूरा क्या है टीम टीकर ने क्योंकि पिछले मैच के अंदर जो कि इन दोनों टीम्स के दर्मियान कल खेला गया था 27 वा मुकाब्दा उसके अंदर टीम पैट्रिय नमबर 3 पर टीम पेट्रिश और नमबर 4 पर जो है वो हमें यहां पर तीम सैंतलूस या किंँग्स दिखाई देंगी दोस्टो जहां पर रब संविफाइनल मैचे नहीं होंगे इस लीक के और एक फानल मकाबला दोस्थ में फानल और एक धो सिल को पर ती आ जा जाएकर में आपको बटाह की सब्सक्राव पर निएomo on सब्सक्राइब जो है वो मुकाब्ले के अंदर बॉलिंग करने का फैसला किया गया जहां पर सेंट किट्स एंद नेवस पैट्रियोर्स के टीम जो पहले बले बादी करने के लिए रिस गेल ने पांच रंद बनाए चार गिनों का सामना किया चौका लगाया गया क्रिस गेल के बले से अधन कार्टर की जो के पहला माच खेल रहे थे सीपील के सीजन का उने बनाए 16 रंज किया उन्हें 16 गिनों का सामना अकील हुसान की इनकी उपर बॉह उठ हुट हुए तो दोस्तों रदर फोर्ड 25 पर रहे जिन्हें 28 गिनों का सामना क्या लीजे ब्रावो ने 13 गिनों के एक चौका और दो चक्का लगा चक्की लगाएगे लीजे ब्रावो की तर से तो कि फैबियन एलन ने कोई रंदी मनाया 2 गिनों के उपर रहा नसीम शाने दो रंज बनाया 2 गिनों के उपर और जॉन रस जागी साद ने पांच रंज बनाया गिनों का स्थाम ना करते हुए अगर हम बालर्स को देख लेए तो फोलन विकेट को देख लेते तो पहली विकेट जो है वो जाकर गिरी थी 18 के स्कॉरट पर गेल की सूरत उतर लिकेट खारकर के गिरी सएः कंपर दॉस। अप proportional कि भी डेकर तीन विठो को चटकायا बहुत हिमदा बालिंग करएगी दोस्तों अली खान की तरफ से बात की जाए दोस्तों इसी तरह अगर टीम टीक्यार के बल्ले बाजी की तो टीक्यार की तरह से लेंडल सिमन्स ने 17 गिनों की उपर 20 रंज बनाएं और वो आउट हुए यहाँ पर 4 चौके लगाने के बाद बात की जाए दोस्तों दनेश रामदीन की तो दनेश रामदीन न बात की जाए दोस्तों दनेश रामदीन की तरह से भी हमें देखने को मिला अंडी सिरा डारम ब्रावन ने एक रंड बनाया कॉलन मन्रो ने जहाँ दोस्तों नोर रंज बनाया 15 गिनों का उन्होंने सामना किया जहां पर बात की जाए कैरन पॉलाड की तो आज धुआदार बले बात की गई पांच चक्के लगाए कैरन पॉलाड ने तीन चोके जो है दोस्तों लगाए कैरन पॉलाड ने और इस साल CPL की दूसरी तेससरी तरीन फ्रुक्टी जो है वो बनाते हुए में दिखाए दिए दोस्तों कैरन पॉलाड 20 गिनों की उपर उन्होंने अपने 50 प्रेस्ट को जो है वो पूरा किया उंदा क्रिकेट जो है वो खेले गई कैरन पॉलार की तरह से और उन्धोंने 231 के साथ बले बादी की मैच को जो है वो टीम यहां पर प्राट्रियोर्ट से उन्धोंने एक तरह से कह लीजे के चीन लिया बात कि जाए टिम साइफट की 11 रं और अपनी टीम को जित्वानी में जो है वो यहां पर आहम रोल प्ले किया इस दुरू उदानन्द जब के एकिल्द हुसान तीन गिनों के उपर तीन रंज बना सके तेरा एक्स्ट्राइब से इस टीम ने जो रंज बनाए उनकी तदाद 185 और रिस मैंच को इन्होंने जो है यहां पर कर लिया मिला सबस्क्राइब से पार्ट रंड आट प्र … यहां पर वह दूद के स्कोर पर कॉलं मंडौ आउट हुए और उसके बाद 102 कि स्कोर पर पचास रंज की पार्टनर्शिप के बाद धारन ब्रावा उट हुए एक सो पंदरा पर जाकर करन पो लाइड आउट हुए और एक सो बत्तिस के स्कोर पर टीम साइपर रहे आउट हो कर गए पर विलिंग के बाद की जाए नसीम शान ने अच्छी बालिंग करवाई इन अवर जागी साइथ ने 4 वरत के अंदर 64 रंज लिये एक विकट को बहुत ही महँगे थाँए थाविज रिए जिफके फेब्र आ ने दो वरत के न नो रंज देकर एक विकट को अपने नाम किया थो दोस्तो मैं आफ दी मैच की बात की जाये तो मैं आ फिके अर्की इा वर्ड का चार को लोस किया 12 पॉइंट के साथ नमबर वन पर मौझूद टीम ग्यानामजून वारियर्स की बात की जाए तो वो 12 पॉइंट के साथ नमबर दो पर मौझूद है लेकिन उनका नेटर नीट थोड़ा नीचे है तो दोस्तों वो मौझूद है यहां पर नमबर तीन की वरियर्स के साथ पढ़ेगा अब बात की जाए दोस्तों यहां पर अगले मुकाबडे की तो अगला मुकाबला यानि कि जो समी फाइनल होगा वो टीक यार की टीम और टीम कींग्स के दरम्यान जो है वो खेला जाएगा तो दोस्तों यह चीज रहेगी यहां पर इस अबना 15 तारीख को काम 7 बजी जो है वो खिला जाएगा तो दोस्तो यह सूर्थयाल रहे गिए अब इस रूटामेंट की जहां पर टीम की वागो नाइट पर इसके फैंस को और टीम को बहुत-बहुत हमारी तरफ से मुबारिक बाद जिन्दोनी समयाच को जीत लिया है चार विकेट से और वो चले गए हैं दोस्तों यहां पर अब नंबर बन की पॉजिशन पर अंड़ समी फाइनल नाच के अंदर जो है वह हमें अब खेलते वे दिखाई देंगे विल्कुल चाही सुना आपने आपने जे विल प्ले इन समी फाइनल जहां पर सभी दोस्तों का लाइक करने के लिए बहुत बहुत शुक्रियां सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत शुक्रियां CPL 2021 और CPL 2021 का केला गया दोस्तों आज आखरी लीग मुकाबला जहां पर टीम PKR ने मैच को जीत लिया है टीम पैट्रियोर्स को हर का सामना करना पड़ा है दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इन दोनों टीम्स के दर्मियान होने वाले इस मैच की तो पिछले मैच का बदला पूरा क्या है टीम PKR में क्योंकि पिछले मैच के अंदर जो कि इन दोनों टीम्स के दर्मियान कल खेला ग वार्योश नमबर तीन पर टीम प्राटियोर्स और नमबर चार पर जो है हो हमें है यहां पर टीम सेटलूस या किंज देखा ही देंगी दोस्तों जहां पर रब मी फाइनल मैच दोगे इस लीक के और एक फाइनल मुकाबला जो अब पर गई जाएगा अगर हम मैस की बात कर ल कि तरह से जो है वो मुकाब्ले के बालिंग करने का फैसला किया गया जहां पर सेंट किर सेंड निवर्ट नेवस पैट्रियॉर्स के टीम जब पहले बले बादी करने के लिए रिस गेल ने पांच रूंद बनाये चार गुनों का सामना किया चौका लगाया गया कर इस दोस्ति दोस्तों 45 गुनों का सामना किया उन्होंने सीपील के रिये की अपनी दोस्ति प्रिफ्टे लगाई फांच चौक के और एक चक्का लगाया कि इस तरह दोस्तों बात की जाए यहांपर जौनाथन का च्पी जो कि पहला नाज खेल रहे थे सीपील के सीजन का उन्होंने बना एक चौका और दो चक्का लगा चक्की लगाए गेम दीजै ब्रावो की तरसे दिखिए अधिक लेटेज दोस्तों फॉल ओफ विकेट को देख ले तो पहली विकेट जो है वो जाकर गिरी थी अठारा के स्कोर पर गेल की सूर अपने दोस्तों विकेट गिरी बास्ट की सूर बाइस विए जो दो यहां पर एक्सो एक पर गिरी जोश्वादी सिल्वा कि सुरुपने चौथी विकेट जो है वेक्स बदीस पर गिरी अफन्ड ब्रद फोर्ट की सुरुपने पांच विकेट एक्सो थेंट इस फर फैबिया नालन की चटी विकेट एक सुन तालीट वर ड् पर गिरी बॉलिंग की बात की जाए तो दोस्तों यहां पर इजरू उदाना ने चार अवर्स के अंदर आटाइस रंज देकर दो विकेट को अपने नाम किया बात की जाए दोस्तों यहां पर रॉम पॉल की तो उन्होंने चार अवर्स के अंदर 21 रंज देकर एक विकेट क को चटका है बहुत यंदा बालिंग करवाईगे दोस्तों अली खान की तरफ से बात की जाए दोस्तों इसी तरह अगर टीम टीक्यार की बल्ले बाजी की तो टीक्यार की तरफ से लेंडल सिमन्स ने 17 गिनों की ओपर 20 रंज बनाएं और वो आउट वे यहां पर चार चौके ल कॉलन मन्रो ने ज़ोगो दोस्तों 9 रंज बनाए 15 गिनो कांशे सामना किया जहां पर बात की जाएallo की मैं पांच चुके लगाए इक कारव नेiga है और इस साल CPL की दूसरी तेज तरीन 50 जो है वो बनाते हुए में दिखाई दिये दोस्तों कैरन पॉलार्ट 20 गिनों की उपर उन्होंने अपने 50 रंज को जो है वो पूरा किया उन्दा क्रिकेट जो है वो खेले गई कैरन पॉलार्ट की तरह से और उन्होंने 231 के स्ट्राइक जो है वो दोस्तों 25 रंज बनाए 16 गिनों का सामना करते हुए तीन चक्के लगाए उनकी तरफ से लास्ट ओवर के अंदर उन्होंने दो चक्के लगाए और अपनी टीम को जित्वानी में जो है वो यहाँ पर आहम रोल प्ले किया इस दिरू उदानान जब के अकील हुसान तीन गिनों के उपर तीन रंज बना सके तेरा एक्स्ट राज की मदब से स्क्रीम ने जो रंज बनाए उनकी तदाद 150 और रिस मैच को इन्होंने जो है वो दोस्तों यहाँ पर कर लिया विन बॉलिंग के बाद की जाए पार्टिन्शिप की जाए पहली पार्टिन्शिप जो है वदोस्तों 20 रंज की लगी पहली पार्टिन्शिप जब उटी तो लेंडल से मंत्र है वदोस्तों यहाँ पर आपको बताता चलो कि आउट हो कर गए पर विन इंतितर वापिस दनेश राम दिन आउट वे बावन के स्कोर पर कॉलन मंडो आउट हुए और उसके बाद के अठार रंज के लिए कर एक भीड को उन्हे अपने नाम किया वाल बैंन मेकैडवी ने तीन वर्थ के अंडर 27 रंज दिये गान की जब्कि फेबिया ने धीन ने दर 9 रंज के लिए कर एक भीड को अपने नाम किया तो मैन अफ दी मैच की बात की जाये तो मैन अफ दी मैच का औवर्ड कैरन फॉलर्ण को ही दिया गया सब्सक्राइन में बहुत ही अम्दा बने बाजी की बहुत ही तेस कृिकर जो है पो दोस्तों इंकी त्रफ से खेलिगी तो वो 12 points के साथ number 2 पर मौझूद है लेकिन उनका natural rate थोड़ा नीचे है तो दोस्तो वो मौझूद है यहाँ पर number 3 की position पर वो number 3 पर मौझूद है दोस्तो जहाँ पर अब देखने लाइक यह चीज होगी कि उनका मुकाबला जब पड़ेगा यानिकि पैट्रियोर्च का मैच जो है वो टीम ग्याना मजदोन वारियर्स के साथ पड़ेगा अब बात की जाए दोस्तो यहाँ पर अगले मुकाबले की तो अगला मुकाबला यानिकि जो समी फाइनल होगा वो TKR के टीम और टीम किंग्स के दरमयां जो है वो खेला जाएगा तो दोस्तो यह चीज रहेगी यहां पर उस मुकाबले के अब समी फाइनल दो खेले जाएंगे और दो समी फाइनल के बाद 2ह में पाइनल जो है वो दोस्तो कीजिए जयानिकि कल शाम के वक्त पहला समी साथ बजे और दूसरा सम्फाइनल रात के बग्चों है वो दोस्तों साड़ी ग्यारा बजे जो के फाइन उनकाब्ला 15 तारीख को काम साथ बजी जो है वो खेला जाएगा तो दोस्तों यह सूर्तियाल रहे गिए अब इस्टूर्णामेंट की जहां पर टीम की वागो नायट पर इसके फैंस को और टीम को बहुत-बहुत हमारी तरफ से मुबारिक बाद जिन्होंने इस मैच को जीत लिया है चार विकेट से और वो चले गए हैं दोस्तों यहां पर अब नमबर बन की पाजिशन पर एंड़ सम्फाइनल मैच के अंदर जो है वो हमें अब खेलते वे दिखाई देंगे टीपियल 2021 और टीपियल 2021 का केला गया दोस्तों आज आखरी लीग मुकाबला जहां पर टीम टीके आर ने मैच को जीत लिया है टीम पैट्रियोर्स को हर का सामना करना पड़ा है दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इन दोनों टीम्स के दम्रान होने वाले स्नैच की तो पिछले मैच का बदला पूरा क्या है टीम टीके आर ने क्योंकि पिछले मैच के अंदर जो कि इन दोनों टीम्स के दम्रान कल खेला गया था 27 वाम काबला उसके अंदर टीम पैट्रियोर्स ने टीम जो है वो टीके आर को हराया था दोस्तों तो आज जो है वो दो इस चीज़ को पुड़ा कर लिया और बड़ी अब्रेट ये दोस्तों कि टीके-अर की टीम इस मैंज को जीतने के बाद अब चलेगी ये नमबर वन की पोजिशन पर नमबर वन पर टीम टीके-अर चलेगी ये नमबर दो पर टीम माद्धन वाज्यर्ज, नमबर तीम ने लाडिब टेंगो स्कूर कार्ट कैब में हैं इस यहाघ शूर कारण के बार मी आपको उसे पहले ऊपको बताता चलो कि यहांपर टॉस को विन के आज टीम की क्यार नियां टॉस को जिते हुए नुक्ती तरह से जो है वो मुकाबले के अंदर बॉलिंग करने का फैसला किया गया जहां पर सेंट किर्स एंद नेवस पैट्रियोर्स के टीम जो पहले बले बाद करने के लिए रिस गेल ने पांच रूंद बनाए चार गिनों का सामना किया चौका लगाया गया कि इसकेल के बले से जोश्वा डिस पिलवा नहीं जो रूंद बनाए उनकी तादाद त्यास की दोस्तों 45 गिनों का सामना किया उन्होंने CPL के रिये की अपनी दूसरी फ्रूंद पे लगाई पांच चौकी और एक चका लगाया गया इसी तरह दोस्तो दोस्तों रदरफोर्ड पर रहे जिन्हें 28 गिनों का सामना क्या बीजे ब्रावो ने 13 गिनों के उपर 25 गिनों का सामना करते हुए अगर हम बॉलर्स को देख लेते हैं या दोस्तों फॉला विकका को देख लेते हैं तो पहली विचत जो है वो जाकर गिरिए थी 10-30 पर फैबिया नालन की चटी विगेट 147 वर डीजे ब्रावबो और 7 विगेट 142 के स्कोर्ट पर डॉमिनिक रेक्स की गिरी बॉलिंग की बात की जाए तो दोस्तो यहां पर इजरू उदाना ने 14 वर डीजे बात की जाए दोस्तो यहां पर रॉम पॉल की तो उन्होंने 4 वर डीजे बात की जाए दोस्तो इसी तरह अगर टीम टीक आर के बले बाजी की तो टीक आर की तरह से लेंडल सिमन्स ने 17 गिनों की ओपर 20 रंज बनाए और वो आउट वे यहां पर चार चौके लगाने के बाद बात की जाए दोस्तो दनेश रामदीन की तो दनेश रामदीन ने जो है वो 17 रंज बनाए तेज की उन्हों का सामना किया एक चौका जाए दने पॉलाड ने तीन चौके जो है वो दोस्तो लगाए केरन पॉलाड ने और इस साल सीपियल की दूसरी तेस सरीन फिफ्टी जो है वो बनाते हुए में दिखाए दिये दोस्तो केरन पॉलाड 20 गिनों की ओपर उन्होंने अपने 50 रंज को जो है वो पूरा किया उंदा क्रिकि पर एक चौका लगाया गया जबकि जरू उदाना ने जरू उदाना ने जो है वो दोस्तो 25 रंज बनाए 16 गिनों का सामना करते वे तीन चक्र लगाए उनकी तरस से लास्ट ऑवर के अंदर उन्होंने दो चक्र लगाए और अपनी टीम को जित्वानी में जो है वो यहां प की बात की जाए पहली पार्टरशिप 32 रंज की लगी और धूसरी पार्टरशिप जो है वह दोस्तो 25 की लगी पहली पार्टरशिप जब टूटी तो लेंडल से मंच यहां पर आपको बताता चलो कि आउत हो कर गए पोनी इंके रफ़ापिस दने शो रामदीन आउट हुए 52 के स्कोर पर कॉलन मंगो आउट हुए और उसके बाद 102 के स्कोर पर 50 रंज की पार्टनर्शिप के बाद धैरन ब्रावा आउट हुए 115 पर जाकर कैरिंट पो लाड आउट हुए और 132 के स्कोर पर टीम साइपर आउट हो कर गए परविन इंतितर वापस यहां पर बालिंग के बाद की जाए नसीम शान ने अच्छी बालिंग करवाई तीन अवर्थ के अंदर 18 रंस देकर एक विगट को उसलोंने अपने अपने नाम किया जॉन रेस्ट जागी साथ ने चार वर्थ के अंदर 64 वर्ण्स दिये एक विकेट को पने नाम किया बहुत ही महँगे साबित हुए जिबके फैबियन एलन ने दो वर्थ के अंदर 9 वर्ण्स देकर एक विकेट को अपने नाम किया तो दोस्तो मैन अफडी मैच की बात की जाए तो मैन अफडी मैच का आव़र्ट केरन पॉलाड को ही दिया गया सप्तान में बहुती हमदा बलेबाजी की बहुती तेज क्रिकर जो है वह दोस्तों उनकी तरफ से खेली गई और अब अगर हम बात कर लेते पॉइंट शेबल की तो दोस्तों पॉइंट शेबल अब रहेगा आपके सामवे जहां पर टी के आर की टीम नंबर वन पर मौझूद है दस के लेए हैं छे को विंकिया चार को लोस किया बारा पॉइंट के साथ वो नंबर वन पर मौझूद टीम ग्यानामजून वारियर्स की बात की जाए तो वो बारा पॉइंट के साथ नंबर दो पर मौझूद है लेकिन उनका नेटर रंडियर थोड़ा नीचे है तो दोस्तों वो मौजू थे हैं यहां पर नमबर तीन की पॉज़िशन पर जिब लकुल वो नमबर तीन पर मौजू दे दोस्तों जहां पर अब देखने लाइक यह चीज़ होगी कि उनका मुकाबला जब पड़ेगा यानि कि पैट्रियोर्स का मैट जो है वो टीम ग्याना म दोन वोरियर्स के साथ पढ़ेगा और बात की जाए दोस्तों यहां पर अगले मुकाबले की तो अगला मुकाबला यानि कि जो संग फाइनल होगा वो टीक्यार के टीम और टीम किंज के दर्मयान जो है वो खेला जाएगा तो दोस्तों यह चीज़ रहेगी यहां पर इस वो टीम को बहुत है वो टीम को बहुत हमारी तरफ से मुबारिक बाद इस मैच को जीत लिया है चार विकेट से और वो चले गए हैं दोस्तों यहां पर अब नंबर बन की पोजिशन पर और फाइनल मैच के अंदर जो है वो हमें अब खेलते वे दिखाई देंगे CPL 2021 और CPL 2021 का खेला गया दोस्तों आज आखरी लीग मुकाबला जहां पर टीम PKR ने मैच को जीत लिया है टीम पैट्रियोर्स को हर का सामना करना पड़ा है दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इन दोनों टीम्स के दर्मियान होने वाले इस मैच की तो पिछले मैच का बदला पूरा क्या है टीम PKR ने क्योंकि पिछले मैच के अंदर जो कि इन दोनों टीम्स के दर्मियान कल खेला गया था 27 वा मुकाबला उसके अंदर टीम पैट्रियोर्स ने टीम जो है वो TKR को भराया था दोस्तो तो आज जो है वो इस चीज़ को पुड़ा कर लिया और बड़ी अब्रेट यह है दोस्तों कि TKR की टीम इस मैंच को जीतने के बाद अब चलेगे यह नमबर वन की पॉजिशन पर नमबर वन पर टीम TKR चलेगे यह नमबर दो पर टीम ग्याना अमजून वार्यर्स नमबर टीम पर टीम पैट्रियोर्स और नमबर चार पर जो है वो हमें यहाँ पर टीम सेंटलूस या किम्स दिखाई देंगी दोस्तों जहाँ पर रब समी फाइनल मैचेज होगे इस लीक के और एक फाइनल मकाबला दोसमी फाइनल और एक फाइनल मकाबला जो है दोस्तों खिला जाएगा अगर हम मैच की बात कर लेते हैं दोस्तों तो चार विकर्स से जीत लिए टीम TKR ने इस मैच को यहांपर scorecard की बात की जाए तो दोस्तो scorecard की बारे में हम आपको बता देंगे लेकिंड उस्ते पहले आपको बतादा चलू कि यहांपर toss को लिंद के आज team TKR यांट toss को जिते हो इन उसी तरु से जो है वो मुकाबले के लिदर balling करने का पांच रूंज बनाए चार गिनों का सामना किया उन्होंने सीपील के रियर की अपनी दूसरी फिर्फिटी लगाई पांच चौक और एक चक्क लगाए गया इस तरह दोस्तों बात की जाए यहांपर जोनाथन कार्टर की जो के पहला नाज कहल रहे थे सीपील की सीजन का नही बनाए सोला रंज किया उन्हें सोला गिनों का सामना अकील हुसान की गिन के उपर बॉआ उठ हुट हुए तो दोस्तों रदर फोर्ड अच्छीज पर रहे जिन्हें 28 गिनों का सामना क्या बीजे ब्रावो ने तेरा गिनों के उपर 25 बनाए एक चौक और दो चक्क लगाए बीजे ब्रावो की तरसे तो कि फैबियन एलन ने कोई रंदी मनाया दो गिनों के उपर लिड़ा नसीम शाने दो रंज मनाया दो गिनों के उपर और जॉन ब्रस जागी साहद ने पांच रंज मनाया गिनों का स्थाम ना करते हुए अगर हम वालर्स को देख लेते या दोस इस वागे सुरत में चौथी विकेट जो हैवा एक सब तीस पर गिरी अफन ब्रदर फोर्ट की सूरत में पांच विकेट एक सो थैन थीस पर फैबिया नालन की चाटी विकेट एक सुन तालीस के स्कोर पर डामिनेक विक्स की गिरी बालिं की बात कि जाये तो दोस्तों यहा अन्डिस ती तरह दोस्तों आकील हुसान ने चार अवर्स के इंदर 24 रंज देकर एक विकेट को अपने नाम किया बात की जाए देरंट सील्स की तो तीन अवर्स के अंदर उन्होंने 27 तंद यह अलीखान ने 4 वर्स के अंदर 19 देकर 3 विट्रों को चटकाया बहुत ही उन् कि सिचुएशन जो है मैं आब आप के साथ शेर कर देता हूं जहां पर अगर हम बात कर लेते दोस्तों क्रिस गेल की तो क्रिस गेल ने बनाए पांच रंज यह नहीं चार गिनु का सामना ना एक जो है वो चोक लगाया गया क्रिस्किल की तरसे योश्वा डी सिल्वा ने पच्चास रंज बनाए और उन्की तरफ से जो है वह यहां पर आपको बताता चलू के 28 गिनों का सामना किया गया वो अलीखान की गिनकी उपर बोईड वे डीजे ब्रावो ने 25 रंद बनाए तेरा गिनों का सामना करते हुए एक चौका और दो शक्के लगाएगे उनकी तरह से योश्वा डिसिलगा के 50 रंद द्वाइन ब्रावो के 25 रंद जहां पर इसके तो अठारा एक्स्ट्रास की मदद से जो टीम मां एक सो संतालीस और अब 149 का टार्गेट गया है अगर हम स्कूर कार्ट को देख लेते हैं तो हम पहले बात की जाएगे पॉल आफ विकेट की पहले विकेट अठारा के स्कूर पर गिरी क्रिस गेल की सूरत में दोस्के विक हुएएएगे पान चैपर गी की विकेट विकेट में थाम विकेट त्याम फні विकेट चार अबर्स के अपने नाम किया जबके बात की जाए यहां पर यहां पर यहां पर पॉइंट सेबल को तो पॉइंट शेबल का जो है वाब इतना काम नहीं रहा है हाँ अगर जो भी टीम इस मैच को जीतेगी वो नमबर वन पर चली जाएगी पॉइंट शेबल की उपर लेगन आपको जो टीम से उनके बारे में बताता चलू जो के क्वालिफाई कर चुकी है तो उनमे नाम आता है दोस्तों ग्याना मैजून वोर्यर्स का वो क्वालिफाई कर चुकी है तो अब देखते हैं कि इस मैच को कौन सीटी में बिन करती है और नमबर वन पर जाती है तो जोस्तों सेकेटिस की शरवात कुछी देर के बाद हो जाएगी जहांपर अब एक सोटालिसन्द का टार्गेट है और टीक यार्क वल्लेबाद इस मैच को जीतकर बाती बने रहीएगा जहां पर जुची लमाद के अंदर जो है वो सेकंट इनिंक्स होने वाली है अप्षुव कि यहां पर मुकाबला नमबर तीस आखरी लीग मैच है दोस्तों यह CPL 2020 का जहां पर बात की जाए अगर मैच की तो दोस्तों मैच है टीम जेंट फिलोस या किम निलब संट प्र तेंट किस ने अच्छा टीम तेंट करके दिए वाला मकादला जो दोस्तों खिला जा रहा है ज अच्छी बॉलिंग करवाएगी उनकी तरस्ते जहां पर तक्रियार्स के टीम इस मुकाबले के अंदर जो रूंज बनाने में काम याप हुई उनकी तादाद जो है वो दोस्तों आपको बताता चलो तो तो सिरुफ और सिरुफ यहां पर 147 नुकसां पर बॉलिंग करते हुए हमें दिखाई दी टीकार अच्छी बॉलिंग उनकी तरस से करवाएगी अगर हम देख लेते हैं दोस्तों यहां पर स्कूर कार्ड की सिचुएशन को तो स्कूर कार्ड की सिचुएशन जहां मैं आब आपके साथ शेर कर देता हूँ ज लुकसां जा चार घंटिक सामना इक जो है वह झाल तक न्योच को लगा है कि तरस से ये शरडिये अगिंगों के सामना किया जनाफं का त्रत्में इस बनाए निकिया ऑफ्टिस रजबार्ट ने 25 रूस बनाए और उनकी तरफ से जह है वह यहां पर आपको बताए चलो के वो अली खान की गिन की उपर बोड़ वे डीजे ब्रावो ने 25 रंद बनाएं तेरा गिनुका सामना करते हैं एक चौकार दो चक्के लगाएं उनकी तरह से जोश्वर डिसिल्दा के 50 रंद ब्रावो के 25 रंद जहां पर इसके इलावा फैबियर नैलन ने कोई रंद ने मनाया डोमिनक रिक्स ने एक रंद बनाया नसीम शा ने दो रंद बनाएं एंड जॉन रस्त गागिसार ने पांच रंद बनाएं तो अधर हम स्कूर कार्ड को देख लेते हैं गाईस तो पहले बात की जाएगे पॉल अफ विकेट की पहले विकेट 18 के स्कूर पर गिरी क्रिस गे जोनाथन कार्टर की तुरप में अथी पार्टरिशिप देखने को मिली हमें इस ते विकेट जोश्वा दॉस्वा की गिरी 101 के स्कूर पर यहां पर चौथी विकेट्रियों है वो शर्पाइं बादर पोर की 132 के स्कूर पर जाकर गिरी अथार्मी अवर के अंदर एंद जो है वो इस मुकाबले के अंदर जाकर गिरी जहां पर बात की जाए बालर्स की तुम हिजरु उदाना ने चार अवर्स के अंदर 28 देकर दो विकेट को अपने नाम किया रवी राम पॉल ने चार अवर्स के अंदर 31 दी एक विकेट को हासल किया अकील हुसें ने चार अव ग्रीफ practice the 경rajula का है बुद्स फोर्च अगते हैं हैं अजब संग डीऊं कि भाइट बॉर्चर जा मुखर कीरिए के कैइंध सब्सक्राइब भूसुश्य क्वालिफाइब कर चुकिए हैं आप जिए कि जाह डूंछ इसे प्रेद है सब्सक्राइब स्क्वालिफाई कर चुकी है जहां पर जमीका तलवाज एंड बार्बर्डोस रॉयल जो है वो दोस्तों टूर्णामेंट से बाहिर हो चुकी है तो अब देखते हैं कि इस मैच को कौन सिटी में बिल करती है और नंबर वन पर जाती है दोस्तों सेकेंड इसकी शरवाद कुछ बात की जाए अगर मैच की तो दोस्तों मैच है टीम तैम पॉलिंग करने काम होने पास लाकिया और अच्छी बॉलिंग करवाएगी इस मकाडले के अंदर जो रूंस बनाने में काम्याब हुई उकी तादाद जो है वो दोस्तों आपको बतातादास चलो तो सिरफ और सिरफ यहां पर 147 नुक्सान पें बॉलिंग करते हुए हमें दिखाई दी टीक आर अच्छी बॉलिंग उनकी तरसे करवाए गई अगर हम देख लेते हैं दोस्तों यहां पर स्कोर कार्ड की सिचुएशन को तो स्कोर कार्ड की सिचुएशन जो है मैं आबात के साथ और शेर्ट कर देता हूं जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों क्रिस गेल की तो प्रिस गेल ने वनाए पांच रंज चाहर गिनुका सामना एक जो वो चौका लगाया गया क्रिस्केल की तरह से योश्वा डिसिल्वा ने पच्छास रूंज बनाए और उनकी तरफ से जो है वो यहां पर आपको बताता चलू के अधार वो अलीखान की गिन के वोड़ वे डीजे ब्रावने 25 रूंज बनाए तेरा गिनुगा सामना करते हैं चौका दो चक्के लगाए इनकी तरह से योश्वा डिसिल्वा के पचास रूंज द्वाइन ब्रावो के 25 रूंज जहां पर इसके इलावा फैबियर नैलन ने सब्सक्राइब को मिला तो अठारा एक्स्वास की मतब्स से जो टीम मां अट यॉर्स हैं हुने रंज बना 147 और 248 का टार्गेट दिया गया है अगर हम स्कूर कार्ट को देख लेते हैं गाईस तो हम पहले बात की जाए फॉल आफ विकेट की पहले बिकेट 18 के स्कूर पर गरी Chris Gayle की सूरत में जोस्पी विकेट 62 के स्कूर पर जाकर गरी जोनाथन कार्टर की सूरत में अखी पार्टर्शिप देखने को मिली हमें इस जोटे बिकेट जोश्वादी सिल्वा की गरी 101 के स्कूर पर जहां पर चौथ ही विकेट यो है वो शर्फान रदर पोड की 132 क में इस के बाद ईक्ति इसके स्कूर पर पांट विकेट थानवो की सूरत में गरी यहां पर बात की जाए जहां पर बात की जाए बॉलरस फितों इस जोट अधाइस तो एक बिकेट को में है आपने नाम किया रवीराम पॉल ने चार अवर्स के अंदर 31 रंज दिये एक बिकेट को हासल किया अकील हुसेन ने चार अवर्स के अंदर 24 रंज दिये एक बिकेट को उन्होंने अपने नाम किया हाँ अगर जो भी टीम इस मैच को जीतेगी वो नमबर वन पर चली जाएगी पॉइंट शेबल की वपर लेकिन आपको जो टीम से उनके बारे में बताता चली जो के क्वालिफाई कर चुकी है तो उनमें नाम आता है दोस्तों ग्याना मैजून वोरियर्स का वो क्वालिफाई कर चुकी है टीम याँ पर टीम नाइट राइड उस्क्वालिफाई कर चुकी है जहां पर जमेका तलवाज और बार्बरोस रोयल जो है वो दोस्तों टूनरम से बाहर हो चुकी है तो अब देखते हैं कि इस मैच को कौन सीटी में बिल करती है और नमबर वन पर जाती है दो अगर तो मैच के टीम ऑगर जिते घर तास नीहां पर च, अची बाहली कर्वाई मिचेज परós रहांच क्या है रहा ये ताम पर याच जहां पर टीम इस मुखादे के अंदर जो रंज बनाने में काम्याब हुई उनकी तादाद जो है वो दोस्तों आपको बताते चलो तो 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 यहां पर एक सो सेंटालिस साथ इनुकसां पर बॉलिंग करते हुए हमें दिखाई दी कि आ अच्छी बॉलिंग उनकी तरसे करवाए गई अगर हम देख लेते हैं दोस्तों यहां पर स्कूर कार्ड की सिच्वेशन जहां वह मैं आबाद के साथ कर देता हूं जहां पर अगर हम बात कर प्रेटेशन दोश्राइब पर लांगत जो है वो चॉक लगाए गया करेश्कियल की तरसे योश्वा को पच्चास बनाए पिन्तालीस ने का सामना किया पांच चौक और एक ठक्का जो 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 डिसलवा की तरसे लगा गया जनाथन कार्ट्रत में 16 इनका सामना किया गया तीन चौक हमकी तरफ से लगा गये अपक्षीस रंज बनाए और उनकी तरफ से जो है वो यहां पर आपको बता दाद हो के इसके लावा फैबियर नैलन ने कोई रन ने मनाया डोमिनक रिक्स ने एक रन बनाया नसीम शाह ने दो रन्स बनाया पांच रन बनाया अगर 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 को देख लेते हैं तो पहले बात की जाएगे पाल आफ विकेट की पहले लिक्रिस गेल की सुरत में जोस्ते विकेट बासट के स्कूर पर जाकर गिरी जॉनाथन कार्टर की सूरत में अच्छी पार्टर्शिप देखने को मिली हमें पर आप सभी का हमारा साथ दिनी के लिए बहुत शुक्रिया जहां पर हम सेकेंड इनिंग्स की शुर्वात होने जा रही है नसीम शाह जो है वह दोस्तो गेंबाजी के साथ हैं बिल्कुल तयार पराइगी गेंड और पहले ही गेंड वाइड बॉल दोस्तों मैंच की जिए बहुत बाकाइदा तोर पर शुरुवात हो चुकी है वाइड बॉल हो जाएगा जहां पर एक है सब्सक्राइब करने के लिए अपनी रीम के तरह से रामदीन जो है वो दोस्तों के साथ हैं सो यह दोनों प्लेयर बड़ी इंग्स और अची दिंग स्केलने के लिए जाएंगे जहां पर रगी गेंडास उनके बाट पीच्वी अगेंड इस स्केन को बाट स्केल दिया है आ जांड बाल सक्षों बाल फेर्स्षू भाल जी खेंड्क लोस्तों आप साइट कमदीने कई पर से रिज़ंगे मौं जो रोक हäg किस कि insane को दिखने के का सी वालम रहती है नसीम शाक की आस्लों के बाहर पीछ हूँ एगेन बाट्स्रों इस इनको बैक पॉप पराते वे केल देंके पॉईंक की तरफ अपसूरत गेंबाजी नसीम शाक ही तरफ से पेस्टी डिलिवरी askum ke baher pichu hi again बाकप पर भे आपसाइक की थरूखेदा DJ Broud बावो एक इनके पीछे गे जिनुने रोका है इसके इनको बारिष अगर आ जाती है दोस्तों तो फिर ये मैंच अब भी नहीं होगा लेकिन ये के और बाद में जो है वो दोस्तों ये हाँ पर मैच दोबारा री स्टार्ट हो से कमिल को कहने का ये लेकिन ये कि अगर बारिश आ सकती है तो मैच का रिजल्ट अब भी नहीं आएगा न तो पांच अबरत का खेल कम असकम होना होगा ये मैं कहना चाह रहा था मेरे अलफाज जो है वो थोड़े गूम गए थे इसी वज़ा से तो दोस्तों दो है स्कोर बिना के से विगर तुमिक्सान ते तीन गिनों का खेल भोज का है पूरा प्रिकेट विद्मी ने हमें कर लिया है ज्वाइन वेल्कम टो दी लाइब स्ट्रीम यहां पर रभ इन उन्स ने एक रंदना रख्यार रामदीन ने को रंज मनाया सेकेंड इनिक्स की शुरात होच की है आपकी ख्याल से कौन से टीमिस मैंस को जितने वाली यह आपने हमें में दिना है बता जहां पर एक दवा फिर बॉलर है तो यार विकेट विकेट करवाएगी गुर्ण की यह गें लवले डिलिवरी दिस टाइम जहां बैस्टन ने रोक दिया इसकेंड को खेल दिया इसकेंड को वापिस फॉला के पास दाट पॉल्ड दिलिवरी चारगे नहीं होचके यह दो रंज वने हुए है और बिना किसी विकेट के निकसामती जीत के लिए बग्सटन की जरुगत है एक दो रंज की अफार्टन शिप चारगे नो की उपर अभी पिच्छ रिपोर्ट बताओ भाई बाई पिच्छ न ठीद जाएंगे वह सीदी सी बात है बैटिंग के लिए साथ जार है विकेट सिंपल डॉलर्स का कमाल है कि अगर वह यहां पर बिगाट ले पाएंगे तो ठीक है अगर नहीं ले पाते दो फैलबारी सी बात है आपको भी समझे में बग्सामती आंच के लोका केलब हो चुक कि मुझने एक रंद बना रखा है तीन गिनों का किया वैसाम नहीं रामदीम में जो है वो पिछले मैच के अंदर अच्छी शुराद दिल वाए थी और स्वीप किया है इसके इनको मतलब पुल किया है इसके इनको खुबसूरती के साथ लेक साइड के रीजन में जाएगी एगें चौके के लिए बांड ब्री लाइन के बाहर पहले हवर के अंदर बन चुके हैं टीम टी क्या कि विच्टीम दो ये स्पोर्ट ये आपने हमें बता देना है दोस्तों 321 लाइक्स जहें वह आपने कर दी हैं थैंक्यों सब्सक्राइब कर दी चैनल नतीश कुमार भाई हमार साथ है मौज़ूद शुक्रिया आपका हमारा साथ दिन की उडाना है हुसैन है सील्ज अली खान वहम अमफौल सारे के सारे के इन बादों ने बहुत ही जवर्दस किसम की बालिंग कर आई अपने टीम के तरह से 14 है सकॉर 141 विज्या की जरुब तरी क्यार को और अब पॉल बैंड में करीन को बॉलिंग के लिए लाए जाएगा जहां पर विकेट विकेट करवाएगी एगेन इसके इनको बैट्समन ने खेल दिया है वापिस पॉलर के पास पहले लगा ताब मैंचेट खेलते रहें लेकिन बीच में जाकर उनको ड्रॉप किया गया पचास रंस बनने के बाद ही विकेट जाएगी नाद गयता हूं कि विकेटी में गिरे फिर मकादू इस मैट को अगर इतनी आप पोई ट्रस्टेक्स इंब लेवाज में के उपर आथ है स्कोर जिना किसे विकेट को नुकसान टेक अवर और एक गिन का खेल भोज काय पूरे इन उन ने पांच रंद में बनाएवे इस चार गिनों का अनने किया सामना रांदीन ने एक रंद बना रख ए तीन गिनों का सामना का ते व्रिक किया है उंदा शॉट पूल में के बीन लैदर लैंड से इनका तालूख है गाइस आठ है स्कोर बिना किस विकेट को नुकसान टे आठ है स्कोर बिना किस विकेट के नुकसान टे कवर और दो गिनों के बाद यहाँ पढ़ रहा है इस तवर के लिए इन पैस पर आएगी अगेन इस के इन को बैस में ने खेल दिया लेक साइट के तरफ शॉट मिड विकेट के रीजन में मिड विकेट नी शॉट वाइन लग की रीजन में फिल्टर मौ जो देरो किंग वाइस के इन को चलिया दोस्तों आते हैं मैंस की तरफ एट विडाव लोस वन पॉइंट थी वर्स के बाद वॉल में मैंके बीजन ने पहले मैंतित के इन दर यानिके जो पहले चे मैंतित उन खेले पांच के लेए पांच के इंदर उन उन छे विक्टो का अपने नाम किया और इसके बाद उनकी फॉर्म जो तोड़ी खराब यह बहुति है इस केन को लेडल सिमंस ने अपसाइट की तरफ शॉट कवर की पा सिशन पर फिलरही ने माजो जो रोखेंगे सिकेन को अप हम नूरी बोलते हुए कि स्टा सब्सक्रूर्स तरिक वं तो नहीं दिखार है है। क्यों नहीं दिखार है हमारे पास तो दिखा रह कि थी सो और इस तफ़ाई एगें विक्टो को मिस्ट करते हुए पैट को मिस्ट करते हुए जाएगी विकेट कीपर के दस्थान हमें वाइड बाल का सिगनल दिया जाएगा अंपायर के तरस से कि दोस्तो काफी ज्यादा जो है वो काटून क्रेक्टर बाक्यू पर जो है वो हमें देखने को मिल रहे हैं पॉल्वन में करीन के बल्ले के उपर जो है में दोस्तों दस स्कूर्ट विना के सिवेगेट निकसां पे एक अवर अवर चार गूम के बाद इस ने चे रंद बनाए के टपा लिने के बाद बाहर के ज़र निकलेगी अगें जाएगी अगें देखने के बर के दस ता ने डोंट यूज बार लंगज गाडस काहम केले के लुद हूच प्लिट हिएग डियी की स्काहचिक ते गृध्पल दोहदर इसका आखी लीग मैच terals नीक्यार नहीं कैट से रंद गोहँड़ात अजकरों की वाहधरी लाडस काहचे इपयोज काहचिक मैचे गास्ते उनरम हंशाएग विके ट्रवाइग एगे इसकें को फिकर दिया है बार्समने पार्स वराती रियें को मेड विकर टीट टरफ पर एगरं का इसाफ़ा दोस्री कि ले लाटाएंगे और फंडर विलान पर मोजे दे जो रोकिन इसकें को वर रोसपीज दॉस्पिस दॉस्ट प्लैक हॉप इस वि रंस की है बारा गिनों का इन दोनों प्लेयर्स ने का रखा है सामा एक सो आग यह नहीं है और 136 रंस की जरूरत है आल रॉंडर प्लेयर करेंगे लेफ्ट आम ओवर देकेट जिन्होंने दॉन आश्रू किया तेज स्वे अंपार को ग्रास के अगें क्या चागें गुरलन की एगें बैकपट पर रहते वे बैट्स में खेल देंगे इसके इनको पॉइंट की तरफ शॉर्ट पॉइंट की पॉजिशन पर फिल्डर है मौजूद जो रूप की इसकी मौजूद पारा बिना किसी विकेट के नुक्सामते और रब जो है वादोस्तों लेंडल सिमन्स ट्राइक पर हैं मौजूद करेंगे सबर की दूसरी गें का साम वालू बोलते हुए बोलू बोलते हुए कि विकेट देदो प्लीज देदेगे भाई डून परी अभी तो शुरुवात है अब जो है वो स्कूर रहेगा बार बिना किसी विकेट के मुक्सामते बिस टीम आप जो है वह बता सकते जल्दी से कापकी फेवरीट इम दोनों टीम्स में से कौन थी है अब दोस्तों अब तक चार रंज बनाएं में 6 गिनों का सामना करते वे जहां पर रब डॉम बनाकर बैर्स में इस गिन को कट करने की कोशिश में रहेंगे नाकां और जाएगी गेन दिकेट की पर के दस्तानों में हाइट की बार्निंग देते हुए अंपायर अब दोस्तों वाइट बाल का सिगनल लेक्सरम को मिस करते हुए जहां पर एक दावा फिर वाइट बाल देते हुए अब बार्निंग दोस्तों वाइट बाल का सिगनल लेक्सरम को मिस करते हुए जाएगी अगेन विकेट की पर के दस्तानों दो ओवर्स और तीन दो ओवर्स और तीन दो ओवर्स और तीन गेनों की उपर तेरा रून नाइट राइडर्स का स्कोर हुचका है ब्राबो बॉली नहीं करवा पारे दोस्तों तो ये एक अची चीज बिल्कुल भी नहीं है तेरा है स्कोर दना कैसे विकेट में किसामते दो अबर तो तीन किनों का खेल भूचका है पूरा जहां अपने अबर की चौथ विकेन लेकर बॉलर रहेंगे तायार शाट फिज अगेन हैमर कर दिया इसकेन को मिड विकेट के यानिके बैकवर्ड स्कुर लेके रीजन में फिल्ड और बांट रिलाइन पर हैम और जूद लुकिंगे स्कीन को इसी भी सिंगल लेने करेगा मौका को करने कर लिया है में ज्वाइन वेल्कम तो दिलाइश्ट्रीम पांसो लाइक्स कर दें हो जाएंगे पांसो आइटिंग हो जाएंगे मुझे जोगता है है पर्सनों दिलिंग्स विदाउट लौस अफर 2.4 वर्स इमंज ने साथ रूंज बनाएवे किया है मुने दस पिनका सामना वाम दीन ने चार रूंज बनाएवे छे किनका सामना करते हूँए जहां पर रबड रिक्वाइड रंडेट जो है वो आठके आस पास सेलते हूए उस्त इस अवाइड ब अब 114 बल्के एकीला 14 रहेगा स्कोर दूना कि सिविकेट नुकसान पे इतली एक सुतीन गिने और 134 रूंज के जरूत वाली कमस कालाम बल्कम तु दिलाइव स्टीम तु लाइव स्टीम तु ने वीडियो को कर दिया है लाइक तो थैंक यू सामच 103 दिलिवरी जाएगी 134 रूंज नीडिट विन इसमाच अबर यू बड़ा शॉर्ट लगाना चाहते थे प्लेयर्स कवर्ट की तरफ गें लेगी बले कांदरूनी कनार जाएगी एगेंद गेंद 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 दोस्तों यहां पर लाउंगां मिडॉन की फिल्डर की पास यहां पर लाउ कि अच्छ नहीं मजवाइन का रखा है वेल्कम टुदी लाइस्ट्रीम एक सच दो गिने हैं और 134 रूंज की जो टीम इसमाच को जीते की बड़ नंबर वन पर चली जाएगी बिल्कुल सई सुना आपने जो टीम जीते की वो नंबर वन पर चली जाएगी इमन्स ने साथ रंज बनाएं वेकिया दस किनों का अंग होनी सामना जहां पर रामदीन ने चार रंज बनाएं आट किनों का सामना करते हुए इमन्स जो है वो स्ट्राइक पर रहेंगे मौझूद बॉलर है पॉल बैंक अट्रीन बड़ा शॉट मेंड विगेट की तरफ फाइनली हमें एक लाजवाब किनेक्शन देखने को मिल जाएगा अटारा है स्कोर बिना किस विगेट के नुक्सान ते थी नवर दो रहेंगें के बाद आज कल से बेहतर फील कर रहा है कल जो है वो कुछ ज्यादत कावर थी लेकिन आज जो है वो कम थी वारी क्लोस तो कल लगा हुआ है एक उसके साथ ये गेम टक्राने वाली थी शायद कोई इनाम है स्ट्रम को टक्राने का लेकिन ये गेम जाओ दोस्तों ड्रम से बिलकुल न इन रख रहा पारी क्राउड की उतनी तादाद नहीं जितनी कल थी कल तो एक बहुत यची तादाद में क्राउड आया होता है मैच को इंज्वाय करने के लिए जहां पर रब बॉलर तैयार शाट पीचे गेम बैकपट पर रहा थे वह पंच कर दिया इसके उनको मिड़ों क स्टूर बिना किसे विकेट कुंक सांथ है प्री ओवर्स और दो गिनों का खेलब में यानिके तीन ओवर्स और दो गिनों का खेलब होच का है पूरा तो गिन एक सो तीस रंस की जरूर तो इस ट्रीम इस गूंग टो इन दिस मैच यू कें टेल मी अली खान जो है बो दोस्तो आज कम्माल बॉलिंग करवाई थी थी उन्होंने तीन विट्रों का अपने नाम किया था बहुत इम्दा बॉलिंग करवाई गी उनकी दरसे हम 140 लाइक साइए अपना टारिट पूड़ा करने के लिए 6 वर्स के अंदर 40 रंस बनेगे युक्रिया को खरन और यूर बेस्ट विश इस अठारा है स्कोर बेना किसे रिगट कुंक्सान पर प्रिटी रेगुलर मौड है अब बाकपट पर आते वे स्ट्राश कर देंगे बले बाद इसके इनको डीप पॉइंट के फिल्डर के सरकी उपर से चाओकी के लिए लॉब्ली पीस ओफ प्रिकेट लेंडल सेमन्स इस इनको स्लैश करेंगे जोरदार अंदा से और बेई देगी के इनको चौकी के लिए बाद रिलांग के बाए टीके आर की टीम जीतेगी अच्छ छले पता चल जाएगा हाँ वैसे इतना मुश्किल नहीं है यह 99 गिने और 126 रंस हैं टीके आर की टीम जीत सकती है 22 फर दलास अपन आफ्टर 3.3 ओवर सत्तर परसंट टीम टीके आर के जीतने के चांसे से हैं और और वाइस स्कूर बिना के सवेगे इंकसान पर राइट आम ओबर विकेट ये गेम जाकर टक्राएगी पैट से अपील हो सकती है लबी ड़्यो की लेकिन ये गेम बले का अंदरूनी के नारा लेने के बाद आट से इस वज़ज़से नोट आउट का ही सिगनल दिया जाएग वाइस स्कूर बिना के सवेगे इंकसान पर राइस पर सूट अपने सिंगल ले लिंगे ये प्लिया ये रहा है स्कूर बिना के से विकेट के निकसान पर रिसी भी एक मेडियम पेस बालर की जब गेंद बैसमान तक पहुंचती है दोस्तो तो उसकी पेस सौ के आसपास हो जाती है सो किलो मेंटर पर और की अलकासा डिफेंसिव शॉट लेक साइट की तरफ इंगल मिल जाएगी हमें अलब बैसमान पर इसकेम के ओपर 24 स्कूर बिना के से विकेट नुकसान पर तीन अवर्द और पांच गिनो का खेल अब भोचका है पुरा जहां पर सिमंस ने 15 रंज बनाए हुए है यासम ने 14 गिनो का सामना रामदीन ने 5 रंज बनाए है नो गि को खेल चुके हैं जो कि इसके बाद आएंगे बल्ले बादी करने के लिए लेकिन फिलहाल ये दोनों बैसमें कमाल क्रिकेट खेलते हुए स्मैश कर दिया है और गेन गौली की स्पीट की मानित निकलते हुए जाएगी बल्ले से एक और चौके के लिए बांट प्री लाइन किसी बीटी फ्रेंटी मैच के अंदर पांच अबर दूसरी इनिक्स के अंदर होने होते हैं मैच का रिजर्ट देने के लिए एक ही चीज को बार बार रिपीट ना करें इस वकर टाइम डो टाइम आउट देने का मूड नहीं है तो अक्षे बाद चीट के सिल्ट ले को आप जारी रखिए सिमन्स ओन 19 ही फेस 12 15 डिलिवरीज रामदीन ने पांच रंज बनाएं में नोगेनों का खिया साम लंडल सिमन्स सीपील क्रिकेट के अंदर सबसे ज्यादा रंज बनाने वाले प्लेयर हैं दोस्तों अबिस सो चॉबिस चॉबिस गेल नंबर दो पर हैं अंसन्चाल्स 272 रंजो फ़लाड इक्षो जो है वह फचास बंज इंथने बना रखें अ-र्यमार्योश शोफट्ड ने आज कम्माल किया टीम जमेका तलावाज की तरसे हैं यमार्योश भलाज कि टीम हार रही थी पिछले मैंच को लेकिन रिमार्योश शाफटर ने इस एक अपने टीम के स्कोर को 142 तक पहुंचाया और उसके बाद उन्होंने जो है वो दोस्तों तीन मिक्ट्रों को भी अपने नाम किया कि मार्यो श्याफ़ड पीछने मैंच यह मैं अफ दिम्याच अपने जो है वो दोस्तों 6.7 की अश्याफ का चलते वे क्रण पर रन रेट जब करिक्वार्ड रुड़ाइट साड़ साथ का है दोस्तों बोलते वे लेट सीविक्ट गिरती है या नहीं गिरती जहां पर सके उल किया तो वहांगों साथ भस निकाल देख साइग की तरफ इस इंगल जो है वो लिया जाएगा और सिंगल के साथ अब स्कॉर हो जाएगा आम तीस विदांखे से विगट के नुक्सान थे चार अवर दो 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 दोने के बाद नसीम शाह जो है वो आपको बता दू कि यहां पर एक अवर करवाने के बाद प्रकाइब विदांखे से विदांखे साथ हम स्कॉर रहेगा इस दिना कि से विगट के नुक्सान थे थिए 30 without loss after 4.3 overs Middle phase जवर दोस्तों इस मुकादल का चलते हैं वो बहुत की जबरदस्ति नार्स Warriors scoring rate by phase की बात की जाए तो power play के अंदर 6 के run rate के साथ की टीम आगे बढ़ती है middle over के अंदर 7 के run rate और लास्ट ओवर्स के अंदर इंकी तरह से जहर वल्यवाजी काफी तेज की जाती है शॉट्वीचे गेंद कर देंगे लीव मतलब खेलने चाहते थे लेकिन रहेंगे ना लावास की तो वो मतलब आउट हो चाहें साधी साथ रंस पावर प्ले के इंदर बना थे लाफ्टाम ऑपर दवेके ट्रेक्स के लिए गेंद निकाल दिया है बलकि मैं खुदी कर देता हूँ और सॉलबा थे लाफ्टाम जहां पर रब चार अवर्ज और पांच के लिए होच के लाइगा इस फूर पर है रामदी नाट पर है यहां पर यह गेंद के उपर हुई है बड़ी अपील कॉट बिहाइंड की नॉट आउट का सिग्मल दिया जाएगा उपायर के तरह से बड़ी से स्कोड बिना किसे वगर के नुक्सान पे पांच का खेल भोच का है पूरा और पंद्रा वर्स का खेल जाएगा दोस्तों होना है अभी मजीब बाकी रजेश भाई हमार साथ मोज़े जो बोलते हुए के स्के एंपी की तीम इस मैंच को जी तिकी लेक्ष्टी बिल्या और सिटीम जीती है स्मैच जो है वो बॉलिंग करवाने के लिए नहीं आएंगे लेकिन नसीम शा के साथ बाद बाचीत करते हुए क्योंकि नसीम शाह आज जो है वो दोस्तो एक यंग अगें बाव है आप दिन्ने आट रंद बनाएंगे और रखिया चौल अगर सामें हो जाएंगे हो जाएंगे को कर लेंगे अपने नाम अलाओ कैट्स नियुक्त खीया अपने नाम अब होताओ लॉट ऑड़ा चैट्स लासे त्छा भाई फ़ाव मैं आलन किया ही जबर दसक्षा की आरप्स छुपर्माइन दिनका नाम में दस्टा फैन्छ जबाब का इस थाम लेगें वाट अकैट्स आउट्स्टेंडिंग बहुत ही जबर्दस किसम का यह कैट्स पिशली पिश्ली की तरफ दोड़ते हुए इसकी उनको कैच करेंगे एक हाथ के साथ उनकी तरफ से किया जाए गया 371 पे स्ट्रक हुए नहीं अभी 384 हो गया वाट अकैट्स जितनी तरफ खेला था मुझे यकीन नहीं आ रहा कि यह कैट्स कैसे हुआ बरहल हो गया दोस्तों यहां पर कैट्स स्कोर रहेगा 32 के नुकसां की टीम पहली विकट कर चुगी है टीक यार्ट के फैंट कैसा फील कर है अब कर दावर्द और पांच किनों का खेल होना है अभी मजीद बाकी आउट हो जाएंगे प्लेयर राम दिनेश अभी भी है लेकिन लेंडल सिमंस आउट हो जाएंगे कॉलम नरो जो हैं वह दोस्ताब बलेबादी करने के लिए आज कि एक हाथ के साथ बिल्कुल जमीन से गेन को उठा लिया पीछे की तरफ दौरते हो तुके वैसे आम हलात में लाइक अगर गली की डिकट चल रही हो ना तो इस किसम के कैच पकड़े जाए ना तो फिर होता कुछ यूँ है कि इनको कहा जाता है कि तुका लगाएं यहां पर अपनी डिरेक्शन को चेंज करते हुए सिंगल हैंडर ली गेन को पीछे की तरफ दौरते हुए यहां है क्या जहां पर नसीम शा अपने अपर के लिगेन लेकर आएंगे स्लोरन जेगेन राम दिन इस गेन को खेल दिन पॉइंट की तर रॉन आउट होने का फट्रा हो सकता था लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि फैर्बियन एलंगेन को विप्टो में मारने में रहेंगे नाकाम जहां पर रब श्कूर के नुक्सान पी पांच अवर दो गिनों के बाद ऐसा मतलब कैसा और बसा मुझी बताएं जो रहा है कि आप बात करें तो दोस्तों एक फिल्डर डीप पॉइंट पर रहें और एक फिल्डर जो है वो बैकवर्ड स्कूर लैकी पॉजिशन पर बाउंडरी नाइन पर मोजू दें तो यह दो फिल्डर इस वगत बांड प्री लाइन पर मोजू ने इसके इलावा सारे के सारे फिल्डर जो हैं सर्कल के अंदर है क्योंके पावर प्ले चल रहा है और कॉलर मुंडो जो है वो नसीम शा के एक लिगेंग का करेंगे सान पांच अवर दोगे नहीं होच की है इस त्री गेंद रहेगी दोस्तों यहां पर बॉलर से बाचीत करते हुए कप्तान डीजे ब्रावो डीजे ब्रावो जो इतनी मिहनत नहीं कर रहें मतलब इतनी बॉलिंग नहीं को कर वारे क्योंके यहां पर अब अगली जो अगले आए है दोस्तों और आकर उन्होंने आखों में आखों से आखे चार की हैं वा नसीम शा नसीम शा जोनाव दोस्तों बहुत ही जो शीले बॉलर लगते हैं और जब भी इनको विकेट नहीं मिल रही होती तो सीधा जाकर बॉलर की आखों में आखे डाल लेते हैं हाँ भी बत पहुंच चुकी गिवन में आपको बता देता हूं गाइस सभी फाइनल के अंदर रभ एक्यार के टीम, पाट्रियोट के टीम, ग्याना मजदून वारियर्स के टीम, और टीम सैंट लुसिया किंग्स पहुंच चुकी, अफ्सलोर रवंज अगेन, इसके इन को कर दिया, डिफ नसीम जो और तो वाला नाम होते हैं नसीम वाला, जो है वो दोस्तों, सीपील के अंदर बहुत ही जबरदस्ट किसम के कैच्छ देते रहे हैं, और इस दफा फिर से एक बहुत ही अंदा कैच्छ उन की तुर से लिया गया, गया, 37 स्कोर एक नुक्साम पे 5 अवर ज़र, 5 ग लेकर आएंगे, बाकफट पर रतवे कट कर दिया, इसकी उन को डीप पॉइंट की तरफ फिल्डर, बांट प्री लाइन पर मोज़ी देर, ओकिंग वे इसकीन, 34 पर दला सफोन विकेट, नसीम शाह, वर्सिज कॉलम मंदरो, छोटा सा मुकादला हमें, तिल्हाल होते हुए नसीम शाह को एक अवर और दिया जाए, जाना समी फाइनल कल शाम साथ बजे है भाही, जाना समी बजे आपके साथ लाइब आ जाएंगे पहले समी फाइनल के लिए, बलके 6-10 पर आ जाएंगे लाइब, 3300 स्कोर एक नुक्सान पर पांच आवर दो और पांच कुनों का खे तो दोस्ता है तुमारी एस, पके टीम हार एक किसकी भैी, किसकी एस, के एन, पके टीम, बीर आउट, कौन आउट, बीर कौन आउट, यहार कौन आए बताए, 400 लाइक होने में, 10 लाइक की है, हमें में में लीजी जरूरःती, नहीं किया हुआ तो जल्से वीडियो को लाइ की वक्त होगा दूसरा तो दोस्तों इन फाइनल कल को खेले जाएंगे जहां पर फर्स तो यानि के वेडनस दे वाले दिन शाम साथ बजे फाइनल मुकाब ना जो है वो दोस्तों खेला जाएगा नसीम शाह की पेस 142 वाव इस नाच की जो है वो दोस्तों तेज तरीन बॉलिंग अब तक नसीम शाह ने 142 की पेस के साथ करवा रखिये तीरियस पेस शो करते हुए बालिंग में तब दिली के जाएगी वाद अहमद के लिए लाए जाएगा फिन बॉलर वाद अहमद जो है वह दोस्तों गेन बाजी करने के लिए अब आज जाएंगे वाद एमद की अगेंड अची गेंड गुगले गेंड टपा लेने के बाद बाहर की तरफ निकलेगी अगेंड और अलेके आउटसाइड एच को मिक्स करते वे जाएगी अगेंड दिकट कीपर की दस्ताना लवली पीस ओव बालिंग बज जाएंगे दोस्तों ये प्लेयर वाद एहमद की इंद को जो है वो गैप में खेलने चाहते थे यहां पर एक दवाद फेर बालर रहेंगे ता यार इस तवर के ली गेंड इस गेंड को स्ट्राश कर दिया है कवर्स की तरफ एक्ट्रा कवर की पर जो फिल्डर माजूद है वो रोकिंगे स्केंड को अंतिसा स्कोर एक की नुक्सान पे छे वर्द और दो गिनों का खेल भोज काया पुरा फवाद एहमद अच्छा बॉलर है जिबिलकुल लेकिन अब देखने है कि कैसी बॉलिंग रहती है फवाद एहमद की जहां पर एक दवा फेर रहा लेगें बीट बीट हो जाएंगे प्लेयर लवली पीस ओफ बॉलिंग तीन दफा तीन गिने करवाई गी और तीनों की तीनों गिने लाज जवाब करवाई गी है जहां पर रब सब्सक्राइब कर दोस्तों 23 डॉट डिलिवरी सोच की है 49 में जो है वह दोस्तों 23 डॉट डिलिवरी अल्रेड़ी हो गई है रामदील ने नोर रंद बना रखे मन रोन एक रंद बना रखे है जहां पर रब ववाद हमारे एक दवा फिर से तयारी सब्सक्राइब की चौथी गें अन्नादर गुड डिलिवरी गेंट अल्की सिवाइर की तरफ निकले गेंगें इसके इन को बैस्मन ने खेल दिया है जहां पर रब एक दो फेर लिगेंद इसके इनको स्मैश कर दिया है लॉंग आप करी जने सिंगल लेने का रहे का मौका अब फाइनल के अंदर अल्डेडी जो है वा दोस्तों यह टीम गाच के टीम टीम पैट्रिवार्स लेकिन अब यह चीज है कि जो टीम जीतेगी उसके पास एक बड़ा मौका होगा कि वो नंबर वन पर चली जाए और स्काम का लपेर नंबर चार वाली टीम के साथ होगा तो यह चीज जो है वोई स्वागत विंटर पॉल भाई विंटर पॉल इस नाच्च आ थिंक टीक्या थे आर प्लेंग नाइस क्रिकेट 79 दिलिवरी एंड दीनीड 12 रंस उन संवंटी एंट तरफ एक दबाद फेर गुद लीगेंट पा लेने के बाद हलकी से अंदर की तरफ आएगी यह गेंट बैस्वन इस निस निकेल देंगे लिक साइट की तरफ कि 37 स्कोर एक के नुकसान पिए 7 वर्स का खेलब भोज का है पूरा कि 37 मुकाबदा है दोस्तों यह CPL का जिससे हम बोल सकते हैं कि बहुत ही जबरदस अंदा से आगे बड़ते हैं आखरी लीग मैंच है यह CPL का कर दोस्तों नहीं 500 नहीं 400 लाइक स्पूरे होने के लिए खो करें लगता है आपको काफी नहीं दा गई अब भी जो है वह 400 को 500 बना रहे हैं हमारे वाली सिच्वेशन बन गई ही ना आपकी से यह क्याम आपको बताता है मुहामद आमिर की टीम जिसे आप बोलते हैं आद्र वर्सीन की टीम की भाए रही रोच किया गाई मतलब के पिम बार्बोह जो है वो यहां पर जमेका तालावाज यह दोनों टीम टूनामिंट से अब बाहर रोच के तर इतना स्लो क्यों खेल रहे हैं और अब इतना स्लो क्यों खेल रहे हैं यह बात देखने लाइक होगी क्योंकि वो शायद मैच को इंटरसी मनाना चाहते हैं तर इतना स्लो क्योंकि विडियो को लाइक कर दिया दिल से शुग्रेश पिछले मैच के आखरी दो गिनों की उपर इन्होंने दो विट्रो को अपने नाम किया था जहां पर अब देखने हैं विकेट ले पाएंगे और नहीं ले पाएंगे कर दिया इस के इनको लॉंगन के रिजिन में उना पटेल बोलते हुए के पिछ स्लो हो गए यह नहीं पिछ इतनी भी स्लो होनी है बस यह के बैसमन जो है वो अपना टाइम ले रहे हैं इस मैच को जो है वो लास्ट आवर्ट के अंदर लेकर जाने की वो कोशिश में वार्यर्थ के खिलाव पिछले साल जो है वो जो शानी सिल्वा ने एक हाफ सांट्री मारी थी और इस जो है वो कह लीजिए के मैच के अंदर उन्हें फिर से लगाई है फिफ्टी आपको क्या लगता है सीपील के मैच इस फिक्स होते हैं नहीं बाई मुझे क्यू लगेगा सिंगल के साथ अबर तीस हो जाएगा स्कोर एक नुकसान पे साथ अबर जौर दो गिनों के बाद के टीम आउट हुई है नहीं भाई दो टीमें जो है वो आउट वोच के इन जिनको होना है अब अब आउट का शांस मिस करते हुए यहां पर जिनका नाम है रदर फोर्ट 49 स्कोर एक नुकसान पे साथ अबर दो तीन गिनों का के लब भोच कहा है पूरा एक आर्के टीम जीतेगी पोड़ी स्लोग खेल रहे लेकिन ये कि जीतनी का इनकी जाद जित्वाएगा लेक्सी के रामदीन जित्वा पाएंगे या फिर नहीं जित्वा पाएंगे आम हलात के अंदर रहो होता कुछ यू है कि यह मैच 15 मिनर के बाद मतलब खतम हो जाता है लेकिन अभी तक कि यह मैच चल रहा है गाइस साथ अवर्द और तीन दिनों के बाद अगला मुकाबला समी फाइनल होगा और वो मैच अप कल शाम साथ मजे खिला जाएगा समी फाइनल पर अभी खेल देंगे बाट स्वैनिस गेन को फाइनल लग की तरफ क्याप में है गेंड और बांट प्री लाइन के बाहर जाएगी य जो है वो हमें देखने को मिलेगा चौका दस गिनों के उपर साथ बना रखें जहां पर एक दवा फेर बालर रहेंगे तयार हवाँ में खेल दिया इस गेंड को और ये गेंड दो फेल्डर्स के दर में जाकर गिरेगी नो बोल का सिगनल दिया जाएगा अंपायर के तरह से नो बोल एंड फ्री हिट इतनी खुशी में जल्दी से लाइफ इस ही खुशी में किस खुशी में किस खुशी में है आत अबर जो चांगे ने हो चुकी है गाईज जहां 45 स्टोरे के नुकसान पे बड़ा शौक खेलना चाहते थे पर गेंड ने जो है वो दोस्तों दिया बल्ले का उपरी किनारा हवा में रही ये गेंड और जाएगी ये गेंड लोंगन के रिजन दिनेश रांदीन ने बार रंज बना रहे हैं इसमिल का किया सामना जी ता कितनी बांडरी इस नहीं लगी और बांडरी लग जाएगी इंके बले से पहला चौका दे मारा है मिदा भाता बात स्माश करते हुए प्लेर इसके उन को बेज देंगे बांडरी लाइन के बाहर चाओकी के लिए 49 पर द लास प्र वन लेकले द आफर 7.5 बश्वाइब अच्छा चाओकी की खुशी ने एक टीफल निट वाइट वाइट चाथ हम गागा ची गेंड अपील हुई है अबडा दीव की नॉर्टाव का सिग्नल भाहर की तरफ की तरफ नहीं और हैं आठ आप अद नहीं चासान जाथ एक वुक्सांटी रच एक रिएक रार के साथ ये टीमा के वरते हो फिलहाद है सिर्फेंध इंदर भी मझी बागने सब्सक्राइब आप भी लाइक वर सब्सक्राइब करें मैं भी करू मैं वैसे कैसे कर सकता हूं पूरा जिन को बोल रहा हूं वो तो कर नी रहे तो मैंने का करना है तो भी फैदा में रहा है गेंट पर रहा तो भी फैसे के साथ पचास हो जाएगा स्कूर रामदीन ने सूला रंज ने का किया उने सामा इतना स्लो खेल रामदीन नहीं आइस्ता इस्ता वो अपनी स्ट्राइक को मेरा यमानना है कि इप्रूफ करेंगे आइस्ता इस्ता जो है वो आगे बढ़ेंगे जहां पर रगली गेंट को डाम दा ग्रांड खेल दिया लॉंग वन की तरफ एक और सिंगल देने का रहेगा मौ दो इट का इंजन है तो कि अगाडी के इंजन को आप सभी फ्यूल देंगे तो यह अच्छी चीज रहेगे ना तब ही चलेगे ना अगर विद्ट फ्यूल जाया जाएगा अच्छा से उसकी सर्विस की जाएगी तो हमारी सर्विस लाइक और कि सब्सक्राइब ही बीग अ सब्सक्राइब एक निकसान ते आठ अबर जोरे तीन किनों का केलब होच काया पूरा अबर जाएंगे प्लेयर जी हाँ जबर्दस गेम राम दीन इस गेम को लेक साइड की तरफ खेलने की कोशिश में रहेंगे नाकाम और टीम जो है बदोस्तों पैट्रिवार्स अभी भी स्माच के अंदर है बाकी वेक्ट्रू फोर खौबाद इस गेम को सीधी रहे जाएगी की अगें फ्लाइट गेम थी और आउट हो जाएंगे दोस्तों यहां पर प्लेयर जिनका नाम है अदनेश रामदीन दूस्त्री विगट गिरते हुए टीम टीक्यार की रून रेट इनका काफी लो एंड स्लो चलते हुए दोस्तों सट सटकी ने चाद में रून्स की जरूर है नाइस पीस ओ बॉलिंग नाइस पीस ओ बॉलिंग यहां पर अवाद की तरफ से चार रूंज देखर एक विगट अपने नाम कर रखा है एक अवर और पांच को जबाद ऐसे क्यों आउट हो रहे हैं बस अच्छा है ना मैच इंट्रसिंग होगा आखरी अवर्च के मज़ेवादा मैच बने गए गए बामन दो के नुकसाम पर तीम स्कोर 52 अंद्रो नौ पर मौझूद है डियम ब्रावो आ जाएंगे दोस्तों फीजे ब्रावो के भाई साहब जो हैं वो हो अब बल्ले बालती करने के लिए आ जाएंगे यहां ब्रावो अभी हसन बोलते वोए पांच के यूएस री आ गया क्या भाई 52 है स्कोर दो के नुकसान पर आठ वर दो और पांच के लोगा के लब होच का है पूरा तुनिन नारायन जी हां दोस्तों अब बैठे हुए हैं आज का यह वाला मैच ने खेल रे सुनिन नारायन मंदरों ने नौरंज बनाए हुए हैं और किया अधनी 14 गिनों का सामना डियम ब्रावो नहीं को इरन नहीं बनाया और किसी विजियन का सामना नहीं किया हुआ विकी मलिक है हमार साथ मौझूद हेलो एंड वेल्कम तो दी लाइव स्ट्रीम में भी विल्डिंग की बात कर लेतें लॉंग ओन मिड्विकेट बैकवर्ट स्कूर्ड लेंगे एक्ष्वा कवर की पॉजिशन पर फिल्डर बांट्री लाइन पर मौझूद लव लेड़े पर फववाद की तरस से टपा लेने के बाद बिल्कुल सीगी रह जाएगी अगें दौर जाएगी अगें दिकेट कीपर की दस्तान में लीप किया बैस्वने नहीं कहा भी तो आपको 400 प्लस लाइक का फ्यूल मिला है यह सुबोस्ते मिल रहा है तो आइस्ता इस्ता मिल रह लेकर टाइम की फुल हो जाए लेकर साथ साथ खतम भी तो हो रहा है ना फ्यूल यह भी तो अंदाला करें ना हुवे की मलिक ने हमें कर लिया है ज्वाइन श्यक्री आप सभी का और विकी मलिका अब बैटिंग श्रेल कम करन फुला टीम साइफर इसरो दान एकिल हुसान ज अब रंडन टेलर जिनका पालुक जंबाब्य से है दोस्तों रिटायर हो जाएंगे इंटरनाश्टल क्रिकट से वाइंगे तयार दी गेंद और बोल्ड कर दिया है वाउ वाँ वाट अडिलिवरी जागी सार जोन है वो दोस्तों को करेंगे अपने नाम बोल्ड कर दिया है दोस्तों यहां पर कॉलन मन्रो को उन्होंने गोड मॉर्निंग एंड अस्तलाम वालेकम अस्तलाम गोपाल चौदरी आपका देखो वह 417 हो गए हैं नहीं बहुत चार्सों बीस हो गए हैं मैंने अभी अभी किया है शुक्री आपका गवपाल चौदरी थैंक यू फॉर यूर विजर है जागी सार ने बोल्ड कर दिया कॉलन मन्रो को जहां पर रब बावन है स्कूर तीन के नुकसां पे नो अवर जो रेगिन का खेल होच कैप कुट तो दोस्तों एक बड़ी विगट गिरते हुए बावन है स्कूर तीन के नुकसां पे डारम ब्रावो का आप साथ देने के लिए देखने कौन से प्लेर आएंगे कि पील के यह आखरी लीग मैच है और इसके बाद सीपील के अंदर जो है वह दोस्तों खेले जाएंगे यानिके दो समीफानी और एक फाइनल मकाब्र निला और पीला हमें 19 सेप्टम्बर को खेलते हुए दिखाई रगा निला और पीला सबजगे आप मैं किसकी बात कर रहा हम निला पीला बून-बून से लोग कोशिश कर रहे हैं जी बिलकुल ऐसा ही है आइसा आइसा जो है वह आगे लेकर बढ़ने है अब देखिए 400 सपाइस हो गए दिल से शुक्रिया आपका match is going to be interesting one जहां पर बावन है स्कोर्ट लिंग के नुकसान ते नो ओवर जोर एक गेन का खेल होच कहा है पूरा interesting चीज़ आपको बताओं कि इतना लंबा लाइव हम अभी तक नहीं रहे हैं दोस्तों जितना लंबा लाइव अब हम रहा रहे हैं like कल शाम हम आये थे 5.45 फे लाइव आये थे 5.45 फे लगबग लगाता आ रही हैं वीच में थोड़ी थोड़ी ब्रेक आई है शायद जब इनिंग्स ब्रेक आती हो तो ये वो पांच 45 से आये हैं लाइव और अब जो हैं वो बारा वारा और आप 45 साथ उन्ता चोदा गिंटे होच के हैं और अभी भी ये मैच बचा हुआ है तो एल गिंटा मुझीब लगा लिए फंद्रा वावन है स्पूर्टीन के नुक्सान ते नौ और जो रेगिन का के लब होच जहां पर अगर हम पुइंसरोम को देख लेदे जो सतो तो ओम Means को ऊशल गदे तमापको साथ ज्हां पर पर नबर तीन की टीम को टीम टीकर know टार पर हें टीम स dream? लूज किए झार व टीम जिन Vergna CAP लिन वी शेयानि लेशन हो आधार التर. चाहन लेशन में वह लिधा लई खाद्विन, उक्याव नहां पर पर तांने कि युद लो सुन कि दोऄगे गोपाल भाई ये तंग कर थी बावन है स्कोर तीन के नुक्सान थे नौ वर्ज और एगिन के वाद यहां पादर रहा ओ लवली हिट कैरन पॉलाड ने आते ही लगा दिया एक बहुत ये बड़ा बेहतरीन चक्का अठावन है स्कोर तीन के नुक्सान थे नौ वर्ज और दो गिनों का खेल भोज किया पूरा वलाड ने थे रंद बनाए वह एक इनका किया है सामना आते ही बेहतरीन चका प्रैशर रिलीजिंग शॉट दो फिल्डर को स्लिपर रखा गया था लेकिन कांटर अठाट किया है KP ने और दे मारा है चका बहुत आराम से खेलते है KP जैसे चक्के लगाना उनकी बच्पन की होबी हो बेर इतनकुल आराम से इसके इनको कनेक्ट किया कि आवन है स्कोर तीन के नुक्सान के नौ वर्ज और दो गिनों का खेल भोज काया पुरा सद्धियने और नवे रंज जहाओ टीम की क्यार कुछ चाहिए सद्धियनों के उपर नवे रंज नहीं यहां पर आपने क्या तंग करना हों मतलब एट्स और जब चलने तरिपन पाट्रियोर्स जबके 47 परसेंट जहाओ टीम इंग्स के जितने के चांस सेंट सो लेट से वट हैपन्स यहां पर नौबर जो दो गिने होच के अठाबन है स्कोर तीन के नुक्सान पर पॉलाड ने चेरंद बनाए हुए एक गिन का क्याव नहीं सामना पहली गिन के उपर चका ने मारा हुए जहाँ पर क्यारन पॉलाड हिट कर देंगे इसके इनको एक और चक्के के लिए तिक्टिंग फॉर्म में दिखाई दे रहे हमें के पी जिन हमने दो गिनों के उपर लगा दिये हैं दो चक्के पाड़ी टाइम जी हाँ दोस्तों तुबस्तूरत हिट है मिड विकेट के रीजन में जाएगी एगें छे रूम्स के लिए बांडरी लाइन के बार दिपक चान्द दीपक चान्द अलो गुड बॉर्णिंग वासी बाई अलों वेलकम के लाइस्ट्रीम दिपक चान्द कौन है दिपक रमोला तो हमने चुना हुआ था गेंद को सैनिटाइज किया जाएगा जी हाँ दोस्तों दो गिनों के उपर दो चक्के एपी की तरफ से कि अंदर ये दोनों टीम तो नहीं आपस में टक्राएंगी तो अब देखते हैं कि जिस टीम के साथ इनका मकादा होगा वो इन से क्यासी खेलेगी 440 लाइक्स हो चुके हैं गाई थैंक्यू सो मच पर लाइक निग वीडियो एंड़ सब्सक्राइब कर चान्द आपके जी खोकर एंड़ सी यू अगें तो रियो बीज़श है दो चक्के लग चुके हैं पहली गेंड के उपर विकेट गिरी अग्ली दो गिनों के उपर दो चक्के लगे जान रस जागी साथ जहां हो दोस्तों थोड़े महंगे साबित होते हुए जहां पर अपने अवर मैंने में इस वासिफली ब्रो गुड मॉर्लिंग सर क्या सियंताज मुहमन बिल्कुल ठीक लाक आपके दोहां से इस तवर के लिए गेंद एक तबाप फिर बड़ा शॉट लगाना चाहते थे के पी लेकिन इस तफ़ाई गेंद इतने अच्छे से उनके बले के उन्दर नहीं आई जाएगी एगें लॉंग उनके रीजिन सिंगल लेने करेगा मौका जहां पर रब पांसट हो जाएगा स् पूरा नाम है अरे वहाँ अपना नाम तब्दील कर लिया आपने गुड़्ड है वही गुड़्ड है वहाज कर दी वही मौका तो दोस्तों 65 स्कोर 3 के नुकसान पे वह लाट के पास इतना पावर है के छे मारने में कुछ करने ही नहीं पड़ता है जिब बहुत ही आराम से वह चका मारते हैं लिगें गुड़ लंकी अगें दिसकें को बैर स्वन ने फ्रंट फूट पर आकर रोग दिया हैं अलब खेल दिया इस गें को वापिस बॉलर के पास डॉट डिलिवरी रहेगी अगें दौर रेसली के साथ अब स्कोर रहेगा पैंसर तीन की नुकसान पे नो उबर्स और पांट की ने हुचकें पूरी अन्ना तर लवली डिलिवरी दिस टाइम ये गेम जो हो दोस्तो बले के आउटसाइड एच को मिस करेगी दस के बाद स्कोर रहेगा पैंसर तीन की नुकसान पे और दस ये उवर्स का खेल जो हो यहां पर अभी होना है मजीद पाकिसान का मैच दीपक भाई दीपक रमोला पाकिस्तान का जो मुटाबला है वो खेला जाएगा अब आपको बताता चलू तो 17 सेप्टमबर को 17 सेप्टमबर को पाकिस्तान का पहला बंडे मैक्स टिंग न्यूजी लैंड के खिला जाएगा गयाना मैजन मौरियर्ज दर के टीम आसगाइब ásटीकर ने बस एंड प्रेट्रीष के टीन कालिफाई कर चुकी हैं गारास सेप्टमबर की टीम पाकिस्तान का अब होतों है मज़ीद बाकियों राहुल वर्मा भाई ने हमें कर लिया ज्वाइंग बाद दो शुक्या चार लाक्स है ये साढ़े चार सो लाक्स पुरे करने के लिए और ये गेन गुगली गेन एक्ट्रम को मिस्ट करते वे जाएगी विकेट कीपर के लिकेट कीपर के जो दोस्तों तस्तानों में वाइड बॉल का सिग्मल दिया जाएगा अमपार के तरफ से और अब पॉलार्ड आफ स्ट्राइक हो जाएंगे तो देखते हैं कि अब तो है वो फवाद एहमद कैसी बॉलिंग करवा पाएंगे इन को जहाँ एक दबाद फिर फवाद है तयार अपने अमर के लिगेंद लेकर अमी गेंद ओम दागेंद बंदे के एच को मिस्ट करेगी ये गेंद और जाए कि दोस्तों ये गेंद विकेट कीपर के दस्तान अब दो हफीस वाली क्या कंटरवर्सिया आ रही है भाई देखो क्या बनता है मौहमद अफीस के बारे में यही कहा जा रहा है कि उनको जहें वो कुछ दिर पहले बला लिया गया पहले उनको कहा जा रहा था कि आप सी करीबी मामला था यह बहुत बड़ा मौका यह लेकिन यहां पर बच जाएंगे यहां पर रॉन आउट होते हुए नॉन स्ट्राइकर रैंक की तरफ रॉन आउट होते हुए बाल बाल बचलिए मेरे हिसाब से गोपाल चौधरी भाई अब उनका आखरी टूर्नामेंट है द कहीना कहीनी बल्के रहेगा ही रहेगा क्योंकि एक्स्ट्रीएंस की तो पहली आपको पताए कमी है लोपाल भाई दो चक्के अब तक क्यारंट पॉलाड में लगा रखे हैं और बहुत ही सीरियस मॉड में दिखाई दे रहे हैं सोगत खेपी और दोस्तों फाइनली जो है वो पाइसतो डॉलर मिल गए है भूत को जो कि कल पर सो से ग्राउंड के अंदर आया हुआ था एक बहुत ही जबर्दस किसम का फैन बनके तो मेरी मुझे दिली खुशी हुई इस बंदे को देकर यार लगातार यह गैट अप करके बैठा हुआ था इस सीज का लेकिन अब जो है वो इसको फाइनली फाइनली जो है वो दोस्तों इनाम मिल गया है तो दैट सम गूड निय अब ड्रूग इंड और अब नाम आप ज़ी आप इनली के लिए जोगा तरफ से बाइनली बार बार नियुक गैसान अपय गोगली गैन तैट नियुका एनग अवजा ज़्यादा ही तरफ से निचए अचनल धी तरफ से चनल लिए जाए ज़ुका एनली। लेगे इनको हलके आतों के साथ बैट्समन मोर देगा मिडविकेट के डी जोने सिंगल लेने करेगा मौका आप दोस्टरे के लिए लोटना चाहते थे बलेवास और दोस्टरे के लिए भी वापिस आ जाएंगे थ्रो जो है वो थोड़ी लेट नहीं काफी ज़दा लेट होग गाल चौहतर तर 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 नुक्सान है जो लाइक दी विडियो और प्वाइब कर दिए बहुत ही कम दोस्ट वीडियो के लाइक अटवा सब्सक्राइब करें आज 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 हमारा टार्गेट है और यह टार्गेट आपको करना है जल्द जल्पूरा आ ज्मक्र दिए गा पॉलाड अगर आउट हो जाते हैं दोस्तों तो मेरे हिसार से इतना असान नहीं होगा टीम टीकर के लिए समाच के जिर जाएंगे अगर लंबी दिन खेलेंगे तो टीम जीर जाएंगे और अब बॉलिंग में शायद तब्दील की जाएगी पॉल वैंकर रेंग को बॉलिंग के लिए लाया जाएगा दो वर्स के अंदर उन्हें अठारा रंस दे रखें थोड़े महंगे साबित होते हुए नेक्स बैट्समन कौन आएगा दोस्तका यह सवाल है तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगले बले बाद कौन होंगे जी नहीं दोस्तों यहां पर मुझे यू लगा था आके स्विन बॉलर फास्ट बॉलर से बॉलिंग करवाए जाएगी लेकिन अब तिंज कर दिया आया रादा का प्लाम ने जागी सार ही जो है वो दोस्तों बॉलिंग करवाएंगे रिस्क लेने पर मजबूर कर रहे हैं य जी चांसे बटीस पर्चेंट हैं पिक्यार के जी चांसे आट सेट परसंट हैं जहां पर अब जागी सारा जाएंगे बालिंग लेकर अल्लियाने वाले प्लेयर जो रहेंगे दोस्तों वो रहेंगे टिम साइफर ज़रू अब फील हुसान इनों ही जा रहाना क्रिकट खेलने वाले प्लेयर हैं जागी सार की पहली गें थी और पहली ही गें को बल्लेबाद ने स्मैश कर दिया है क्या ही खुब्सूरत अंदास से हुने गिला है इस गें को एक यार के टीम जीत जाएगी दोस्त का एक एक एना दिपक्चान का गोपाल सौर्टी का दिपक्चान बोलते हुए के यहां पर रिक्वाइट रिक्वाइट जो है वो आठ के आसपास से जिबलकुल अब आठ से भी कम हो गया है कर दोस्तो दो समी फाइनल है और एक फाइनल मुकाबला पोलाड आज मारेगा किस्तीन निन जी बल्कुल आप पता चल जा कि इन चक के लगा लिए अब तक पोलाड ने साथ गिनों के उपर बना लिए उन्हें बाइस रूंस पोलाड को इस बॉलर में अकेला धनंजा दिख रहा है जो बिल्कुल ऐसा है अकेला धनंजा को छे चक के मारे थे शाहिए था ना अब अब आप इस बॉलर के पास एक और डिलिवरी जिसके बाद रहेगा तो रहेगा दोस्तों यहां पर अपर सी थीन के नुकसान थे ग्यार आवर्ड दो गिनों का खेल अब भोच का पूरा यार आवर्ड दो गिनों के बाद ना एक दमा फेर बॉलर है तो यार बड़ा और एक और चका लिख लीजिया यह बीटी पॉलाट अठाइस के स्कोर पर चलेंगे नौ गिनों का किया हुए अनुनिसान माहिर ओज ने हमें कर लिया इज्वाइन बाली कमस पालाम बलकिम टो दिलाइश्ट्रीम अलाम नी मुका कि भाग जाओ यहां से माहिर ओज शर्म होता है बंदे के अंदर कुछ हया होता है एक पांच साल के बाद आपका विजर्ट जो है वह हमें चानल के ओपर देखने को मिलता है कि अलार्ट सत्रा चुको के साथ आगे बढ़ जाएंगे एक और उम्दा शॉट और एक और चौका अक्ष्रा कवर के फिल्डर के बिल्कुल पास से होते वे जाएगी अगेंद बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए चको चौको की बर साथ होते वे दोस्तों नेरली अरणा बॉल पचास गेने और अठावन रंस की जरुड़ दो गेने बचीवीं सवर के अंदर जागी सार्ब्र काफी महंगे साबित हो रहे हैं दोस्तों जहां पर प्लाट का स्ट्राइक रेट तीन सोथ बीस रंस का मुमिनल हक्त ने हमें कर लिया ज्वाइन वलकम साथरी भाई एक दिन पता नहीं कितने लोगों को इसने वो दे दिया हाइड कर दिया प्लाट ने वत इस रंद बनाया कि अदर सकाना डियम ब्राब वह एक पर मोजोने चेक उनका करका साना लंगान लंग ओफ बैकवर्ट स्केर लेग और अली जेकर मिट विकेट पर फिल् दस मिनट के बाद क्या बोलते हैं क्या अपने लाइब स्रिम के अंदर नहीं आना अगर ऐसा बोलते हैं तो फिर अपना आया करें नो प्रॉब्लम इट्स आल राइट अपने लिए मुसीबत ना बनाए एक और चक्का जो है वदोस्तो देखने को मिलेगा हमें जहां पर रबंचास गेने हैं बावन रंज की दुरूरत है आखरी गेन बचिवे ग्यारा गिनों के उपर अर्टीस रंज कैरन पॉलाड अगली दो गिनों के उपर अगर दो चक्क हैं टीम पैट्रियोर्ट केस मैंच तो यतनी के 96 हैं स्कोरती इनके नुकसान पे 345 के स्ट्राइक रेट के साथ ये बलेबाजी करते हैं तेज बलेबाजी हमारा 500 का लाइक टार्गिट भी पूरा होने वाला है जहां पर 26 लाइक्स की हमें जरूरत है टूर्णामिन्ट के अंदर सबसे ज़्यादा चक्के लगा रखे हैं दोस्तो टीम तलावास ने 85 चक्के लेकिन जमेका तलावास की टीम अब टूर्णामिन्ट से बाहर होच के दोस्तो अब वो मजीद को चका नहीं लगा पाएंगे पैट्रियोर्ट की टीम के 81 चक्के हैं इनको 5 चके मजीद लगाने हैं नमबर वन पर जाने के लिए रॉयल्स की टीम के 75 चके वो भी बाहर होच के वारियर्स की टीम के एकटर और किंग्स की टीम के 72 चके आखरी गेंड रहेगी सोवर की दो गिनों की ओपर दो चके अगर लगाते थे कैरन पॉलार्ट तो इनकी 50 हो जाएगी पूरी बड़ा शॉट लगाना चाहते थे कैरन पॉलार्ट गेंड लेगी बलेका अंदरूनी किनारा जाएगी एगें लेक्साइट के रीजन में मिट प्रिकेट के रीजन में फिल्डर रहींगे माँजोद जो रोकिंगे इसके इनको 97 है स्कूर 3 के नुकसान पे 12 वर्ट का खेल भोच का पुरा 8 वर्ट का खेल जाएगा दोस्तों होना है अभी मज़ीद बाद टीके आर के टीम जीट कर नमबर वन पर चली जाएगी ये खली मुहमद ने हमें कर लिया जोईन वेलकम टू दिलाइश्ट्रीम विशाल कुमार भाई जे अजे कुमार भाई हमार साथ है मौजूद गूट प्राय टीके आर बट वी नी टू विन येस बहुत बड़ा ओवर ये इस मैच का सबसे बड़ा ओवर था पिछला और नहीं नहीं वासर भाई बोलते हैं मतलब के बोलते हैं आहीं ये कम अहली गें स्ट्रेट डाम दा ग्राउंड बड़ा शॉर्ट हवा में है गें और एक टाप अलगनी के बाद जाएगी अगें बार्न व्री लाइन के बाहर चौकी के लिए एक और चौका जाएव दोस्तों हमें देखने को मिलिया है तेइस वंजाए पिछले वर के अंदर और रिस सवर की पहली ही गें के उपर चौका लग गया तीरा गिनों के उपर 43 बना लिए गाइस 47 डिलिवरिस के उपर 47 रंस की जरूरत एक दावा पेर कट करने के लिए गये थे बले बास गें लेगी बले का अंदरों नी किनार रन आउट होने का खत्रा हो सकता है लेकिन रन आउट नहीं होंगे 101 है स्कौर तीन के नुकसान पर दूली ये गें थीव औवाद एहमद की बोल्ड होते होते बाल बाल बचेंगे पर अच्छा कोई बात नहीं है स्वाल राइट चिल करिए चिल पर आईगी गेंड खेलना चाहते थे बार्स पर ने स्कौर तीन के नुकसान पर बारावर्ज और तीन का खेल बहुच का है पूरा अच्छा के ने से न्टालिस रंस की जरूरत तैरन पॉलाड अपनी 50 के हैं बिलकुल पास आंदरे रसल ने सीपील की साल की 14 गिनों के उपर 50 लगा रखिये दोस्तों जिनार लेव इसमें 21 गिनों के उपर 50 लगा यूई और अब यारं पॉलाड के पास बड़ा मौका है कि वो 21 गिनों से पहले जो है वो अपनी 50 को पुरा कर ले और इसी के साथ 500 दोस्तों ने कर दिया वीडियो का लाइक दिल से शुक्रिया वाई लोग आपका वीडियो का लाइक एंड़ से उनको सब्सक्राइब करने के लिए अलकासा डिफेंस अफ रॉल लेक साइड की तरफ और ड्रेक्ट फ्रो की ज़रूरत थी ड्रेक्ट फ्रो नहीं हुई नसीम शाह की तरफ से सिंगल लेने करेगा मौकार सिंगल को पुरा कर लेंगे प्लेयर 102 है स्कोर थी इनकी नुकसान पे 45 के ने 46 रंस की जडरूरत अगर ड्रेक्ट फ्रो हो जाती तो यकीनी तोर पर आउट हो जाते कैरन पॉलार्ड लेकिन काफी दूर थी ये गेंद मिट्रो से इसलिए बच जाएंगे प्लेयर और अब स्कोर रहेगा एक सो स्कोर जो हो दोस्तो रहेगा एक सो दो तीन के नुकसान पे बारा ओवर्स और फ्रांस के नुका खेल हो चुका है अब पुरा पचास रंस की पार्टन शिडर चुकी है दोस्तो जहां पर इन दोनों प्लेयर के दरमाना और आउट हो जाएंगे इजे ब्राव अपने भाई को आउट करते हुए फून सफेद हो गए भाई-भाई का दुश्मन जी हा दोस्तो डीजे ब्राव ने किया है कैच बहुत ही जबंदस कैच बढ़ा शॉट खेलने के लिए जाना चाहते थे हवाँ में उचलते हुए डीजे ब्राव ने किया इस तेरा का खेल होज क्या पूरा है कि इस सप्टमबर शाम साथ बज़ के तीस मुनद पर से एसके वर्सिज मुंबाई इंडिया में कि जालिक यने और चालिक स्केटिंटी क्यार को है जरूरत है भाई-भाई का दुश्मन वासे भाई-भाई नहीं नहीं हमने कौन से ऐसा कोई काम किया है इन्होंने तो ऐसा काम कर दिया ना मतलब आउट हो गए है अपने बाई को आउट कर दिया तो इसकी मैं बोल रहा हूं स्कूर हो जाएगा एक सो दो चार के नुकसान ते तेरा वर्थ का खेल भोज का है पुरा साथ वर्थ का खेल होना है मजीद बागी पचास रंस की लग चुकी है ते इस गिनों के उपर इन दोनों प्लेयर्स के दमयान जहां पर रहा हो लाट चावाल इस पर मौजूद है द बॉलिंग के लिए नहीं लाया गया पॉल बैंड मेकरीन जो है में दोस्तों आ जाएगी गेंद बादी के लिए साथ वर्थ का खेल है साथ वर्थ के अंदर होती है बैलिस के नहीं और बैलिस दिनों के उपर हैं च्छालिस टूंस जो इनको चाहिए कि इम साइफर अभी शेक कौन है भाई अभी शेक कुमार नहीं नहीं ऐसा वैसा कोई नहीं है एस समझेंगे मुझे तो अपने ही नुकसान करवाएंगे एक सदो है स्कूर चार तो नुकसान ते लड़की सम्झेगे तेरा वर्थ के लोचकाय पॉरा जहां पर इस सबर की पहली गेंद और करन पॉलाड ने इसके इनको स्मॉक कर दिया है वाँ दूरत हिट जोरदार जोहें वह दोस्तो शॉट मिलेगा चाखा अगले मैच के अंदर नहीं खेलने वाले पॉलवर्थ का विन पॉलाड के बले से निकलाई ये जोरदार समनाटेदार शॉट मिल जाएगा दोस्तों यहां पर चाखा एक सो ते रहीगा स्कोर्ट चार के दुक्सांती तेरा वर्थ और एक इनका खेल भोज कहा पुरा गुलाइम हुसाइम भाई ने हमें कर लिया ज्वाइन वेलकम तो दी लाइश्ट्रीम पापिन को गॉलम के लिए नहीं लाया गया जिबल को 41 गेने और ब्यालिस रंस की दुरूर्द जोनेवर 40 पर चले गए 18 गिनों का करका सामना इस तीजन की तेज सरीन अगर उनको 50 बन शॉट लग ताइग के तरफ सिंगल को करनेगे पूरा दूसरे के लिए भी आना चाहते लेकिन दोनेगी सिंगल ही तालिस गिनों की उपर एक्तालिस के जुरूर लेकिन कैरन पॉलार अगर क्रीज की उपर रहे तो अंगले दो तीन आवर के अंदर ये मैच्छ फिनिश हो जाए एक्सट दो सप्तामन के स्ट्राइक रेट के साथ जो है वो बड़ते होए आगे जहां पर अब एक्सट साथ है स्कोर राक के नुक्सान पिए तीर आवर दो गिनों के बाद कैरन पॉलार की फिप्टी होने वाली है दोस्तों एक रून की जबरते है के पी को अपने कर पाएंगे यहां पर यान कि यहां ग्यारा बज रहे हैं और आपकी आवाज इतनी सही है स्वीट है कि आपकी आवाज ने हमारी नीम उड़ा दी है जस्टस एंट इस बोलते हो अरे भाई मेरा गलाब इस वकर तो बैठा है मेरी आवाज कैसे सही लग रही है आपको जाट विजगे इन इसके इनको बैट्स बन खेल देंगे और साइट की तरफ कवर की पॉजिशन पर फिल्डरता है ना थे हैं वो रोकेंगे इसके इनको इसी के साथ अब एक सथ साथ है स्कोर तार के निकसान पे बाइदवे शुक्रिया आपका होसला उदाई करने के लिए त हमदब का लाइक का बढ़न गी जो है वापको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा 107 फॉर दे लास ओफ फॉर विकेट्स यहां इस तबर की रहेगी यह पांच विगिन राइट आम ओर दो विकेट्ट यह गें दिसकेन को बैट्समन बैक पर पर प्रगते वें पिल देंग जो है वो ज्यादातर दोस्त विल्हाल हमार साथ है महजूद क्योंकि इंडिया के अंदर सीपियल जो है वो लाइब नहीं आ रही मतलब वाईटी के उपर ठीक यार की तरफ से तेज तरीन 50 बनाने के बिलकुल पास एक गेंड क्यूपर अगर 50 बना देते हैं शाट पिच्छे गेंड और यहां पर चौका हो जाएगा ववाद एहमन मौजूद थे दोस्तों बार्मटरी लाइंग पर मिस टाइम किया इस गेंड को उन्होंने और मि के नुक्सान पे चेय वर्थ का खेल होना है अभी मजीद बागी अतिकुर रह्मान भाई हमार साथ हैं वालेकमस्सलाम ठीक भाई अनन्द रथोड बोलते हुए के इतनी देर तक कमेंटरी कैसे होती है तो भाई जब मैच हो जब काम हो तो पता हुआ आपको कोई करना है तो फिर करना पड़ता है आपको इसके इलावा कोई और काम हो तो बन्न चलें फिर ये काम छोड़के वो करना तो बस ऐसे ही ना अपने काम को सीरियस लेना चाहिए और ऐसा ही तो कि एगर काम को सीरियस नी लेंगे तो फिर काम हमें सीरियस लेंगा जी तो दोस्तो 111 है स्कोर 4 के नुकसान पर मुझे यू लग रहा है के मुझे लग रहा है कि यहां पर मुझे ना फ्रार तरीख को पता नियू वापिस बिला लिया गया है सीपियल से सीपियल खेल रही थे आपारा वसीन को 18 तारीह को बिला लिया गया है और मुहम्मद हफीज को जो है बारा तारीक को ही जो है वो वापिस बुला लिया गया जान बूचकर ऐसा जो है वो हरकत की गई यह ताके वो बढ़के और बढ़कर वो यहां पर वर्ल्ड कप से बाहर कलब कहें के मैं नहीं खेल रहा भाई जाओ और मुहम्मद हफीज है विया से शाट फिज जगेन पुल कर दिया इसके इनको मिर्विकेट की तरफ हला कि अगर वो समयदारी का मजारा करें तो वो यह कर सकते हैं लेकिन उससे पहले यहां पर पॉलाड अपनी 50 को पुरा कर देंगे बीस गिनों के उपर पक्चास रंज बना लियां केरन पॉलाड नाइट राइडर्स की टीम की किसी भी बल्लेबास की यह 30 तरीन 50 प्रेड उनको समयदारी मेरे हिसाब से करनी चाहिए और मुअमदाफीस को जो है वा दोस्तों यहां पर रिटार्मेंट या फिर वर्ल्ड कप से अपना नाम विद्ड्रॉन नहीं करना चाहिए वर्ल्कप उनको खेला चाहिए 112 है स्वोर्चार के नकसाथ ऑलाड अगर सही ह है तो क्यों वो लास्ट मैच के अंदर आउट हो गया तो भाई मेरे वो आउट हुए थे जान बुझकर अब कोई बैसमें आउट तो नहीं नहीं होता है एपी डे लेगें प्लाड पर आएगी गें इसकें को बैसमें निकाल देंगी मतलब थाइप आइट पर आएगी गें इसे के साथ है एक सो बार रहेगा स्कोर प्लार के नुकसान पे चौदा आवर जो रहेगी इन के बाद विल्ट से शुक्रिया हमाई होगा आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर रब सांक लाइक्स की हमें हम अजी जरूरत अपना प्लार करने के लिए लाइस था 113 फॉर दलास फॉर विकेट्स एपी इस अन्स्राइक कारम प्लार थे शॉर्स को जो है वो दोस्तों लगाने की लिए खोशी बड़ा शॉर्ट पुल कर दिया है सके इनको मिड विकेट की तरफ कारम प्लार के बले सिंक्लावा एक और अच शॉर्ट मिलेगी बरहल सिंगल ही सिंगल के साथ अब 114 हो जाएगा स्कॉर कार के नुकसान पे 14 और तीन गिनों के बाद जीत के लिए 33 गिने और 33 गिनों के उपर 33 रंस की दूरों 30 मिटीर बागो नाइट और स्कॉर प्लाड टूर्णामिंट के पांच में सबसे बड़ी स्कॉर बनाने वाले बलेवास हैं सीपील के ओवराल 2200 की उपर रंस इने ने बना रखी हैं एक दवा फिर लगातार गेंबास जो हैं वो पैट्स पर अटैक कर रहे हैं लगातार बैट्स में जो हैं वो सिंगल डबल के साथ आगे बढ़ रहे हैं जहां इसकेन को फाइन लेकी तेरफ खेदा नसीम शाह बांट्री लाइं पर मोजो दे रोकिंग वे स्केन पूश्याइड यह दाहरी सी बात है वन साइड़ी में है चाहिए अब यह देखने को मिल रहा है हांजी हांजी है साही महीर रॉय कोई 163 साल की मतले 155 साल की इस पंदरा है स्कोर चार के जखसान पे बॉलर है ता यार अली गेन लेकर आएंगे बड़ा शॉट के पी की तरफ से हवा में है गेन और नसीम शाह का बेहतरीन कैच पीछे की तरफ दोरते वो इस गेन को करेंग की लूज अभी भी ये मैच्च फिनिश नहीं हुआ दोस्तों 31 गिने अटेंट इस एक्स होता है अकेली जो है दोस्तों 31 गिनों के वर तैंटेंट इस दूंस के जरूरू फुलकिया इस के इनको नसीम शाह पीचे की दर दोरते हुए इस गिन को करेंगे काच लबली कैच ब इनको नसीम शाह वंडर्फुल इनिक्स बाइक कैरन फॉलार जितनी तारीफ की जाये दोस्तों इतनी कम है बाइस किनों की उपर ही कावन रंज बनाए एपी ने जहां पर रब 115 है स्कोर पांच के नुकसान पे चौदा अबर जोर ती चौदा बर जोर पांच किनों का खेल बहुच का है पूरा पांच अबर जोर एक गिन का खेल होना है अभी बाकी 31 गिने और 33 रंस की दरूरत है टीम टीकार को अच्छा अच्छा एक सो ठासी गलती होगी मुझसे नसीम शाह को जो है वदोस्तों ग्लेवर के अंदर मेरे हिसाब से बालिंग के लिए लाना पासिव गिन बाजी की यहां पर रब जरूरत है जरूरत आना आ जाएंगे बले बाजी करने के लिए टीम साइफ़ट का साथ देंगे वो डूमिनिक ड्रिक्स ने दो बर जोर पांच गिनों की उपर दस देकर एक विकेट को अपने नाम का रखा है पाइब डाम फर वन फिफ्टीन जहां पर रब पी के आर के फैंज जो हैं वो दोस्तों पी के आर के फैंज जो हैं वो काफी खुश हैं कि उनकी टीम गीत रही है लेकिन एक आद बिकेट अगर मज़ीद गिर गई तो फिर मज़ेवला मैच हो सकता है नसीम शाह का एक लाजवाब का आज जो हमें देखने को मिला कि पील के अंदर फिक्सिंग नहीं भाई ऐसा वैसा कुछ नहीं है है एक सो पंद्रा है स्कोर पांच के नुकसान पे चौदा अबर जोर पांच के ने अब भोच के पुड़ी लास्ट डिलिवरी रहने वाली है लास्ट डिलिवरी जो है वादोस्त रहने माली सवर की जहां पर रब गेंदाज देया ता यार लाफ्ट रमोर दो विगेट ये गेंद और विट्रो कमिस करते हुए जाएगी येगें विगेट कीवर के दिस्तान में वाइट बॉल का सिग्नल दिया जाएगा अंपायर के सब्सक्राइब जाएगा जाएगा या फिर सिंगल डबल के साथ अपनी टीम को आगे बढ़ाएगे पैर्स पर आएगी गेंद निकाल दिया है इसके इनकों मिट विकेट की तरफ सिंगल देने करेगा मौका 15 के बाद 117 है स्कोर पांच के नुक्सान पे उदाना और टीम साइपर अपने टीम को येवाला में काब्दा जितवानी की कोशिच में होंगे जहां पर 30 गेने हैं औ प्राव की एक अच्छी खासी तादाद राफ के अंदर फिलहाल है मौजूद और मैच को इंजुआए किया जा रहा है इनकी तरफ से इतनी बड़ी तादाद निया लेकिन ये के मैच के हिसाब से ठीक है क्योंकि ये मैच वन साइड है और इस मैच से पहले ही जो हमें आइडिया मिल गया था कि कौन से टीम प्ले आप के अंदर चलीगी ये कौन से टीम नहीं तो इस वह जासे अब इस मैच का फाइदा ये होगा कि जो टीम जीते कि वह नमबर वन पर चली जाएगी कारी पांच सो दोस्तों ने वीडियो को लाइक कर दिया दिल से शुक्रिया वाई लोगा आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब 31 तो गेट फ्रम 30 डिलिवरीज आइफड इस ओन स्राइक बॉलर होंगे दोस्तों फैबियन ऐलन फैबियन ऐलन जो है वह दोस्तों इनका याद आ गया है कप्तान को लास्ट में जाकर अब आइफड की तरस से जो हमें अच्छी बले बाजी देखने को मिली हुई है इस सीजन के अंदर और इस सबर की पहली गिन को उन्हें खेल दिया लाउंगन के रीजन में सिंगल के साथ हम स्कोर हो जाएगा 118 पार्च के नुकसान थे 15 और जो एक गिन के बाद तो दाना ने कोई नहीं मना हुआ हुआ है लुपाल भाई बस बस इतना ज्यादा नहीं होना पर्टनल बंदे को बुरा ही ना लग जाए अभी शेक कुमार और लवली डिलेवरी इस गिन को वार्स वन निकाल देंगे में ब्रिकेट के रीजन में नदर सिंगल और सिंगल के साथ दो गिनों के उपर दो रंज बन जाएंगे एक सुननी से स्कूर पांच के नुकसान पे पंदरा वर्ज और दो गिनों के बाद नाइट राइडर्स की टीम ने जीट के लिए हम तीस रंज की जरूरत है और यह मैच जो है वह दोस्त अब अगले पंदरा बीस विनर के अंदर यानिके लाइश्रिम जो है वो नो बजे के रावंबाव जो है वो फिनिश हो सकती एक सुननी से स्कूर पांच के नुकसान प मैच नहीं खेल रहे हैं और टीम प्राट्रियोर्थ की तरफ से भी बड़े बड़े नाम जो है वो इस मैच के अंदर मिसिंग है 120 फॉर दे लास अफ फाइव विकेट्स आफ्टर फिफ्टीन पॉइंट ट्री ओवर्स पाकफट पर दे वेक कट कर दिया इस गेन को धी पॉइंट की तरफ सिंगल ने ने करेगा मौका 121 फॉर दे लास अफ फाइव विकेट्स अंदर आवर्स और चारगे ने होच की है अपुरी इस अबर के लिए गेन विकेट्ट करवाएगी गेन बल्ले का बाहरी के नार लेने के बाद जाएगी अगेन डी पॉइंट की तरफ सिंगल लेने करेगा मौका जहां पर रब 122 फॉर 5 को नुकसान पर 15 उर्ञ पांच गिने होच की है दोस्तों पूरी जहाँ उदाना ने दो रंख बना रखे दो गिनों का किया सामना साइपर ने दस गिनों का सामना 25 गिने और 26 रंख की जरूर थे दोस्तों जहां पर रब अपने अवर के लीगेंद लेकर एक दवा फेट से हैं तयार रहा है अगेंद वेकर टुएकट करवाएगी गेंद इसकीन को बैर्स वनने खलकियादों के साथ खेल दिया लेक्साइड की तरफ सिंगल लेने का रहेगा मौका चे गेदों के उपर 6 रंज बने हैं इस सोवर के 12 के बाद 123 से स्कोर 5 के नुकसाम के जीत के लिए 24 के लिए 25 रंज की ज़रूत हिंसाइफर 10 पर मौझूद हैं उदाना ने तीन रंज बना रखे तीन गिनों का सामना करते हुए रोलो चकरवर्दी is with us welcome to the live stream as well बहुत शक्रिया आपका भी आड़े 500 रोस वीडियो को लाइक कर चुके हैं जहां पर हमारा लाइक स्काटार रिर्थे सोका है तो दू लाइक दी वीडियो और सब्स्राइब तो दी चानल ही तो दोस्तों यहां पर अब 123 स्कोर पांच के नुकसान पी फूल आवर्ज का खेल होच का है 123 पांच के नुकसान पी जहां पर रब साइमन हिलमोट कोचिंग करते हुए टीम पाट्रियोट्स की पाट्रियोट्स की टीम जो है वा दोस्तों प्ले आउफ के अंदर